तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज का ये वीडियो जो होने वाला है, आज का ये क्लास, ये mahamarathon क्लास होने वाला है, यानी कि बहुत ही लंबा क्लास चलेगा। क्यों? क्योंकि आज के इस वीडियो में, आज के इस क्लास में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का संपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं, यानी कि क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का पूरा बुक जो है ना उसको कंप्लीट करने वाले हैं। जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन उस बुक से हो सकता है, उर्दू के बुक से, उस सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि पूरा उर्दू का बुक आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे। मात्र एक वीडियो में सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट। संपूर्ण ऑब्जेक्टिव का मतलब मुकम्मल पूरा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट, जिसमें मस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव भी शामिल है और सभी तरह के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि आप लोग के प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं और इस बार पूछे जाएंगे, सभी तरह के क्वेश्चन शामिल हैं। तो ये संपूर्ण ऑब्जेक्टिव का क्लास है, यानी कि क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के संपूर्ण ऑब्जेक्टिव का mahamarathon क्लास है। थोड़ा ये लंबा क्लास होगा लेकिन सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट, यानी कि 12th class के उर्दू के का बुक पूरा कंप्लीट एक ही वीडियो में। इससे आप लोग का ज़बरदस्त खतरनाक रिवीजन हो जाएगा। पढ़े हैं स्टार्टिंग से लेकर अंत तक, ऑल चैप्टर कंप्लीट किए हैं, ऑब्जेक्टिव भी किए हैं, तो आप लोगों का आज के इस वीडियो से तो खतरनाक रिवीजन हो ही जाएगा, यानी कि ज़बरदस्त रिवीजन होगा। उसके साथ साथ अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं, ठीक है ना, किसी वजह से आप लोगों का चैप्टर छूट गया, नहीं पढ़े हैं, आप डायरेक्ट चाहते हैं ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाए एक ही वीडियो में, तो खैर ये वीडियो आपके लिए अमृत के समान है। पूरा वीडियो देखिए और सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट कीजिए। मतलब कि जो आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, इससे बाहर एक भी नहीं होंगे। सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि 12th class के उर्दू के फाइनल एग्जाम में पूछे जाएंगे, वो इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से पूछे जाएंगे, जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। सो are you excited? क्या आप लोग तैयार हैं, एक्साइटेड हैं? तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को कहूंगी कि वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके ज़रूर करें, क्योंकि इस वीडियो को शूट करने में और बनाने में काफ़ी मेहनत लगा है। लंबा वीडियो है, आप लोगों को भी लगातार देखना है, क्योंकि जिस तरह मैं आप लोगों के लिए लगातार मेहनत कर रही हूँ, लगातार बोल रही हूँ, लगातार आप लोगों को समझा रही हूँ, पढ़ा रही हूँ, उसी तरीके से आप लोगों को भी लगातार मेहनत करना है हमारे साथ। और इसी मेहनत पर लाइक शेयर तो बनता है, फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे, ताकि सभी लोग, सभी स्टूडेंट जो है ना इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो। और मैं आप लोगों से ये कहूँगी कि जिस दिन आप लोगों का एग्जाम होगा ना उर्दू का, उसके एक दिन पहले रात को भी ये वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा और सारा ऑब्जेक्टिव रिवीजन करके जाइएगा। So now without any delay let's go to start.
तो देखिए, सबसे पहला सवाल है कि प्रॉमिस क्या है। ऑप्शन ए में है नाविल, बी में है अफसाना, सी में है ड्रामा और डी में है मसनवी। यानी कि प्रॉमिस नाम का जो चैप्टर है ये क्या है, नाविल है कि अफसाना है कि ड्रामा है कि मसनवी है। सबसे पहले आप लोग अपने हिसाब से आंसर दीजिए, मतलब मन में ही सोच लीजिए, उसके बाद से मैं आंसर बताऊंगी तो आप लोग मिलाते चलिएगा कि आप लोग कितने क्वेश्चन का आंसर सही सही दे पा रहे हैं, आप जो आंसर सोच रहे हैं, बता रहे हैं, वो सही हो पा रहा है कि नहीं। और इस तरह आप लोगों का रिविज़न हो जाएगा, प्रैक्टिस हो जाएगा, जिस जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पता है अच्छी बात है, लेकिन जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों का सही नहीं हो पा रहा है, आपका गलत हो जा रहा है, तो फिर उसी वक्त आप लोग उस क्वेश्चन का आंसर याद करते चले, ठीक है ना। तो सबसे पहला जो सवाल है प्रॉमिस क्या है, याद रखिएगा इसका सही आंसर क्या होगा, अफसाना है। यानी कि प्रॉमिस नाम का जो चैप्टर है ना, ये एक अफसाना है, यानी कि कहानी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, फटाफट दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि गुबार खातिर का ताल्लुक किस सिन्फ से है। ऑप्शन ए में है अफसाना, बी में है खुदनविश्त, सी में है मकतूब और डी में है इंशाइया। तो गुबार खातिर का ताल्लुक किस सिन्फ से है? अफसाना तो खैर होगा नहीं, उसके बाद से खुद नविश्त भी नहीं होगा, इंशाइया भी नहीं होगा, यानी कि option number C is the correct answer. देखिए ये जो मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, हालांकि गेस्ट और जो आप यूँ कह सकते हैं क्वेश्चन बैंक होता है, सभी से मिक्स करके और आप यूँ कह सकते हैं कि पीडीएफ बना करके आप लोग को करा रही हूँ जो जो इम्पॉर्टेंट है, और प्लस हमारे द्वारा जो टाइपिंग किया गया है, हमारे द्वारा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाया गया है वो भी इसमें शामिल है। सभी तरह के क्वेश्चन शामिल हैं, यहाँ तक कि गेस्ट और गाइड का भी शामिल है। लेकिन गेस और गाइड में आप लोग ये भी क्वेश्चन कर सकते हैं कि हमारे पास भी तो गेस और गाइड है, तो हम उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख सकते हैं और कमांड कर सकते हैं, लेकिन नहीं, जितने भी गेस और गाइड होते हैं ना, उसमें जो क्वेश्चन का आंसर दिया रहता है कहीं कहीं गलत दिया रहता है। तो ये जो मैं अभी आप लोगों को क्वेश्चन करा रही हूँ ये गेस और गाइड का ही है, लेकिन जो इसमें गलत आंसर है उसको मैं सही करके पूरा रिसर्च करके सही आंसर मैं आप लोगों को बता रही हूँ। इस वजह से मैं कह रही हूँ कि आपके पास गेस गाइड होगा तो आप उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसमें ज़्यादातर मतलब आप यूँ कह सकते हैं क्वेश्चन का आंसर गलत रहता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैं भी गेस और गाइड का भी करा रही हूँ, और जो हमारे द्वारा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया गया है वो भी हम लोग कंप्लीट करेंगे, सारा कंप्लीट करेंगे। हमारे द्वारा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया गया है वो आगे चलकर आप लोगों को मिलेगा, लेकिन जो गेस और गाइड का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी मैं साथ साथ करा दे रही हूँ ताकि सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो जाए, ठीक है ना। तो चलिए फटाफट हम लोग कंप्लीट करते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि किस सिन्फ में माफ़ौकुल अल्फितरी अनासिर की कारफरमाई होती है। तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब होगा ना वो होगा ऑप्शन नंबर डी, दास्तान में, ठीक है ना। ये ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो बुक है दास्तान जहाँ से स्टार्ट हो रहा है ना, स्टार्टिंग में ही दिया गया है कि दास्तान जो है ना इस सिन्फ में माफ़ौकुल अल्फितरी का अल्फितरी अनासिर की कारफरमाई होती है, ठीक है ना। तो option number D is the correct answer. Question number four है कि गालिब शिकन किस शायर को कहा जाता है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ, ये गाना चंगेज़ी को। Next question, question number five है कि मीर अमन दहलवी से कौन सी किताब मंसूब है। तो मीर अमन दहलवी जैसा कि आप लोग जानते हैं इनसे कौन सी किताब मंसूब है? तो पाँच का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बाग़ बहार। बाग़ बहार मीर अहमद दहलवी ने लिखा है, ठीक है। बाग़ बहार में कितने दरवेशों के वाक़यात या फिर कितने दरवेशों के किस्से बयान किए गए हैं? तो चार दरवेशों के, तो ऑप्शन नंबर डी इसका भी सही जवाब हो जाएगा। ये हर एक क्वेश्चन का आंसर खैर आप लोगों को पता होगा अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ रखा होगा तो, ठीक है। समझिए कि आप लोगों का रिवीजन हो रहा है और एकदम ज़बरदस्त रिवीजन। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, कामिल इनकलाब का तसव्वुर किसने पेश किया? कामिल इनकलाब यानी कि संपूर्ण क्रांति का तसव्वुर किसने पेश किया था? तो आप लोग जानते हैं कौन थे वो, जयप्रकाश नारायण। देखिए किस ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। जी हाँ, तो लगा दीजिए सही answer, Jayaprakash Narayan is the correct answer. आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट कि किस शायर को शुमाल और जुनूब में एक पुल की तरह तसव्वुर किया जाता है? शुमाल और जुनूब, जुनूब यानी कि उत्तर और दक्षिण के बीच एक पुल की तरह तसव्वुर किया जाता है, वो शायर कौन है? तो वो शायर, जैसा कि मैं इम्पोर्टेंट समझते हुए आप लोगों को पढ़ाई थी, इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी वली, यानी कि वली दखनी जो है ना वो शुमाल और जुनूब के दरमियान एक पुल की तरह तसव्वुर किए जाते हैं। Option number B is the correct answer. ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल है कि दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, मिसरा को मुकम्मल करें। दर पर यानी कि यहाँ पर रहेगा दर, मैं खुद से ही आंसर बता दी। दायम पड़ा हुआ तेरे डैश पर नहीं हूँ मैं, यानी कि यहाँ पर रहेगा दर। दर देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, इसी को धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, दसवां सवाल है कि सौदा किस हैसियत से मशहूर है? तो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा जो है ना वो मशहूर है किससे? ऑब्वियसली बात है, दस का ऑप्शन नंबर बी कसीदा गो से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर सवाल है कि किसी की मौत पर जो नज़्म कही जाती है उसे क्या कहते हैं? उसे मरसिया कहा जाता है। याद रखने का तरीका भी मैं आप लोगों को बताई थी ट्रिक, मरसिया, इसमें मर लगा है ना, यानी कि जिसकी मौत पर, जिसके मर जाने पर नज़्म कही जाए उस नज़्म को क्या कहते हैं? मरसिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बाग़ बहार का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो बाग़ बहार का ताल्लुक है जी हाँ दास्तान से। बाग़ बहार क्या है? एक दास्तान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूले बिसरे गीत किसकी तख्लीक है? भूले बिसरे गीत के राइटर कौन है, किसका लिखा हुआ है ये? तो तेरह का option number A Shafi Javed is the correct answer. और मैं आप लोगों को ऑलरेडी चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक भी बता चुकी हूँ, तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, ठीक है ना। और यहाँ तक कि जो 12th class का मैं ऑल चैप्टर पढ़ाई हूँ उसका भी लिंक है, और जितना भी ऑब्जेक्टिव कराई हूँ, सब्जेक्टिव कराई हूँ अलग अलग वीडियो में, उसका भी लिंक है। और यहाँ तक कि Urdu Grammar जो कि मैं एक ही वीडियो में कंप्लीट करा चुकी हूँ उसका भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग जाकर देख सकते हैं अगर देखना चाहते हैं तो। फिलहाल चलिए फटाफट पहले आप लोग ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट कीजिए। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, मुझे दिल के ख़ता पर, मुझे दिल की ख़ता पर यास डैश डैश नहीं आता। तो क्या नहीं आता? शर्माना नहीं आता। दुरुस्त लफ्ज़ से मुस-, मिसरा जो है ना मुकम्मल करना है, पूरा करना है। तो मुझे दिल की ख़ता पर यास शर्माना नहीं आता। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बर्क़ कलीसा किसकी लिखी हुई है? तो बर्क़ कलीसा इस चैप्टर के जो राइटर हैं, इस नज़्म के जो राइटर हैं, शायर हैं, वो कौन है? जी हाँ, अकबर इलाहाबादी हैं। Option number B is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है कि किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन दहलवी ने बाग़ बहार जैसी किताब तर्जुमा की? तो वो थे John Gilchrist. Option number B, John Gilchrist की ख्वाहिश पर ही मीर अमन दहलवी जो है बाग़ बहार जैसे किताब का तर्जुमा यानी कि ट्रांसलेट किए थे। क्वेश्चन नंबर 17 है कि दर्ज ज़ैल में से कौन सी नज़्म अमीक हनफी की है? कौन सी नज़्म अमीन अमीक हनफी की लिखी हुई है? देखिए यहीं से कितने राइटर का नाम पूछ दिया है। यहाँ पर पूछा था कि बर्क़ कलीसा किसकी लिखी हुई है, यहाँ पर भी राइटर का नाम पूछा है। फिर उस इसके पहले भी यहाँ पर पूछा था बाग़ बहार जो है ना यहाँ पर पूछा गया है। रुकिए बताते हैं, यहीं पर एक क्वेश्चन था कामिल इनकलाब का तसव्वुर किसने पेश किया, ठीक है। तो यहाँ पर राइटर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, मतलब 3-4 क्वेश्चन तो राइटर से ही पूछ दिया जाता है कि बताइए इस चैप्टर के राइटर कौन है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है कि दर्ज ज़ैल में से कौन सी नज़्म अमीक हनफी की है, तो अमीक हनफी किस चैप्टर के राइटर है आप लोग जानते हैं, खेती, यानी कि ऑप्शन नंबर सी खेती is the correct answer, खेती हो जाएगा। खेती नाम का नज़्म है और इसके राइटर कौन है, अमीक हनफी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है कि कागज़ी पैरहन किसका शेरी मजमुआ है। देखिए यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर आप यूँ कह सकते हैं ये क्वेश्चन ही गलत पूछा गया है, क्योंकि यहाँ पर कागज़ी पैरहन नहीं रहेगा, कागज़ी पैरहन नहीं रहेगा, यहाँ पर रहेगा संग पैरहन, ठीक है। संग, संग पैरहन किसका शेरी मजमुआ है, यहाँ पर गलत टाइप हो गया है और वैसे उर्दू टाइपिंग में थोड़ी बहुत गलती होती रहती है, तो खैर यहाँ पर समझ लीजिए संग पैरहन किसकी शेरी मजमुआ है, यानी कि किसके शेर व शायरी का किताब है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा 18 का option number B Yagana Changezi is the correct answer, Yagana Changezi हो जाएगा, ठीक है। संग पैरहन यगाना चंगेज़ी का लिखा हुआ है।
उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि अता काकवी का इंतकाल कहाँ हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था काको में ही, ठीक है। जिस्म की जमा, देखिए यहाँ से ग्रामर का क्वेश्चन स्टार्ट हुआ है। जिस्म की जमा क्या होगी, यानी कि जिस्म का प्लूरल वर्ड क्या होगा, बहुवचन। तो जिस्म का जैसा कि मैं आप लोगों को बताई थी अजसाम। ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है, यानी कि पुल्लिंग है, ठीक है। ऑप्शन ए में है बाग, बी में अफवाह, सी में है बंदूक और डी में है अजान। मुज़क्कर बताना है, पुल्लिंग लफ्ज़ बताना है। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए बाग is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, बाईस नंबर सवाल है कि इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है। ऑप्शन ए में है बाज़ार, बी में है इजहार, सी में है पोशाक, डी में है इशारा। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी पोशाक। तुम्हारी पोशाक बहुत अच्छी है, अच्छी है यानी कि लफ्ज़ क्या है, मुअन्नस है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तेईस नंबर सवाल है कि हाल की जमा क्या होगी। बहुत सारा क्वेश्चन हम लोग को कंप्लीट करना है, बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, पूरा ऑब्जेक्टिव हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं पूरे बुक का, इसी वजह से बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और इसी वजह से मैं चाहती हूँ कि ज़रा मैं फास्ट करूँ ताकि बहुत कम समय में हम लोग सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर सकें। तो चलिए अब मैं फास्ट कराती हूँ। तेईस नंबर सवाल है कि हाल की जमा क्या है, तो हाल का जमा यानी कि प्लूरल होता है अहवाल। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, महल क्या है, तो महल जैसे कि जगह का नाम है ना, जगह या फिर वक्त के नाम को हम लोग क्या कहते हैं, इसमें ज़र्फ़ कहते हैं। तो option number A is the correct answer, महल एक इसमें ज़र्फ़ है। पच्चीस नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में इसमें आला कौन है, तो पच्चीस का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए दस्ताना। औजार या फिर हथियार के नाम को कहते हैं इसमें आला, तो ऑप्शन नंबर ए जो है इज़ the correct answer. घबराना का हासिल मसदर क्या है, घबराना, हासिल मसदर वगैरह ये सब मैं Urdu Grammar वन शॉट पढ़ाई थी, एक ही वीडियो में Urdu Grammar टोटल कंप्लीट करा चुकी थी, तो उसी वीडियो में ये हर एक टॉपिक पढ़ा चुकी हूँ Urdu Grammar का, हासिल मसदर, मसदर, ये हर एक चीज़, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर उस वीडियो को देखे होंगे आप लोग तो आप लोगों को पता होगा कि हासिल मसदर किसे कहते हैं। घबराना का हासिल मसदर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ घबराहट। आगे बढ़ते हैं फटाफट, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, बहुत ही आसान सा सवाल है। पूछते हैं कि वह गालिब कौन है, इस मिसरे में वह क्या है, तो वह क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी ज़मीर, क्योंकि पूछते हैं वह कि गालिब कौन है, वह यहाँ पर दूसरे के लिए मतलब उन लोगों का जिसके बारे में कहा जा रहा है उनका कोई ना कोई नाम होगा, लेकिन नाम के बदले वह लफ्ज़ यूज़ किया जा रहा है ना, तो वह क्या हो जाएगा, ज़मीर यानी कि प्रोनाउन हो जाए, प्रोनाउन हो जाएगा। Next question, question number twenty eight है कि जंग जो सिपाही में जंगजू क्या है, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन में मिस्टेक हुआ है। जंग जो सिपाही में जंगजू क्या है, ये क्वेश्चन इसको स्किप करते हैं, इसको ज़रा स्किप कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि हामिद रोटी खा रहा है, इस जुमले में हामिद क्या है? तो विजुअली बात है, इसका जो सही जवाब होगा ट्वेंटी नाइन का वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, फाइल। हामिद क्या है? फाइल है, यानी कि सब्जेक्ट है जो कि काम कर रहा है। तीस नंबर सवाल, शाहिद ने यह गज़ल पढ़ी थी, यह जुमला किस ज़माने से ताल्लुक़ रखता है? किस ज़माने से, यहाँ पर आप लोगों को ज़माना यानी कि टेंस बताना है, तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, माजी बईद, क्योंकि शाहिद ने गज़ल पढ़ी थी, ये काम गुजरे हुए ज़माने में यानी कि माजी में हो चुका है, माजी बईद यानी कि गुजरा हुआ ज़माना जो है ना उसमें ये काम हुआ है, और ये काम हुए हुए मतलब ये जो काम हुआ है इस काम को हुए बहुत देर हो चुका है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, माजी बईद। माजी बईद उसको कहते हैं जिस काम को हुए बहुत ज़्यादा देर हो चुका हो। आगे बढ़ते हैं, इकतीस नंबर सवाल है कि खलवत की ज़िद क्या होगी? तो खलवत का जलवत, ऑप्शन नंबर सी। शर्म का मुतरादिफ लफ्ज़ यानी कि पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो वो होगा हया। शर्म बोलिए फिर हया बोलिए, बात एक ही है। वह इस बाग का निगहबान है, इस जुमले में लाहका क्या है? निगहबान, इसमें लाहका है, और देखिए इसमें कौन सा लाहका है? जी हाँ, option number C is the correct answer, बान। पहले निगाह था, लास्ट में क्या जुड़ गया है? बान, तो बान क्या है? लाहका है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कि अपना उल्लू सीधा करने का क्या मतलब है? ये मुहावरा है और इस मुहावरा का मतलब आप लोगों को बताना है, और जैसा कि आप लोग जानते हैं इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, मतलब निकालना यानी कि अपना उल्लू सीधा करना। कान में तेल डाल कर बैठने का मतलब क्या होता है? तो कान में तेल डाल कर बैठना इस मुहावरे का मतलब होता है बेपरवाह होना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि एक चीज़ से दोहरा फ़ायदा उठाना है, किस कहावत का मतलब होता है? तो एक चीज़ से दोहरा फ़ायदा उठाना ये किस कहावत का मतलब होता है, यानी कि कहावत आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है ऊँट के मुंह में ज़ीरा, बी में है आम के आम गुठलियों के दाम, सी में है आधा तीतर आधा भीतर, डी में है ऊंची दुकान फीकी पकवान। इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आम के आम गुठलियों के दाम। इस मुहावरे का मतलब होता है एक चीज़ से दोहरा फ़ायदा उठाना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि खाने सामा का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? और विजुअली बात है जो खाना पकाने वाला मुलाजिम होता है उसके लिए खानसामा का यूज़ किया जाता है। Next question, question number thirty eight है कि कौन सा जुमला दुरुस्त है? ऑप्शन ए में है अहमद बोले हैं, बी में है अहमद बोला है, सी में है अहमद ने कहा है और डी में है अहमद कही है। बताइए कौन सा जुमला दुरुस्त है, सही जुमला है। इसका सही जवाब आसानी से दिख जा रहा है, ऑप्शन नंबर सी अहमद ने कहा है। ठीक है, option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि मेरे लिए एक गिलास पानी ला, यह जुमला की कौन सी किस्म है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अमरिया, क्योंकि जिस जुमले में हुक्म हो, ऑर्डर हो, उस तरह के जुमले को कहा जाता है अमरिया जुमला। तो मेरे लिए एक गिलास पानी ला, इसमें हुक्म दिया जा रहा है, ऑर्डर दिया जा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा? अमरिया जुमला। निशान औकाफ़ में वक्फ़ा का मतलब क्या होता है? तो वक्फ़ा का मतलब होता है क्या? ठहराव। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं क्या कहलाता है? वो कहलाता है मतला। जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी मतला कहलाता है। दर्ज ज़ैल में इसमें मुसग्गर कौन है? मुसग्गर का मानी होता है छोटा किया हुआ। देखिए ऑप्शन नंबर बी दिख जा रहा है बागीचा, यानी कि जिस नाम से छोटापन जाहिर हो, बागीचा इज़ द करेक्ट आंसर. वो क्या कहलाता है? इसमें मुसग्गर कहलाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है कि दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा कौन है? इसमें मारफा यानी कि प्रॉपर नाउन, व्यक्तिवाचक संज्ञा इसको हिंदी में कहा जाता है। तो इसमें मारफा बताना है। इसमें मारफा कहते हैं खास नाम को। तो देखिए ऑप्शन ए में है गंगा, बी में है नदी, सी में है पहाड़ और डी में है आदमी। सही जवाब तिरालीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि गंगा एक खास नाम बता दिया गया है। नदी में तो बहुत सारी नदियाँ आ जाएंगी, लेकिन यहाँ पर एक खास नाम बता दिया गया है गंगा नदी। ठीक है, option number A is the correct answer. Question number forty four कि वह नाम जो किसी खूबी या बुराई के बिना पर अवाम की तरफ से दिया जाए उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं जी हाँ लक़ब। Option number B is the correct answer. Next question on the screen है कि मिर्ज़ा गालिब, मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब में गालिब क्या है? तो गालिब एक तखल्लुस है। इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? ऑप्शन ए में है परचम, बी में है जोगन, सी में है उलझन और डी में है जंग। तो जो लफ्ज़ मुज़क्कर है ना, यानी कि पुल्लिंग है, वो कौन सा लफ्ज़ है? वो है परचम। परचम लहरा रहा है, आप लोग सुने होंगे, यानी कि लफ्ज़ क्या है? मुज़क्कर है, यानी कि पुल्लिंग है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फ़िक्र की जमा क्या होगी? यानी कि फ़िक्र का जमा प्लूरल बताना है, तो फ़िक्र का अफकार होगा ना। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जुल्मत की ज़िद यानी कि जुल्मत का विपरीतार्थक शब्द यानी कि अपोजिट वर्ड क्या होगा? तो जुल्मत का, जुल्मत का हो जाएगा नूर। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, देखिए ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ ये क्वेश्चन है, किस लफ्ज़ का मानी बिच्छू होता है? अकरब। ये ऐन वाला अकबर, अकरब का मानी होता है बिच्छू, अलिफ वाला अकरब नहीं, ये गलत हो जाएगा, ऐन वाला अकरब। ठीक है, डिप्टी नज़ीर अहमद ने किस सिन्फ का आगाज़ किया? तो ये नाविल का आगाज़ किए थे ना, यानी कि शुरुआत किए थे। Option number A is the correct answer. याद रखिएगा, यहाँ से दो क्वेश्चन और भी बता दे रही हूँ। डिप्टी नज़ीर अहमद जो है ना, या तो ये क्वेश्चन पूछेगा कि डिप्टी नज़ीर अहमद ने किस सिन्फ का आगाज़ किया, तो वो होगा नाविल। और एक क्वेश्चन यहाँ पर इस तरह से भी पूछ सकता है कि उर्दू के पहले नाविल निगार का नाम क्या है? तो वो कौन है? डिप्टी नज़ीर अहमद। ऑप्शन में दिया रहेगा, धीरे से टिक कर दीजिएगा। उर्दू के पहले नाविल निगार डिप्टी नज़ीर अहमद ही कहे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 है कि दर्ज ज़ैल में इसमें मुकब्बर का कौन है? मुकब्बर का मतलब होता है बड़ा किया हुआ, जिस नाम से बड़ापन जाहिर हो। तो इक्यावन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बाघ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रॉमिस क्या है? प्रॉमिस ये एक अफसाना है ना, तो बावन का ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए। उसके बाद से नज़्म आवारा किस मशहूर शायर की तख्लीक है? आवारा नाम का नज़्म जो है ना वो लिखा गया है मिजाज लखनवी के द्वारा। इनका पूरा नाम है, असल नाम, रियल नेम है इसरारुल हक मिजाज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 54 है कि मीर अनीस किस हैसियत से मशहूर हुए? मीर अनीस जो है ये मरसिया गो से मशहूर हुए थे, तो option number A is the correct answer. किस किसी की मदह में जो नज़्म कही जाती है उसे क्या कहते हैं? यानी कि किसी की तारीफ़ में जो नज़्म, जो कविता कही जाती है उसे हम लोग कहते हैं कसीदा। तो पचपन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कसीदा। इब्राहिम सक्का किसकी तख्लीक है? जबकि यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, इब्राहिम मनफ़ा लिखा गया है। यही होता है उर्दू टाइपिंग में, थोड़ी बहुत गलती होती ही रहती है। यहाँ पर सक्का रहेगा इस तरह। ठीक है, थोड़ा मैं भी गलत थी, देखिए ये जो है ना सक्का इस तरह से लिखा जाता है, सक्का। इब्राहिम सक्का किसकी तख्लीक है, यानी कि राइटर कौन है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सलाम बिन रज़्ज़ाक। ठीक है, हम बांसुरी पर मौत की डैश डैश है नगमा तेरा, दुरुस्त लफ्ज़ से मिसरा मुकम्मल करना है, मिसरा को पूरा करना है। हम बांसुरी पर मौत की सुनाते रहें कि दिखाते रहें कि गाते रहें कि खाते रहें, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गाते रहें। हम बांसुरी पर मौत की गाते रहें नगमा तेरा, option number C will be the correct answer. Next question, मुतशायर किसकी लिखी हुई नज़्म है? तो मुतशायर ये जो नज़्म है ना, इस कविता के जो राइटर है वो है Zafar Kamali. Option number C is the correct answer. दर्ज ज़ैल में कौन सी नज़्म अमीक हनफी की है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी खेती नज़्म जो है ना ये अमीक हनफी की है। शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब किसकी नज़्म है? शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब ये जो नज़्म है, ये कविता है, ये है जोश मलिहाबादी की। Option number C is the correct answer. Nishtar Yaas किसका शेरी मजमुआ है? याद रखिएगा यहाँ पर गलती से पास लिखा गया है, पास नहीं रहेगा, यास रहेगा, ठीक है ना, यास। निश्तर यास किसका शेरी मजमुआ है, यानी कि किसके शेर व शायरी का किताब है? तो इकसठ का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यगाना चंगेज़ी का ये शेर व शायरी का किताब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ख्याल की जमा क्या होगी? ख्याल का जमा यानी कि प्लूरल, बहुवचन बताना है, तो इसका जो प्लूरल यानी कि जमा होगा वो होगा ख्यालात। Option number A is the correct answer.
गुलशन क्या है? तो इसका सही जवाब बहुत आसान है, ऑप्शन नंबर ए इस्म ज़र्फ़। ठीक है, दिखाना का हासिल मसदर, दिखाना का जो हासिल मसदर होगा वो होगा दिखावा, option number C. Next question, question number sixty five, question number sixty five है कि गालिब वजीफ़ा ख्वार हो दो शाह को दुआ, इस मिसरे में गालिब क्या है? ऑप्शन ए में है काफिया, बी में है रदीफ़, सी में तखल्लुस। जी हाँ, option number C is the correct answer. चलाक में चलाक क्या है? चलाक में चलाक क्या है? ये थोड़ा क्वेश्चन गलत ही लग रहा है। चालाक में चालाक क्या है? सिर्फ इतना लिखना है। देखिए यहाँ पर गलत जो ये क्वेश्चन जो है ना गलत टाइप हो गया है। सिर्फ इतना रहना चाहिए कि चालाक क्या है। चालाक क्या है, ये एक सिफत है यानी कि एडजेक्टिव है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है कि खालिद उर्दू पढ़ता है, इस जुमले में उर्दू क्या है? उर्दू पढ़ता है, खालिद तो हो जाएगा फ़ाइल, पढ़ना हो जाएगा फेल, और उर्दू जो है ना उर्दू हो जाएगा क्या? जी हाँ, मफऊल। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। देखिए ये फ़ाइल, फेल, मफूल, इस्म, इसमें मुसग्गर, इसमें मुकब्बर, मसदर, हासिल मसदर वगैरह, ये सब कुछ मैं आप लोगों को एक ही वीडियो में कंप्लीट करा चुकी हूँ। ये सभी Urdu Grammar के टॉपिक है। वो वीडियो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो मात्र एक ही वीडियो देखना है। Urdu Grammar टोटल मात्र एक ही वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ। उस वीडियो को अगर आप लोग देख लेते हैं तो पूरा Urdu Grammar पर कमांड हो जाएगा। तो अगर आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए, आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है कि काश राशिद या मजमून पढ़ लेता, यह जुमला किस ज़माने से ताल्लुक़ रखता है? काश यह पढ़ लेता है, यानी कि ये पढ़ा नहीं गया है, यानी कि काश यह मजमून राशिद पढ़ लेता है, यानी कि ये काम अभी पढ़ने का काम नहीं हुआ है, होगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? किस ज़माने से ये ताल्लुक़ रखता है? तो जी हाँ, option number B is the correct answer, मुस्तकबिल, मुस्तकबिल is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन है कि कदीम की ज़िद क्या होगी? तो जी हाँ, जदीद, ऑप्शन नंबर बी। अदल का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या होगा? Option number C is the correct answer, इंसाफ। अदल का मुतरादिफ यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़ है इंसाफ। गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया उसे तो मतला कहते हैं, ये तो खैर आप लोग जानते होंगे। आगे बढ़ते हैं, ख्वाजा हैदर अली आतिश में आतिश क्या है? तो आतिश जो है ना ये भी एक तखल्लुसी है। अता काकवी के क़त तारीख़ का उन्वान क्या है? तो वो है गम अरशद। ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, ये तो गम राशिद है। ध्यान से यहाँ पर देख कर देखिए, गम अरशद ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, गम अरशद। यहाँ पर आप लोग कंफ्यूज नहीं हो जाइएगा, इसको गम अरशद समझकर ऑप्शन नंबर बी मत लगा दीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है गम राशिद, जो कि ये भी नहीं होगा, गम इरशाद ये भी नहीं होगा, गम मुर्शिद ये भी नहीं होगा, गम अरशद यहाँ पर लिखा गया है। Option number A is the correct answer. Question number seventy four है कि जयप्रकाश नारायण की पैदाइश कहाँ हुई? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा सिताब दियारा में। तशबीब किस सिन्फ का अंसुर है? तो इसका सही जवाब तो ऑप्शन नंबर ए कसीदा। कसीदा का स्टार्टिंग वाला हिस्सा तशबीब कहलाता है। उर्दू की पहली खुद नविश्त कौन सी है? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। उर्दू की पहली खुद नविश्त जो है ना, याद रखिएगा, वो है काला पानी। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिलानी बानो का ताल्लुक कहाँ से है? तो जिलानी बानो का जो ताल्लुक है वो है हैदराबाद से। नज़्म आवारा किस मशहूर शायर की तख्लीक है? तो मजाज़ लखनवी की। Option number B is the correct answer. Barqi Kalisa किसकी तख्लीक है? खैर ये तो आप लोग जानते ही हैं। सेवेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर सी अकबर इलाहाबादी। इंसान हूँ प्याला व सागर नहीं हूँ मैं, प्याला व सागर, तो यहाँ पर क्या रहेगा? खुद से ही मैं आंसर बता दी क्योंकि ऑलरेडी मैं जान, ये आप लोगों को हर एक चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ तो ये गलती से सही आंसर निकल जाता है। खैर I hope आप लोग इसका सही आंसर लगा सकते हैं क्योंकि आप लोग ऑलरेडी चैप्टर पढ़े हैं। इंसान हूँ प्याला व सागर, यहाँ पर क्या रहेगा? सागर नहीं हूँ मैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिर्ज़ा सलामत अली दबीर किस हैसियत से मशहूर हैं? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए मरसिया गो, ठीक है, मरसिया गो। मिर्ज़ा सलामत अली दबीर मरसिया गो इस सिन्फ से काफ़ी मशहूर हुए थे। अखबारुल अल-हिलाल, अखबार जो है ना अल-हिलाल के बानी कौन थे? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। तिरासी नंबर क्वेश्चन है कि खाक ऐसी ज़िंदगी या के पत्थर नहीं हूँ मैं, यहाँ पर क्या रहेगा? पत्थर। देखिए ऑप्शन किस ऑप्शन में दिखाई दे रहा है? पत्थर, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, इससे धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ज़्यादा। क्वेश्चन नंबर एटी फोर कि खेती किसकी लिखी हुई नज़्म है? तो ये अमीक हनफी की लिखी हुई नज़्म है। दर्ज ज़ैल में कौन सी नज़्म अली सरदार जाफरी की है? तो अली सरदार जाफरी की जो नज़्म है वो है मेरा सफ़र। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कामिल इनकलाब किसका खुतबा है? तो Jayaprakash Narayan, option number A is the correct answer. मैं फास्ट करा रही हूँ, आप लोग फास्ट कीजिए क्योंकि बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करना है। आज पूरा वीडियो आप लोगों को देखना है और सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रिवाइज करना है। अगर आप लोग पहली बार देख रहे हैं, चैप्टर नहीं पढ़े हैं, तो फिर आप लोगों को ये हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को याद कर लेना है। लेकिन जो स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं और हर एक चैप्टर को पढ़े हैं और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी किए हैं, तो आप लोग हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देकर रिवाइज़ कीजिए, ख़तरनाक रिवाइज़ कीजिए, एकदम ज़बरदस्त रिवीजन होना चाहिए। और पूरा वीडियो आप लोगों को अंत तक देखना है और सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड होना चाहिए ताकि आप लोग एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छोड़ कर ना आए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटी सेवन देखिए, इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? तो वो है बाज़ार तो होगा नहीं, इजहार भी नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी नेमत हो जाएगा। स्कूल क्या है? जगह का नाम है ना, तो ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिए इसमें ज़र्फ। 88 का ऑप्शन नंबर ए। दर्ज ज़ैल में से इसमें आला कौन है? इसमें आला जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए कुफगैर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 90 यानी कि 90 नंबर सवाल है कि ज़हीन तालिब इल्म में ज़हीन क्या है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ज़हीन जो है ना वो है सिफत, यानी कि ऑप्शन नंबर सी ज़हीन तालिब इल्म। बताया जा रहा है कि तालिब इल्म जो स्टूडेंट है वो ज़हीन है, तो ज़हीन सिफत यानी कि क्वालिटी बता रहा है। ठीक है, तो सिफत हो जाएगा option number C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। खालिद उर्दू पढ़ता है, इस जुमले में पढ़ता है क्या है? फेल है ना, यानी कि पढ़ता है ये काम कर रहा है, पढ़ने का काम कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी फेल हो जाएगा। शकील गालिब की गज़ल पढ़ रहा है, यह जुमला किस ज़माने से ताल्लुक़ रखता है? पढ़ रहा है यानी कि अभी ये काम हो रहा है, यानी कि कौन सा टेंस है, कौन सा ज़माना है? तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर है हाल, यानी कि प्रेजेंट टेंस है, हाल में ये काम हो रहा है। बुलंदी की ज़िद क्या होगी? और विजुअली बात है तिरानवे का ऑप्शन नंबर बी पस्ती। बुलंदी की ज़िद यानी कि उल्टा अपोजिट वर्ड पस्ती। वसी का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या होगा? बहुत ही आसान सवाल, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा बी अरीज़। ठीक है, वह एक अच्छा नातख्वा है, इस जुमले में लाहका क्या है बताइए। वह एक अच्छा नातख्वा है, इसका इसमें आप लोगों को लाहका बताना है। नात ख्वा लाहका, जो कि साबका लाहका भी पढ़ाई हूँ, ला से लाहका, ला से लास्ट, ये ट्रिक बताई थी ना, तो जो लास्ट में जुड़ जाए नात खा, ये जो लफ्ज़ है इसके लास्ट में खा जुड़ा है ना, यानी कि इसका सही जवाब पंचानवे का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा खा, ये एक लाहका है। हाथ पाँव मारना का मतलब क्या होता है? इस मुहावरे का मतलब होता है कोशिश करना, option number D is the correct answer. बाल बाल बचने का मतलब क्या होता है? तो इस मुहावरे का मतलब होता है खतरे के करीब आकर बच जाना। ठीक है, पूरा पूरा इंसाफ किसकी, किस कहावत का मतलब है? पूरा पूरा इंसाफ ये किस कहावत का मतलब है? ऑप्शन ए में है आम के आम गुठलियों के दाम, बी में है दूध का दूध पानी का पानी, सी में है आधा तीतर आधा बीटर, डी में है ऊंची दुकान फीका पकवान। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी दूध का दूध पानी का पानी, इसका मतलब होता है पूरा पूरा इंसाफ। ठीक है, कैलोला का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी दोपहर के खाने के बाद के बाद का आराम। ठीक है, कौन सा जुमला दुरुस्त है? मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहे हैं, मैं जा रहा हूँ। ठीक है, अच्छा हम जा रहे हैं, हम जा रहा हूँ, और डी में है हम जाता हूँ। तो सही जवाब इसका ऑप्शन नंबर ए ही दिख रहा है, मैं जा रहा हूँ, यही सही जुमला लग रहा है। ठीक है, option number A is the correct answer.
क्या बच्चे स्कूल चले गए, यह जुमला की कौन सी किस्म है? क्या बच्चे स्कूल चले गए यानी कि ये सवाल पूछा जा रहा है, तो ये एक सवालिया जुमला है। Option number C is the correct answer. इनमें से कदीम मसनवी कौन सी है? कदीम मसनवी बताना है यानी कि बहुत पुरानी मसनवी। कदीम का मतलब क्या होता है? पुराना। जदीद का मतलब होता है नया। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी नौसरहार। ठीक है, जर्नलिस्ट रवि रंजन जो थे ना, जर्नलिस्ट रवि रंजन अजीज़ अहमद के कौन थे? तो जर्नलिस्ट रवि रंजन अजीज़ अहमद के जो थे वो बहुत पुराने दोस्त थे। तो option number D is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। उर्दू मुअल्ला किसकी, किसके खतूत का मजमुआ है? याद रखिएगा ये भी, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। या तो उर्दू मुअल्ला पूछेगा और नहीं तो उर्दू मुअल्ला किसके खतूत का मजमुआ है, तो ये मिर्ज़ा गालिब का है। चार एक सौ चार का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नहीं तो क्वेश्चन किस तरह से पूछेगा कि मिर्ज़ा गालिब के खतूत का मजमुआ क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा उर्दू मुअल्ला और एक और खतूत के मजमुआ का नाम है ऊद हिंदी। तो मिर्ज़ा गालिब के दो खतूत का नाम याद रखिएगा, एक का नाम है उर्दू मुअल्ला और दूसरा का नाम है ऊद हिंदी। तो ये दोनों में से कोई भी पूछ सकता है। आगे बढ़ते हैं। अकबर इलाहाबादी किस पर्चे के नौ रत्नों में शुमार होते हैं? याद रखिएगा Awadh Panch. Option number B is the correct answer. Toba Tek Singh किसका अफसाना है? तो ये जो अफसाना है ये लिखा गया है सादत हसन मंटू के द्वारा। फजीलत की जमा क्या होगी? फजीलत, फजीलत का जमा यानी कि बहुवचन जो होता है ना वो होता वो होगा फ़ज़ाइल। ठीक है, मस्जिद क्या है? तो मस्जिद भी जो है ना ये एक इसमें ज़र्फ़ है यानी कि जगह का नाम है। अता, अता को फ़िक्र हुई उसको साल रूहलत की। देखिए यहाँ पर भी गलत थोड़ा सा टाइप हुआ है। अता को फ़िक्र हुई उसकी साल रूहलत की, इस मिसरे में अता क्या है? तो अता एक तखल्लुस है। इसका option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। आपकी बातें मेरे लिए हौसला बख्श हैं, इस जुमले में लाहका बताइए। लाहका क्या है? हौसला बख्श। इस लफ्ज़ में लास्ट में कौन जुड़ा हुआ है? बख्श जुड़ा है। पहले हौसला था, लास्ट में जुड़ गया है बख्श, यानी कि बख्श क्या है? एक लाहका है। Option number B will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि सीने पर सांप लोटने का मतलब क्या होता है? सीने पर सांप लोटने का मतलब होता है हसद करना। Option number B is the correct answer. आस्तीन चढ़ाना का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है लड़ने को तैयार होना। बाजीगर का मतलब क्या होता है? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। बाजीगर का मतलब होता है तमाशा दिखाने वाला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वाह इरफान खेल में जीत गया, यह जुमला की कौन सी किस्म है? तो वाह इरफान खेल में जीत गया, ये जो जुमला है ना इसको कहेंगे कौन सा जुमला? तो फ़जाहिया जुमला। ठीक है, किसी चीज़ की निस्बत बावजूद इल्म के अपनी नावाक़िफ़ियत करना क्या कहलाता है? तो ये एक सौ पंद्रह नंबर सवाल है और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए तजाहुल अरफाना। ठीक है, एक सौ सोलह नंबर सवाल है कि शेर में किसी तारीख़ी वाक़ये का बयान क्या कहलाता है? तो इसका भी जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी तलमीह कहलाता है। किसी शेर में अगर किसी तारीख़ी वाक़ये को बयान किया जाए तो उसको तलमीह कहा जाता है। ठीक है, किस लफ्ज़ का मानी समुंदर होता है? तो इसका जो सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सजर का मतलब होता है समुंदर। टोबा टेक सिंह क्या है? तो टोबा टेक सिंह ये एक अफसाना है, ऑप्शन नंबर बी सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिजरत का ताल्लुक किस सिफत से है, किस सिन्फ से? देखिए यहाँ पर सिन्फ रहेगा, किस सिन्फ से है? तो हिजरत जो है ना ये एक इंशाइया है ना, जी हाँ इंशाइया है, तो ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए धीरे से। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर थोड़ा धुंधला आया है लेकिन आप लोग मेंटेन कर लीजिएगा। एक सौ बीस नंबर सवाल है कि बाज़ पुराने लफ्ज़ों की तहकीक किसका मजमून है? तो ये जो मजमून लिखा गया है वो लिखा गया है सैयद सुलेमान नदवी के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, एक सौ इक्कीस नंबर सवाल है कि कसीदा तज़हीक रोज़गार किस शायर से मंसूब है? तो ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, तो क्या यही होंगे? तो जी हाँ बेशक यही होंगे, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा द्वारा ही तज़हीक रोज़गार नाम का ये कसीदा लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि उर्दू का पहला खाका निगार कौन है? तो वो होंगे फ़रहतुल्लाह बेग। जी हाँ, एक सौ बाईस का option number A is the correct answer. आगे बढ़ा जाए, मिजाज लखनवी का असल नाम क्या है? तो इसरारुल हक, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, किस शायर का ताल्लुक बिहार से है? तो एक सौ चौबीस नंबर सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी बहुत बार पूछा गया है, इस पर भी मैं स्टार लगा दे रही हूँ और इसका सही जवाब क्या होगा? अता काकवी। ठीक है, अदब के, अदब के यहाँ पर के नहीं रहेगा, ने रहेगा। अदब ने दिल के तकाजे डैश डैश क्या क्या मिसरा मुकम्मल कीजिए, यानी कि अदब ने दिल के तकाजे गिराए हैं होगा कि उठाए हैं होगा कि संभाले हैं होगा कि दिखाए हैं होगा। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी उठाए हैं, यानी कि अदब ने दिल के तकाजे उठाए हैं क्या क्या। आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा सलामत अली दबीर किस हैसियत से मशहूर है? याद रखिएगा मरसिया के, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दर्ज ज़ैल में कौन सा नाम कुनियत कहलाएगा? तो जो कुनियत कहलाएगा ना वो होगा इब्न मरियम। जिस नाम में ना इब्न लगा हो, अबू लगा हो, देखिए इस तरह का इब्न लगा हुआ दिखाई दे या फिर अबू लगा हुआ दिखाई दे या फिर उम लगा हुआ दिखाई दे या फिर बिंत लगा हुआ दिखाई दे, उस तरह के नाम को आप लोग को बिना सोचे समझे क्या लगा देना है, कुनियत लगा देना है।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगला सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ख़िज़ा की ज़िद क्या होगी, यानी कि अपोजिट वर्ड क्या होगा? तो वो होगा बहार, ऑप्शन नंबर ए। मिट्टी का तेल किसका मजमून है? तो ये ख्वाजा हसन निज़ामी का है ना, एक सौ उनतीस का ऑप्शन नंबर बी हो गया। रजब अली बेग सुरूर की कौन सी किताब मंसूब है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, फ़साना अजायब। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बाग़ बहार में अंधे फ़कीर का ताल्लुक किस मुल्क से था? तो बाग़ बहार में अंधे फ़कीर का तो जो, जो ताल्लुक था ना, संबंध, वो हिंदुस्तान से था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। सैयद सुलेमान नदवी की जाय पैदाइश कहाँ है? तो इनकी जो जाय पैदाइश है, यानी कि सैयद सुलेमान नदवी जिस जगह पर पैदा हुए उस जगह का नाम क्या था? उस जगह का नाम था Dasna. Option number C is the correct answer. नज़्म गुफ्तगू किस मशहूर शायर की तख्लीक है? तो ये जो कविता है गुफ्तगू, इसके जो राइटर है यानी कि शायर हैं वो हैं अली सरदार जाफ़री, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। गुफ्तगू और मेरा सफ़र दोनों नज़्म के राइटर अली सरदार जाफ़री ही हैं। एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि नाक में दम करना का मतलब होता है। तो नाक में दम करने का मतलब खैर आप लोग जानते ही होंगे, ये बहुत ही आसान है, परेशान कर देना। आप लोग सोचते हैं, आप लोग देखे भी होंगे, बहुत जगह बोलते हैं कि उसने तो इतन, उसने मेरे नाक में दम करके रख दिया, यानी कि परेशान करके रख दिया है। आगे बढ़ते हैं। एक सौ पैंतीस नंबर क्वेश्चन की ज़ोहराना लफ्ज़ का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, दोपहर का खाना के लिए। ठीक है, ज़रूरत के लिहाज से, ज़रूरत के लिहाज से बहुत कम बोलना किस कहावत का मतलब होता है? ऑप्शन ए में है ऊँट के मुंह में ज़ीरा, बी में है आम के आम गुठलियों के दाम, सी में है आधा तीतर आधा बीटर, डी में है ऊंची दुकान फीकी पकवान। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, आधा तीतर आधा बीटर, ज़रूरत के लिहाज से बहुत कम बोलना। ठीक है, पंडित दयाशंकर नसीब में नसीम क्या है? नसीम तखल्लुस है ना, ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए धीरे से। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस लफ्ज़ का मानी ख़त होता है? मकतूब का मानी होता है ख़त, option number B is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। इनमें से ज़रीफ़ाना नज़्म कौन सी है? तो जो ज़रीफ़ाना नज़्म है ना वो मुतशायर नाम का नज़्म है, यानी कि कविता है, जिसमें हंसी मजाक हो, कमेंट हो, उस तरह के नज़्म को कहते हैं ज़रीफ़ाना नज़्म। तो मुतशायर, इसमें शायर का मजाक वगैरह उड़ाया गया है। पूरी कहानी, पूरी कविता तो आप लोगों को खैर पढ़ाई ही हूँ। तो option number C is the correct answer. Eugenio Montale किस ज़ुबान के शायर हैं? मुंताले, देखिए मुंताबे लिखा गया है, यूजीनो मुन्नन, देखिए मुंताबे, यहाँ पर मुंताले रहेगा। यूजीनो मुंताले किस ज़ुबान के शायर हैं? तो वो एक इतालवी ज़ुबान के शायर थे, इटालियन भाषा के शायर थे। किसी शख्स की तहरीरी तस्वीर कशी क्या कहलाती है?
किसी शख्स की तहरीरी तस्वीर कसी कहलाती है खुद नविश्त। Option number D is the correct answer. Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी किसका लिखा हुआ खाका है? तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का लिखा हुआ, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, सैयद सुलेमान नदवी किस के शागिर्द थे? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सैयद सुलेमान नदवी किसके शागिर्द थे? तो वो जो शागिर्द थे यानी कि स्टूडेंट थे, याद रखिएगा शिबली नुमानी के शागिर्द थे। Option number C will be the correct answer. इंशाइया की सिन्फ डैश डैश मोड़ की पैदावार है, खाली जगह पर पूरा कीजिए, ये खाली जगह को पूरा करना है। ऑप्शन ए में रस्मी, बी में है गमगीन, सी में है शगुफ्ता और डी में है संजीदा। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, शगुफ्ता। यानी कि इंशाइया जो ये सिन्फ है ना, इंशाइया की सिन्फ शगुफ्ता मोड़ की पैदावार है। मीर अमन ने बाग़ बहार के तरफ से, देखिए यहाँ पर भी गलत टाइप हुआ है, मीर अमन ने बाग़ बहार की तरफ से कितने रुपए का इनाम पाया? जी हाँ, बाग़ बहार फोर्ट विलियम कॉलेज से इनको इनाम मिलता है। वो कितने रुपए का इनाम मिलता है ये आप लोगों को बताना है। तो पाँच सौ रुपये, जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी पाँच सौ रुपये दिख रहा है, धीरे से टिक कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैं यूनिवर्सिटी में का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो आप लोग जानते हैं ये एक खुद नविस्त है ना, मैं यूनिवर्सिटी में ये क्या है, खुद नविस्त है। किस लफ्ज़ का मानी चीर फाड़ करने वाला है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, जर्राह का मानी होता है। ठीक है, गुबार खातिर के मकतूब अलैह कौन है? तो इसके जो मकतूब अलैह हैं वो हैं हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी। यानी कि गुबार खातिर में जितने भी खुतूत हैं उस वो खुतूत किसके लिए लिखा गया है? तो हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी के लिए लिखा गया है। ऊद हिंदी और उर्दू मुअल्ला का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो ये दोनों ऊद हिंदी और उर्दू मुअल्ला का ताल्लुक जो संबंध है वो है खुतूत से, याद रखिएगा। ये दोनों जो है ना खुतूत का किताब है और किसका लिखा हुआ है? तो मिर्ज़ा गालिब का लिखा हुआ है, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई। दर्ज ज़ैल में कौन सी किताब मौलाना आज़ाद की है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, गुबार खातिर। ठीक है, अज़ीज़ अहमद किस अफसाने का किरदार है? याद कीजिए, अज़ीज़ अहमद, अज़ीज़ अहमद जो है, जो डायरेक्टर जनरल रहते हैं, वो किस अफसाने, किस कहानी के कैरेक्टर हैं? जी हाँ, भूले बिसरे की। तो option number B is the correct answer. Khalilur Rahman Azmi का शेरी मजमुआ कौन सा है? खलीलुर रहमान आज़मी के शेर व शायरी का नाम आपको बताना है और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कागज़ी पैरहन। ठीक है, खलीलुर रहमान आज़मी का जो शेरी मजमुआ है, शायरी का किताब, वो है कागज़ी पैरहन, इम्पॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, इनमें से किस शायर को गालिब शिकन कहा जाता है? तो मैं आप लोगों को बताई थी ना स्टार्टिंग में ही, ऑप्शन नंबर सी यगाना चंगेज़ी। हिजरत का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो हिजरत एक इंसाइया है, एक सौ पचपन का option number B is the correct answer. यारब चमन नज़म को गुलजार एरम कर दे, किसका लिखा हुआ मरसिया है? तो Mir Anis, option number B. ठीक है, एक सौ छप्पन हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नज़्म मेरा सफ़र किसकी तख्लीक है? तो मेरा सफ़र जो है ये अली सरदार जाफरी की, ऑप्शन नंबर बी। गुफ्तगू हो गया या फिर मेरा सफ़र नज़्म हो गया, ये दोनों नज़्म के राइटर अली सरदार जाफरी है। अदब ने दिल के तकाज़े उठाए हैं क्या क्या, ऑप्शन नंबर बी रहेगा। डैश डैश यानी कि खाली जगह पर क्या रहेगा, उठाए हैं। इनमें से ज़रीफ़ाना नज़्म कौन सी है? ज़रीफ़ाना नज़्म वो है मुतशायर, ऑप्शन नंबर सी। शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब किसकी नज़्म है? तो जोश मलिहाबादी की नज़्म है। ठीक है, इनमें से कौन सा शेरी मजमुआ यगाना चंगेज़ी का है? तो निश्तर यास दिख रहा है ना, ऑप्शन नंबर बी निश्तर यास, ये यगाना चंगेज़ी का शेर व शायरी का किताब है। अकबर इलाहाबादी किस पर्चे के नवरत्नों में शुमार किए जाते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, अवध पंच। ठीक है, यूजीनो मोन्ताले किस ज़ुबान के शायर हैं? ये भी इम्पोर्टेंट है, इतालवी ज़ुबान के शायर हैं। किसी शख्सियत की तहरीरी तस्वीर कसी क्या कहलाती है? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, खुद नविश्त, खुद नविश्त कहलाती है। नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी किसका लिखा हुआ है? तो मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग का लिखा हुआ है। सी पारा दिल किसकी तसनीफ़ है? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और ये जो तसनीफ़ है यानी कि क्रिएशन है किसका है, याद रखना है आप लोगों को, ख्वाजा हसन निज़ामी का लिखा हुआ है, यानी कि ख्वाजा हसन निज़ामी का ये तसनीफ़ है सी पारा दिल। सैयद सुलेमान नदवी किसके शागिर्द थे? सैयद सुलेमान नदवी वो शिबली नुमानी के शागिर्द थे ना, option number C will be the correct answer. इंशाइये की सिन्फ शगुफ्ता मोड़ की पैदावार होती है, ऑप्शन नंबर सी में शगुफ्ता है ना, धीरे से टिक कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अहमद जमाल पाशा कहाँ पैदा हुए? अहमद जमाल पाशा पैदा हुए थे इलाहाबाद में, ऑप्शन नंबर बी। मीर अमन ने बाग बहार की तरफ से कितने रुपए का इनाम पाया? तो पाँच सौ रुपये का इनाम पाया था। टोबा टेक सिंह किसका अफसाना है? टोबा टेक सिंह सादत हसन मंटू का ये अफसाना है। खैर आपको तो पता ही होगा ये पूरी कहानी किस पर बेस्ड है। टोबा टेक सिंह किसका है? सादत हसन मंटू का। चलिए एक सौ बहत्तर नंबर सवाल है कि रात शहर और मैं किसका अफसानवी मजमुआ है? रात शहर और मैं, याद कीजिए ये जो कहानी सॉरी अफसानवी मजमुआ है यानी कि कहानी का किताब है, ये है शफ़ी जावेद का, ऑप्शन नंबर ए। इब्राहिम सक्का क्या है? इब्राहिम सक्का ये एक अफसाना है, ऑप्शन नंबर सी धीरे से टिक कर दीजिए। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कहाँ पैदा हुए? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जैसा कि आप लोग जानते हैं ये मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए थे, ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए।
मैं यूनिवर्सिटी में का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो खुद नविस्त से है, यानी कि ये चैप्टर एक खुद नविस्त है। किस शायर को जुनूब और शुमाल के दरमियान पुल की तरह तसव्वुर किया जाता है? स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया गया था वली दखनी को। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। मुश्किल की जमा क्या होगी? मुश्किल का जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन होता है मुश्किलात, ऑप्शन नंबर सी। दर्ज ज़ैल में से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? ऑप्शन ए में है नमक, बी में है नेमत, सी में है सिफत और डी में है सोहबत। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए नमक, ये एक मुज़क्कर है। इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, यानी कि स्त्री स्त्रीलिंग लफ्ज़ आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है ज़मीर, बी में है किताब, सी में है कलम, डी में है मदरसा। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। आप लोग सुने होंगे, कहा जाता है कि ये मेरी किताब है, वापस करो। मेरी किताब मतलब किताब क्या है, एक मुअन्नस लफ्ज़ है, स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। किताब की जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन क्या होगा? तो किताब का जमा होती है, क्या होती है आप लोग बताइए। तो किताब की जमा यानी कि बहुवचन होता है, जी हाँ कुतुब, option number B is the correct answer. मस्जिद क्या है? मस्जिद एक इसमें ज़र्फ़ है, ऑप्शन नंबर बी। दर्ज ज़ैल में से इसमें आला कौन है? ऑप्शन ए में है ईदगाह, और इसका जो सही जवाब डायरेक्ट ऑप्शन नंबर बी में दिख जा रहा है कुफ गैर, ये आप लोगों को बताया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरासी कि खेलना का हासिल मसदर क्या है? खेलना का हासिल मसदर होगा खिलाड़ी, ऑप्शन नंबर ए। जी हाँ, खेलना का हासिल मसदर खिलाड़ी। पूछते हैं कि वह, पूछते हैं वह के गालिब कौन है? इस मिसरे में वह क्या है? ज़मीर है, यानी कि प्रोनाउन है। नूरानी चेहरा में नूरानी क्या है? नूरानी चेहरा में नूरानी सिफत है। देखिए ऑप्शन नंबर ए में सिफत दिख रहा है ना, लगा दीजिए। नूरानी चेहरा कैसा है? नूरानी है, यानी कि नूरानी जो है ना ये विशेषता बता रहा है, क्वालिटी बता रहा है, इस वजह से हम क्या कहेंगे, इसको सिफत कहेंगे। कलीम आम खरीद रहा है, इस जुमले में कलीम क्या है? कलीम काम कर रहा है ना, खरीदने का काम कर रहा है, यानी कि एक फ़ाइल है। फ़ाइल कहते हैं काम करने वाले इंसान को, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अव्वल की ज़िद क्या होगी? अव्वल का आखिर होगा, ये तो इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रंज का मुतरादिफ क्या होगा? रंज का एक समान अर्थ रखने वाला शब्द कौन सा है? वो है गम। रंज बोलिए फिर गम बोलिए, बात एक ही है। आगे बढ़ते हैं, मेरा दोस्त बहुत खुश अखलाक है, इस जुमले में साबका क्या है? साबका आप लोगों को बताना है, सौ से शुरू और सौ से साबका, यानी कि जो शुरू में जुड़ जाए। देखिए खुश अखलाक यानी कि पहले अखलाक था, स्टार्टिंग में क्या जुड़ गया है? खुश जुड़ गया है। शुरू में क्या जुड़ गया है? खुश। तो खुश क्या होगा? साबका कहलाएगा। तो ऑप्शन ए में है खुश, धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, आंखों का तारा होने का मतलब क्या होता है?
तो इसका जो सही जवाब होगा देखिए क्या होगा। ऑप्शन ए में है आँख से कम दिखना, बी में है बहुत प्यारा होना, सी में है हैरान करना, डी में है इंतज़ार करना। सही जवाब क्या होगा? एक सौ नब्बे का आँखों का तारा होना, बहुत प्यारा होना, यानी कि option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। बाजीगर का मतलब क्या होता है? बाजीगर का मतलब होता है तमाशा दिखाने वाला, एक सौ बानवे का ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ज़रूरत के लिहाज से बहुत कम मिले तो किस कहावत का इस्तेमाल करते हैं? ज़रूरत के लिहाज से बहुत कम मिले तो किस कहावत का इस्तेमाल होता है? ऑप्शन ए में है एक पंथ दो काज, बी में है ऊँट के मुंह में ज़ीरा, सी में है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे और डी में है ऊँट के गले में बिल्ली। तो <laughs> इसका सही जवाब ऑप्शन बी ऊँट के मुंह में जीरा इज़ the correct answer. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। इनमें से कौन सा जुमला दुरुस्त है? सही जुमला की पहचान करनी है आपको। मैं कलम, मैं लिख रहा हूँ, मैं लिख रहे हैं, हम लिख रहा हूँ, हम लिखूँगा। सही कौन सा लग रहा है? ऑप्शन नंबर ए लग रहा है ना, तो इसको धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। वाह भारत मैच जीत गया, यह जुमला की कौन सी किस्म है, यानी कि जुमला का कौन सा टाइप है? इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी खबरिया, क्योंकि इससे खबर मिल रहा है कि भारत मैच जीत गया, तो खबरिया जुमला है ये। बादशाह या हुकूमत की तरफ से जो एजाज़ी नाम दिया जाए उन्हें क्या कहते हैं? यानी कि बादशाह या फिर हुकूमत की तरफ से, सरकार की तरफ से जो एक ख़ास नाम दिया जाता है खूबी या फिर कमाली के बदले, तो उस नाम को हम क्या कहते हैं? उस नाम को कहते हैं खिताब। याद रखिएगा, option number B is the correct answer. दर्ज ज़ैल में इसमें मुकब्बर कौन है? इसमें मुकब्बर का मतलब होता है बड़ा किया हुआ। देखिए बागीचा इससे छोटापन जाहिर हो रहा है, डिबिया इससे भी छोटापन जाहिर हो रहा है, पहाड़ी इससे भी छोटापन जाहिर हो रहा है, बाग इससे पता चल रहा है कि हाँ बाग बड़ा है, बड़ापन जाहिर हो रहा है। तो option number D is the correct answer. Jail में इसमें आम या फिर इसमें नकरा किसे कहेंगे? इसमें आम का मतलब होता है, यानी कि इसमें नकरा का मतलब होता है कॉमन नाउन, जातिवाचक संज्ञा, जिससे पूरी जाति का पता चले। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी मोहलत। ठीक है, क्योंकि गंगा एक स्पेशल नाम बता दिया गया है, हिमालय एक स्पेशल यानी कि ख़ास नाम बता दिया गया है, लाल किला ये ख़ास नाम बता दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसे क्या कहते हैं? मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताई भी हूँ, उसे कहते हैं मक्ता। Option number B is the correct answer. दर्ज ज़ैल में कौन सा नाम उर्फ कहलाएगा? ऑप्शन ए में है इब्न मरियम, बी में है बुलबुल हिंद, सी में है फ़खर, एक मिनट, फ़खरुद, अच्छा ये दाल नहीं है, ये वाव है, फ़खरू। और डी में है खान बहादुर। तो उर्फ़ बताना है। उर्फ़ जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो नाम के अलावा एक ख़ास नाम होता है जो कि लोग बचपन से ही प्यार से या फिर किसी आप में किसी तरह का कमी है तो उसकी वजह से पुकारते आ रहे हैं, उसको कहते हैं उर्फ़। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, फ़खरू ही हो जाएगा, क्योंकि इब्न मरियम होगा नहीं, बुलबुल हिंद होगा नहीं, खान बहादुर भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर सी फ़खरू, ठीक है, फ़खरू is the correct answer. खिताब की जमा क्या होगी, यानी कि बहुवचन, प्लूरल आप लोगों को बताना है। तो खिताब का जो जमा होगा बहुवचन दो सौ एक का ऑप्शन नंबर सी खिताबात, ठीक है। उरूज की ज़िद क्या होगी, यानी कि उरूज का उल्टा अपोजिट वर्ड आप लोगों को बताना है। उरूज का ज़वाल, option number C is the correct answer. किस लफ्ज़ का मानी चीर फाड़ करने वाला होता है, तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी जुर्रा का मतलब होता है। इब्राहिम सक्का किसका अफसाना है, तो इब्राहिम सक्का जो है ना ये सलाम बिन रज़ाक का अफसाना है। बाग़ बहार किस सिन्फ की किताब है, तो ये एक दास्तान है। कामिल इनकलाब का तसव्वुर तसव्वुर किसने पेश किया, तो कामिल इनकलाब का तसव्वुर जयप्रकाश नारायण ने पेश किया था। किस सिन्फ में माफ़ौक़ अल-फ़ितरी अनासिर की कारफरमाई होती है, तो दास्तान में ना, जी हाँ दास्तान में। गुबार खातिर, गुबार खातिर के मकतूब अलैह कौन है, यानी कि गुबार खातिर के जितने भी ख़ुतूत हैं वो किसके लिए लिखे गए हैं, तो वो हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी। जी हाँ देखिए यहाँ पर लिखा गया है दो सौ आठ का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी। हालांकि यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, हबीबुर रहमान आज़मी लिख दिया गया है, ख़ां शेरवानी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वारंटीन किसका अफसाना है, क्वारंटीन जो है ना ये अफसाना किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये लिखा गया है राजेंद्र सिंह बेदी के द्वारा, ठीक है। ऊद हिंदी और उर्दू मुअल्ला का ताल्लुक किस सिन्फ से है, तो ख़ुतूत से है, यानी कि दोनों जो है ना ये ख़ुतूत के मजमुआ है, यानी कि किताब है। दर्ज ज़ैल में कौन सी किताब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की है, तो वो है गुबार खातिर, ऑप्शन ए में ही दिख जा रही है। मिट्टी का तेल किसका मजमून है, तो ख्वाजा हसन निज़ामी का, option number B is the correct answer. दो सौ तेरह नंबर सवाल है कि अज़ीज़ अहमद किस अफसाने का किरदार है, अज़ीज़ अहमद जो है ना ये भूले बिसरे गीत अफसाने का किरदार है। गम अरसद के मुसन्निफ़ कौन है, अता काकवी हैं। देखिए अता काकोरी लिखा गया है, काकवी रहेगा, अता काकवी, ठीक है। मीर अनीस किस सिन्फ शायरी से ताल्लुक़ रखते हैं, तो मीर अनीस जो है ना ये मरसिया से ताल्लुक़ रखते हैं, ऑप्शन नंबर सी। साथी हाथ बढ़ाना किसका लिखा हुआ है, साथी हाथ बढ़ाना ये जो लिखा गया है साहिर लुधियानवी के द्वारा लिखा गया है, ऑप्शन नंबर सी।
गुलजार नसीम क्या है? तो गुलजार नसीम जैसा कि आप जानते हैं ये एक मसनवी है। मिजाज का पूरा नाम क्या है? तो इसरारुल हक मिजाज, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनमें से कौन सी नज़्म अली सरदार जाफरी की है? तो अली सरदार जाफरी की लिखी हुई जो नज़्म है वो है गुफ्तगू। यारब ज़माना मुझको, ऑप्शन ए में है बुलाता, बी में है मिटाता, सी में है सताता और डी में है भुलाता है किस लिए? मिसरा मुकम्मल करना है। तो यारब मुझको ज़माना, यारब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए? ऑप्शन नंबर बी होगा मिटाता। ठीक है, यगाना चंगेज़ी का असल नाम आप लोगों को बताना है, रियल नेम। तो इनका जो रियल नेम है ना वो है मिर्ज़ा वाजिद हुसैन यास यगाना चंगेज़ी। ठीक है ना। ज़िंदगी ए ज़िंदगी, यहाँ पर ने रहेगा, ने नहीं रहेगा, ए रहेगा। ज़िंदगी ए ज़िंदगी किसका शेरी मजमुआ है, यानी कि किसका शेर व शायरी का किताब है? तो वो है, वो क्या होगा? अलीलु खलीलुर रहमान आज़मी। खलीलुर रहमान आज़मी की ये किताब है ज़िंदगी ए ज़िंदगी। ठीक है। अता काकवी कहाँ पैदा हुए? तो ये काको में ही पैदा हुए थे ना, दो सौ तेईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तज़हीक रोज़गार क्या है? तो तज़हीक रोज़गार ये एक कसीदा है, option number D is the correct answer. Next question देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ग्रामर का, कि तस्वीर की जमा क्या होगी, यानी कि प्लूरल बहुवचन बताना है। तस्वीर की जमा ऑप्शन ए में है तस्वीरें, बी में है तस्वीरात, सी में है तसावीर और डी में है तस्वीरान। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई हूँ, तस्वीर की जमा तसावीर, option number C is the correct answer. दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आफ्ताब। इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, यानी कि स्त्रीलिंग है? ऑप्शन ए में है शेर, बी में है दिल, सी में है हयात। तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी ही हो जाएगा हयात। इनमें से कौन सा लफ्ज़ वाहिद है, यानी कि एक वचन है? ऑप्शन ए में है सिफात, बी में है हुकूक, सी में है फ़र्ज़। तो क्या फ़र्ज़ होगा? जी हाँ, बिल्कुल फ़र्ज़ होगा, ऑप्शन नंबर सी, ये एक वाहिद लफ्ज़ है। ठीक है, इनमें से इसमें ज़र्फ़ कौन है? इसमें ज़र्फ़, तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर, इसमें ज़र्फ़ जो कि जगह या फिर वक्त के नाम को कहते हैं, तो बी तो होगा नहीं, सी भी नहीं होगा, डी भी नहीं होगा, यानी कि option number A is the correct answer. मच्छरदानी क्या है? तो मच्छरदानी जो है ना, ये ऑप्शन ए में है इसमें आला औजार या फिर हथियार के नाम को कहते हैं हम लोग मच्छरदानी, तो ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिए। ठीक है, एक तरह से बच मच्छरों से बचने के लिए मच्छरदानी लगाया जाता है, तो आप यूँ कह सकते हैं एक तरह से हथियार ही है जो कि मच्छरों से बचाता है हमें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, खेलना का हासिल मसदर क्या है? तो खेलना का खिलवाड़ हो जाएगा, option number C is the correct answer. किस, किसी इस्म के बदले में आने वाले लफ्ज़ को क्या कहते हैं? तो ज़मीर कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए। किसी इस्म यानी कि नाम के बदले में जो लफ्ज़ यूज़ किया जाता है उसको क्या कहते हैं? उसको प्रोनाउन कहते हैं ना, तो प्रोनाउन को उर्दू में कहा जाता है ज़मीर। स्याह बिल्ली में स्याह क्या है? बिल्ली कैसी है? स्याह कलर की है। तो स्याह ये क्वालिटी बता रहा है, विशेषता बता रहा है बिल्ली की कि बिल्ली कैसी है, स्याह। तो स्याह क्या हो जाएगा? सिफत यानी कि विशेषण कहलाएगा, एडजेक्टिव कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महमूद काम कर रहा है, इस जुमले में महमूद क्या है? तो फ़ाइल होगा ना, काम कर रहा है, काम करने वाले इंसान को फ़ाइल कहते हैं। ख़िज़ा की ज़िद क्या है? ख़िज़ा की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड जो है वो है बहार, ऑप्शन नंबर सी। रंज का मुतरादिफ यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़ गम, ऑप्शन नंबर बी। मेरा दोस्त का, मेरा दोस्त जो है ना वो काश्तकार है, मेरा दोस्त काश्तकार है, इसमें लाहका बताइए। लाहका, काश्तकार में पहले काश्त था, लास्ट में कार जुड़ गया, यानी कि कार क्या है? लाहका है, option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, घी के चिराग जलाना का मतलब क्या होता है? घी क्या चिराग जलाना, इसका मतलब होता है खुशी मनाना। शर्मिंदा होना किस मुहावरे का मतलब है? तो शर्मिंदा होना बहुत ही आसान। ऑप्शन ए में है पानी पानी होना, तो जी हाँ पानी पानी होना ही का मतलब होता है शर्मिंदा होना, ठीक है। 240 नंबर सवाल है कि कहावत ऊंची दुकान फीका पकवान के मानी क्या है? ऑप्शन ए में है सिर्फ शोहरत ही शोहरत, असलियत कुछ नहीं। बी में है कमाए कोई और लुटाए कोई। सी में है किसी बेजा बात पर उड़ जाना। डी में है ज़रूरत के लिहाज से कम बोलना। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सिर्फ शोहरत ही शोहरत, असलियत कुछ नहीं, ऊंची दुकान फीका पकवान, ठीक है। कैलोला का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? जैसा कि आप लोगों को बताया गया था, इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए, दोपहर के खाने के बाद का आराम। मुझे एक कप चाय लाओ, यह जुमला की कौन सी किस्म है, कौन सा टाइप है? तो मुझे एक कप चाय लाओ, मेरे लिए एक कप चाय लाओ, इसमें ऑर्डर दिया जा रहा है, हुक्म दिया जा रहा है, यानी कि ये एक अमरिया जुमला है, जैसा कि मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बताई, जिसमें ऑर्डर हो उसे क्या कहते हैं? अमरिया जुमला कहते हैं। निशान औकाफ में सकता का मतलब क्या होता है? उसका मतलब होता है मुख्तसर ठहराव, मुख्तसर ठहराव। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछा गया है, याद रखिएगा। गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफिया हों वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है मतला। फटाफट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है। दर्ज ज़ैल में इसमें मुसग्गर कौन है? इसमें मुसग्गर बताना है, वो कौन सा दिख रहा है? देखिए घड़ी, ऑप्शन नंबर ए ही में दिख गया घड़ी।
दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा कौन है? ऑप्शन ए में है आदमी, बी में है बादशाह, सी में है अकबर और डी में है किला। अकबर एक ख़ास नाम बता दिया गया है, यानी कि option number C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। वह नाम जो माँ बाप या किसी और के ताल्लुक से मशहूर हो क्या कहलाता है? तो इसका सही जवाब वो कहलाता है कुन्नियत। ठीक है। शब्बीर हसन खां जोश क्या है? शब्बीर शब्बीर हसन खां जोश क्या है? तो ये एक, एक आप खुद बताइए ना, दो सौ अड़तालीस का इसका सही जवाब क्या होगा? ये एक तखल्लुस है, डायरेक्ट देख जाए शब्बीर हसन खां जोश, ये क्या है? यानी कि इसमें जोश एक तखल्लुस है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। शमसुल उलमा शिबली नुमानी में शमसुल उलमा क्या है? शमसुल उलमा शिबली नुमानी में ये शमसुल उलमा क्या है? तो ये एक खिताब है। ठीक है, option number B is the correct answer. अब देखिए 250 नंबर सवाल है कि किसकी, किसी की मदह यानी तारीफ़ में जो नज़्म लिखी जाती है उसे क्या कहते हैं? मैं आप लोगों को बताई थी ना कि किसी की मदह यानी कि तारीफ़ में जो नज़्म लिखी जाती है उसको कहा जाता है क्या? कसीदा। तो option number C is the correct answer.
अब आगे बढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ से फिर से क्वेश्चन स्टार्ट है। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि ये मैं गेस और गाइड से भी क्वेश्चन उठाई हूँ और प्लस मेरा जो खुद का बनाया हुआ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो भी शामिल है। तो सबसे पहले गेस और गाइड दोनों को मिक्स करके हम लोग सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं, मतलब कि जो इंपॉर्टेंट है वो हम लोग कंप्लीट करते हैं और उसके बाद से जो हमारे द्वारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया गया है उसको भी कंप्लीट करेंगे। सारा कंप्लीट होगा, बस आप लोग रिवाइज़ करते चलिए और उसके साथ साथ सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करते चलिए, सारा रिवाइज़ हो जाना चाहिए और हर एक क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए ताकि आप लोग एक भी क्वेश्चन ना छोड़ें। चलिए देखिए सबसे पहला सवाल कि किसने फ़रहतुल्लाह बेग की बिस्मिल्लाह कराई? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। जरा मैं जवाब को छुपा देती हूँ। देखिए इस गेस का जो है ना, ये जो गाइड है इसका आप यूँ कह सकते हैं जवाब <laughs> नीचे ही दे दिया है, तो मैं जवाब को छुपा देती हूँ ताकि आप लोग अपने हिसाब से आंसर दे पाएँ। सबसे पहला सवाल क्या था? सबसे पहला सवाल था कि किसने फ़रहतुल्लाह बेग की बिस्मिल्लाह कराई? ऑप्शन ए में है सैयद अब्दुल्लाह, बी में है सैयद वलीउल्लाह, सी में है सैयद अहमदुल्लाह और डी में है सैयद हशमतुल्लाह। सही जवाब सैयद वलीउल्लाह होगा। Option number B will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं। देखिए दूसरा सवाल है कि फ़रहतुल्लाह ने किससे कुरान पढ़ी? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना वो किससे कुरान पढ़े थे? ऑप्शन ए में है मौलवी शमसुद्दीन, बी में है मौलवी चिरागुद्दीन, सी में है मौलवी कमरुद्दीन और डी में है मौलवी अल्दुद्दीन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी मौलवी Qamaruddin is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। देखिए तीसरा सवाल है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने इंटरमीडिएट की सिंध कहाँ से हासिल की? ये चैप्टर वाइज है, चैप्टर वन से ये जितना भी इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो मैं ये गेस का करा रही हूँ, यानी कि ये गाइड का चैप्टर वन का इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और उसके बाद से चैप्टर वन का ही हमारे द्वारा जो
ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया गया है वो भी आप लोगों को मिलेगा, सारा कंप्लीट होगा, बस आप लोग टेंशन ना लें। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने इंटरमीडिएट की सिंध कहाँ से हासिल की? तो याद रखिएगा Hindu college, option number B is the correct answer. और इसी हिंदू कॉलेज का उनका एक दोस्त रहता है मिस्टर रज़ा, जो कि साथ में पढ़ने के लिए जाता है। ठीक है, किस सन में मिर्ज़ा ने इंटरमीडिएट पास किया था? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ, बी में उन्नीस सौ एक, सी में है उन्नीस सौ दो और डी में उन्नीस सौ तीन। बताइए क्या होगा इसका सही जवाब? जी हाँ, option number D is the correct answer, उन्नीस सौ तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने जुडिशियल इम्तहान कब पास किया? ए में उन्नीस सौ आठ, बी में उन्नीस सौ दस, सी में उन्नीस सौ बारह और डी में उन्नीस सौ चौदह। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ दस is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर कब बने? मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर कब बने? तो वो बने थे उन्नीस सौ उनतालीस। Option number D is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन। यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा कि फ़रतुल्लाह बेग की शादी कब हुई, तो ये भी इम्पॉर्टेंट है, उन्नीस सौ आठ याद रखिएगा, उन्नीस सौ आठ में इनकी शादी हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने कितने निकाह किए थे? तो इन्होंने दो निकाह किया था, इनकी दो शादियाँ हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग का इंतकाल, तो उनका इंतकाल उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। ठीक है, नज़ीर अहमद की कहानी किसने तहरीर की? तो मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के जद अमजद मिर्ज़ा अफजल बेग कहाँ से हिंदुस्तान आए? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। वो कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? तो बदख्शां से, बदख्शां को तर्क करके यानी कि छोड़ करके हिंदुस्तान आए थे। ठीक है, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग की पैदाइश कहाँ हुई? तो दिल्ली में हुई थी। Option number B will be the correct answer. Mirza Farhatullah Beg किस सन में पैदा हुए? तो अठारह सौ पचासी will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के वालिद का नाम क्या था? तो डायरेक्ट दिख जा रहा है Mirza Hashmatullah Beg, option number D दाल। आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के वालिदा का नाम बताना है, यानी कि माँ का नाम बताना है। देखिए इसमें दिख रहा है ना Musharraf Jahan Begum, option number B में दिख रहा है, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग की वालिदा के इंतकाल के वक्त फ़रतुल्लाह बेग की उम्र क्या थी? तो उनकी जब वालिदा यानी कि माँ का इंतकाल हो गया था उस वक्त मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग दस दिन के थे, यानी कि option number B will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग की वालिदा के इंतकाल के बाद किसने परवरिश की? तो उनकी जो है ना फूफी, ऑप्शन नंबर सी फूफी लगा दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिन्होंने फ़रतुल्लाह बेग की परवरिश की उनका नाम क्या था? तो फूफी हुस्न जहाँ बेगम, किसमें दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी हुस्न जहाँ बेगम लगा दीजिए। आगे बढ़ते हैं, नज़ीर अहमद का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो देखिए यहाँ पर भले ही आंसर दिया है खाका, लेकिन इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अलिफ, नाविल। नज़ीर अहमद जो है ना इनका ताल्लुक नाविल से है, ये नाविल लिखा कहते लिखा करते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर क्वेश्चन इस तरह से पूछता कि नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी इसका ताल्लुक किस सिन्फ से है, तब आप लोग खाका लगाते। लेकिन यहाँ पर नज़ीर अहमद का पूछा है कि नज़ीर अहमद का ताल्लुक किस सिन्फ से है, यानी कि नज़ीर अहमद किस सिन्फ से संबंधित है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए नाविल। ये याद रखिएगा, इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे? तो वो पढ़ने के लिए जाते थे ना। Option number D will be the correct answer. देखिए ये जो सवाल है ना, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं, वो सी यानी कि खाका लगा कर चले आते हैं। एक बार फिर से मैं बोल दे रही हूँ, इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नाविल। नज़ीर अहमद नाविल निगार है, यानी कि इनका ताल्लुक नाविल से है। अगर चैप्टर का नाम देकर नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ये चैप्टर जो है खाका है, तब पूछता कि बताइए ये चैप्टर का ताल्लुक किस सिन्फ से है, तब आप लोग लगाते खाका। लेकिन यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा नाविल होगा। आगे बढ़ते हैं, किस अरबी शायर से मुतालिक सबक पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई? तो वो थे मुतनब्बी, ऑप्शन नंबर ए में ही दिख जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, फ़रतुल्लाह बेग शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ किया करते थे? तो फ़रतुल्लाह बेग जो है ना शेर ख्वानी में एराब की गलती करते थे, ऑप्शन नंबर बी यानी कि ज़बर ज़ेर पेश वगैरह में गलती किया करते थे। मिर्ज़ा के मज़ामीन में मज़ामीन ने फ़रहत कितने जिल्दों में शाये हुई? तो वो सात जिल्दों में शाये हुई थी, यानी कि option number C will be the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, आग हवा पानी और खाक में सबसे कमतर किसको समझा जाता है? आग हवा पानी और खाक में सबसे कमतर, सबसे हकीर व जलील किसको समझा जाता है? खाक यानी कि मिट्टी को, तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए। आगे बढ़ते हैं, ये दूसरे चैप्टर का जो दूसरा चैप्टर है ना मिट्टी का तेल, उसका ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री तक चैप्टर वन का क्वेश्चन था। अब यहाँ से क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर टू मिट्टी के तेल नाम के चैप्टर का क्वेश्चन। और दूसरा सवाल क्या है, मिट्टी के साथ दुनिया क्या सलूक करती है? तो उसको अपने पाँव से रौंदती है। Option number C will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, चंबेली और मोतिये के तेल से भी कौन तेल अहम है? तो मिट्टी का तेल, धीरे से टिक करना है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं, किस तेल को देखकर लोग नाक भौं चढ़ा लेते हैं? और विजुअली बात है मिट्टी का तेल, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए। फटाफट आप लोगों का रिवीजन होना चाहिए, जितना फास्ट मैं लेकर चल रही हूँ उतना फास्ट आप लोग आंसर भी दीजिए। देखिए रॉकफेलर कौन था? तो रॉकफेलर जो था वो एक अमेरिका का ताजिर था, यानी कि अमेरिकी ताजिर, ठीक है। हज़रत ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश कब हुई थी? तो वो अट्ठारह सौ अठहत्तर में हुई थी ना। तो देखिए दिसंबर अठारह सौ अठहत्तर किस में दिख रहा है? ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, ये हो गई ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश कहाँ हुई? तो बस्ती निज़ामुद्दीन औलिया में, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है, पूछा गया है, एक मिनट रुक जाए, जी हाँ, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ख्वाजा हसन निज़ामी के वालिद का नाम क्या था? ऑप्शन ए में सैयद आशिक अली निज़ामी, बी में है सैयद आबिद अली निज़ामी, सी में है सैयद सैयद बासित अली निज़ामी और डी में है सैयद निज़ामी। तो इसका सही जवाब Syed Ashiq Ali Nizami option number A हो जाएगा। ख्वाजा हसन निज़ामी की वालिदा यानी कि माँ का नाम तो सैयदा चहेती बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन, ख्वाजा हसन निज़ामी के का नाम वालिदीन ने क्या रखा, यानी कि इनके माता पिता ने ख्वाजा हसन निज़ामी का नाम क्या रखा था? तो वो रखा था कासिम अली। देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है ना, कासिम अली, धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, ख्वाजा हसन निज़ामी का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था इकतीस जुलाई उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन नंबर सी में है, इसको धीरे से टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि ख्वाजा हसन निज़ामी कहाँ दफन हुए? तो ये बस्ती निज़ामुद्दीन औलिया में ही दफन हो गए थे, ठीक है, और इनकी पैदाइश भी वहीं पर हुई थी। ख्वाजा हसन निज़ामी ने कितने दिनों क़िब्ल अपने कब्रिस्तान तैयार की कर, अपनी कब्रिस्तान तैयार करा ली थी? तो वो पचास साल पहले ही अपनी कब्र तैयार करा चुके थे। जैसा कि मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ाई हूँ तो हर एक पॉइंट बताई हूँ, ठीक है। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की सवाना उम्री किस नाम से तरतीब दी गई? तो निज़ामी बंसुरी, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, निज़ामी बंसुरी के नाम से इनकी सवाना उम्री जो है वो तंदीब सॉरी तरतीब दी गई थी। आगे बढ़ते हैं, रॉकफेलर दौलतमंद कैसे बना? तो ऑब्वियस वाली बात है, मिट्टी के तेल का तजारत करने की वजह से, मिट्टी के तेल का बिजनेस करता था, जिसकी वजह से ये दौलतमंद बन गया रॉकफेलर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब यहाँ पर मेरे हाथों द्वारा लिखा गया ये क्वेश्चन है। देखिए पहला क्वेश्चन कि उर्दू खाका निगारी का आगाज़ बाकायदा किससे हुआ? ऑप्शन ए में ख्वाजा हसन निज़ामी, बी में फ़रतुल्लाह बेग, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा फ़रतुल्लाह बेग। उर्दू खाका निगारी की शुरुआत जो हुई वो मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग से हुई। और उर्दू उर्दू का पहला बाज़ाब्ता खाका कौन सा है? तो डॉक्टर नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ये याद रखिएगा, यहाँ से दो क्वेश्चन पूछ सकता है। पहला कि उर्दू खाका निगारी का आगाज़ बाकायदा किससे हुआ, तो मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग लगा देना है। और उर्दू के पहले खाका निगार कौन है, तो भी मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ही होंगे। और उर्दू का पहला खाका कौन है, तो डॉक्टर नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ठीक है। उर्दू का पहला खाका निगार, तो देखिए पूछ दिया है ना क्वेश्चन, फ़रतुल्लाह बेग हो जाएंगे, option number D will be the correct answer. Nazir Ahmad Farhatullah Baig के कौन थे, तो वो उस्ताद थे, याद रखिएगा। डिप्टी नज़ीर अहमद जो थे वो फ़रतुल्लाह बेग के उस्ताद यानी कि टीचर थे। फ़रतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में कौन था, तो मियादानी था, option number B will be the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नज़ीर अहमद का ताल्लुक किस सिन्फ से है, तो वो है नाविल। ये तो आप लोगों को बताई ही, आप लोग गलती से खाका मत लगा दीजिएगा, ठीक है। बेग की पैदाइश कब हुई थी, बताइए, इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी अगस्त अठारह होगा। बेग की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है चूड़ीवालान दिल्ली, बी में है हैदराबाद, सी में है मर्दुमखेज बस्ती और डी में है सरगोधा। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए चूड़ीवालान दिल्ली में मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग की पैदाइश हुई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि फ़रतुल्लाह बेग के वालिदा का नाम क्या था? तो मुशर्रफ जहाँ बेगम ना, तो नाइन का option number B will be the correct answer. Beg के वालिद का नाम यानी कि पिताजी का नाम बताना है, सही जवाब होगा option number C Mirza Hashmatullah Beg. आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के मौलवी साहब, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग किस मौलवी साहब से कलाम पाक पढ़ते थे? तो पढ़े थे। अच्छा, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग किस मौलवी साहब से कलाम पाक पढ़े? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी मौलवी कमरुद्दीन। ठीक है, उन्नीस सौ बयालीस में बेग किस ओहदे से सुबुकदोश हुए? तो वो किस ओहदे से रिटायर हुए थे? तो इंस्पेक्टिंग ऑफिसर। बेग की शादी कब और किससे हुई? तो इनकी शादी हुई थी किससे? याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट है। उन्नीस सौ आठ में नसीमा सुल्ताना से इनकी शादी हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, बेग के उस रसाला का नाम क्या है जो जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में प्रकाशित हुई थी? तो उस पत्रिका, उस रिसाला का नाम है उर्दू। ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा इसका सही जवाब। इनमें कौन बेग की तहरीर नहीं है? ठीक है, यानी कि बेग का लिखा हुआ नहीं है। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी रोज़नामचे। फटाफट आगे बढ़ते हैं। बेग का मज़ामीन, मज़ामीन फ़रत कितने जिल्दों में तबाह हुआ? यानी कि सात जिल्दों में ये तब, अज, मतलब इसको प्रकाशित किया गया था, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दर्ज ज़ैल में कौन बेग के शायरी, बेग की शायरी नहीं है? तो सत्रह का ऑप्शन नंबर सी जहाज रानी, ये बेग का लिखा हुआ शायरी नहीं है। बेग का ख़ानदान दिल्ली से हिजरत करके, बेग का ख़ानदान दिल्ली से हिजरत करके कहाँ गया? तो दिल्ली से हिजरत करके कहाँ गए थे? जी हाँ, Hyderabad, option number B. Farhatullah Beg के दादा का नाम क्या था? तो फ़रतुल्लाह बेग के दादा का नाम था मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग। फ़रतुल्लाह बेग के जद अमजद बदख्शां से तर्क वतन करके कहाँ आए थे? तो हिंदुस्तान आए थे। बेग तलाश मुआस के सिलसिले में कहाँ गए? तो मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग जो है ना वो तलाश मुआस के सिलसिले में आए थे हैदराबाद, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, फ़रतुल्लाह बेग और मियादानी कितने बजे मदरसा से आए? तो फ़रतुल्लाह बेग और मियादानी आए थे साढ़े ग्यारह बजे। किस अरबी शायर से मुतालिक सबक पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हुई? तो वो थे मुतनब्बी, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, फ़रतुल्लाह बेग शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ किया करते थे? तो अरैब की गलती करते थे। और मियादानी शेर ख्वानी में किस तरह की गलती करते थे? तो वो शेर को नश्र की तरफ पढ़ दिया करते थे। ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फ़रतुल्लाह बेग और मियादानी के हिंदू कॉलेज के तलबा का नाम क्या है? तो मिस्टर रज़ा रहता है, option number A will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट।
अब देखिए ये चैप्टर नंबर यानी कि दूसरे चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो पहला सवाल कि निसाब में शामिल मिट्टी का तेल क्या है? तो मिट्टी का तेल एक मजमून है ना, option number B will be the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। मिट्टी का तेल मजमून के मजमून निगार कौन है? तो ख्वाजा हसन निज़ामी। आग, हवा, पानी और खाक में सबसे कमतर खाक को समझा जाता है। उसके बाद से ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश कब हुई? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए दिसंबर अठारह सौ अठहत्तर। ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश कहाँ हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी निज़ामुद्दीन औलिया में। आगे बढ़ते हैं, ख्वाजा हसन निज़ामी नाम किसने रखा? ख्वाजा हसन निज़ामी का नाम ख्वाजा हसन निज़ामी किसने रखा था? तो याद रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा अल्लामा इकबाल, ऑप्शन नंबर बी। ख्वाजा हसन निज़ामी के मामू उन्हें क्या कहकर पुकारते थे? तो उनके जो मामू हैं ना वो उन्हें अली हसन कहकर पुकारते थे, ऑप्शन नंबर सी। निज़ामी के वालिदीन उनका नाम क्या रखे, यानी कि ख्वाजा हसन निज़ामी का नाम उनके वालिदीन ने क्या रखा था? तो जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कासिम अली रखा था ना, option number B will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, ख्वाजा साहब के वालिद का नाम क्या था? तो ख्वाजा हसन निज़ामी के वालिद का नाम था, बताइए, जी हाँ, Syed Ashiq Ali Nizami, option number D. Khwaja साहब के वालिदा का नाम तो सैयदा चहेती बेगम कहाँ दिख रहा है? ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, ख्वाजा हसन निज़ामी कितने बरस की उम्र में और किससे शादी किए थे? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी अठारह बरस की उम्र में सैयदा हबीब बानो से। निज़ामी के बड़े भाई का नाम क्या था? तो ख्वाजा हसन निज़ामी के बड़े भाई का नाम था सैयद हसन अली शाह। निज़ामी ने कितने किताबें लिखें? तो वो लगभग जो है ना आप यूँ कह सकते हैं ए भी नहीं होगा, बी भी नहीं होगा, इसका सही जवाब होगा ना वो होगा ऑप्शन नंबर सी दो सौ, ठीक है। दर्ज ज़ैल में कौन निज़ामी की लिखी हुई किताब नहीं है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, और इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी अंदेशे शहर, ये जो है ना ख्वाजा हसन निज़ामी का लिखा हुआ नहीं है किताब। निज़ामी बंसुरी किसकी सवाना है? तो ख्वाजा हसन निज़ामी की। ख्वाजा ख्वाजा हसन निज़ामी नहीं, ध्यान से सुनिए, निज़ामी बंसुरी ये किसकी सवाना पूछा जा रहा है, किसकी बायोग्राफी है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की। भले इसको ख्वाजा हसन निज़ामी ने लिखा है लेकिन ये किसकी सवाना है? तो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की। आगे बढ़ते हैं, ख्वाजा हसन निज़ामी का इंतकाल कब हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था इकतीस जुलाई उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निज़ामी जिस कब्र में दफन हुए वह कितने बरस कबल तैयार करा ली थी? तो पचास बरस पहले ही तैयार करा लिए थे। दर्ज ज़ैल में कौन इंसान का शरीक गम है? तो मिट्टी का तेल जो है ना इंसान का शरीक गम है। किसकी बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें तरस आता है? तो खाक यानी कि मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें तरस आता है। दर्ज ज़ैल में से कौन सा कौन ख्वाजा हसन निज़ामी का मजमून है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी मिट्टी का तेल। किसको हकीर व ज़लील समझा जाता है? तो खाक को। अमेरिका का रॉकफेलर किसके बदौलत लातादाद का मालिक बना? तो मिट्टी के तेल के बदौलत।
आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब देखिए यहाँ से जो क्वेश्चन स्टार्ट होगा वो चैप्टर नंबर थ्री का होगा और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो बीच में रिमाइंडर के तौर पर ये लगा दिया गया है। अगर समझ में आ रहा है और मज़ा आ रहा है क्वेश्चन को करने में और आप लोगों का रिवीजन हो रहा है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस सफ़र में, इस जर्नी में जुड़ जाए और इस mahamarathon के क्लास को कंप्लीट करें और सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड करें। फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक शेयर कर दे, चैनल पर नए आए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर थ्री का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि भूख तोड़ने की इस्तिलाह क्या है? तो भूख तोड़ने की इस्तिलाह आप लोग जानते हैं वो है नाश्ता। Option number B will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल कि सुर्खी से क्या मुराद है? सुर्खी का मतलब होता है क्या? उन्वान यानी कि टाइटल। सैयद सुलेमान नदवी कितनी ज़ुबानों के माहिर थे? तो आप लोगों को पता होगा सैयद सुलेमान नदवी खुद बताए हैं कि मैं दो ज़ुबानों के मा-, दो ज़ुबानों का माहिर हूँ, यानी कि दो ज़ुबान। Option number B will be the correct answer. दो भाषा में माहिर थे सैयद सुलेमान नदवी। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? तो अरबी में नाश्ता को कहा जाता है फतूर। ऑप्शन नंबर बी। फतूर का मानी क्या होता है? फतूर का मतलब होता है तोड़ना। तो option number C will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स कि कलई खोलना का मानी क्या है? कलई खोलना का मानी होता है ऐब जाहिर करना और कलई फेरना का मतलब होता है ऐब छुपाना यानी कि गलती को छुपाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, लफ्ज़ निहार ज़ुबानों में इस्तेमाल होता है, यानी कि लफ्ज़ निहार जो है ना किन ज़ुबानों में इस्तेमाल होता है? सही जवाब ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा, यानी कि फ़ारसी और हिंदुस्तानी दोनों ज़ुबानों में लफ्ज़ निहार यूज़ होता है। कलई फेरना का मानी क्या है? तो ऐब छुपाना, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आठ का। ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि कलई को अरबी व फ़ारसी में क्या कहते हैं? तो कलई को अरबी और फ़ारसी में रांगा कहा जाता है। कलई किस ज़ुबान का लफ्ज़ है? तो कलई जो है ना ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। पूरब और पश्चिम, यहाँ पर पश्चिम रहेगा, पूरब और पश्चिम की ज़ुबान से क्या मुराद है? पूरब और पश्चिम की ज़ुबानों से मुराद है, याद रखिएगा, अरबी और अंग्रेज़ी ज़ुबान। ठीक है ना, अरबी और अंग्रेज़ी ज़ुबान। खुद शायर बतलाते हैं कि मैं पूरब और पश्चिम की ज़ुबानें जानता हूँ, यानी कि शायर अब अरबी और अंग्रेज़ी ज़ुबानों में क्या है, माहिर है। बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक मज़मून के मज़मून निगार कौन है? बहुत ही आसान सवाल, वो है Syed Sulaiman Nadvi, option number D. Syed Sulaiman Nadvi की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ चौरासी, बाईस नवंबर अट्ठारह सौ चौरासी को हुई थी, यहाँ पर अट्ठारह सौ चौरासी रहेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि सैयद सुलेमान नदवी कहाँ पैदा हुए? तो सैयद सुलेमान नदवी पैदा हुए थे नालंदा ज़िला के मर्दुम खेज़ बस्ती में। आगे की तालीम हासिल करने के लिए सैयद सुलेमान नदवी किस मदरसे में दाखिल हुए थे? तो वो मदरसा इमदादिया दरभंगा, पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है,
उन्नीस सौ एक में, उन्नीस सौ एक में दारुल उलूम नदवतुल उलमा पहुंचने पर सैयद सुलेमान नदवी की मुलाकात किससे हुई थी? याद रखिएगा, ये भी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, शिबली नुमानी से मुलाकात हुई थी। सैयद सुलेमान नदवी की के पहले मजमून का नाम, यानी कि पहले ऐसे का नाम आप लोगों को बताना है, पहले मजमून का नाम क्या है और वह कब शाये हुआ यानी कि प्रकाशित हुआ। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खातूनों की तालीम, जो कि उन्नीस सौ दो में प्रकाशित हुआ था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन है। क्वेश्चन नंबर एटीन है कि किस साल सैयद सुलेमान नदवी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के अखबार अल अल हलाल से आप वाबस्ता हुए यानी कि जुड़े। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ तेरह। दर्ज ज़ैल में से कौन सैयद सुलेमान नदवी की लिखी हुई मजमून नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, फूलों वालों की सैर। हयात शिबली के हयात पर लिखा गया। हयात शिबली किसकी हयात पर लिखा गया है? यहाँ पर किस रहेगा, किसकी हयात पर लिखा गया? तो हयात शिबली जो है ना, ये लिखा गया था, याद रखिएगा, बीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, शिबली नुमानी की हयात पर। ठीक है, शिबली नुमानी की खुतबात और मकालात को कितने जिल्दों में शाये किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा इक्कीस का ऑप्शन नंबर ए, आठ जिल्दों में शाये यानी कि प्रकाशित किया गया था। दर्ज ज़ैल में से कौन सैयद सुलेमान नदवी की लिखी हुई किताब नहीं है? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ख्वाबों की ताबीर। ये जो किताब है सैयद सुलेमान नदवी की लिखी हुई नहीं है। सैयद सुलेमान नदवी के वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद का नाम था हकीम सैयद अबुल हसन। सैयद सुलेमान नदवी के का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था तेईस नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को। ठीक है, सैयद सुलेमान नदवी का इंतकाल कहाँ हुआ? तो सैयद सुलेमान नदवी का इंतकाल हो गया था कराची में। अहदी का मानी क्या होता है? तो अहदी का मानी होता है काहिल। आगे बढ़ते हैं, नहार लफ्ज़ है, नहार लफ्ज़ जो है ना, ये लफ्ज़ किस ज़ुबान का लफ्ज़ है? तो इसका सही जवाब होगा सत्ताईस का ऑप्शन नंबर ए, फ़ारसी ज़बान। सैयद सुलेमान नदवी की लिखी हुई मजमून कौन सी है? तो मजमून आपको बताना है, सैयद सुलेमान नदवी की लिखी हुई वो है बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक, ऑप्शन नंबर डी में तो दिख ही रहा है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, अब नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि चैप्टर नंबर फोर का ये क्वेश्चन है, ठीक है ना, चौथे चैप्टर का ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट है। समझिए कि इंशाइया किसकी सिन्फ है? तो इंशाइया ये जो सिन्फ है ना, ये एक नसरी सिन्फ है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इंशाइया क्या है, मजमून के मजमून निगार कौन है? तो इस मजमून के जो राइटर हैं, लिखने वाले, वो हैं Wazir Agha, option number C. Next question की तरफ बढ़ते हैं। इंशाइया को दूसरी असनाफ़ अदब से कौन मुमय्यज़ करता है? तो गैर रस्मी तरीक़ेकार जो है ना, ये इंशाइया को दूसरे असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करता है। वज़ीर आगा का ताल्लुक़ किस अदबी असनाफ़ से नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, दास्तान। दास्तान से नहीं है, यानी कि वज़ीर आगा दास्तान नहीं लिखते हैं।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि इंशाइया की इम्तियाजी सूरत किसकी रहीन मिन्नत है? तो इंशाइया की इम्तियाजी सूरत जो है वो जिद्दत तराज़ी की रहीन मिन्नत है। पाँच का ऑप्शन नंबर, सॉरी जिद, सॉरी सॉरी यहाँ पर जिद्दत तराज़ी मैं बोल रही हूँ, खुशगवार ताजगी की रहीन मिन्नत है। ये मैं आप लोग को चैप्टर में भी पढ़ाई थी, ठीक है। खुशगवार ताजगी, खुशगवार ताजगी की रहीन मिन्नत है। इंशाइया को दौरान तख्लीक कैसी आज़ाद, कैसी आज़ादी मयस्सर होती है? तो तंज़ व मज़ाह की, यानी कि हंसी मजाक भी चलता है, कमेंट भी चलता है इंशाइया में, ठीक है, इंशाइया लिखने के दौरान। छः का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि वह मरकज़ी नुक्ता क्या है जिस पर इंशाइया निगार हर बार ज़रूर लौटता है? तो वो है उन्वान, सात का option number C. Question number eight है कि दर्ज ज़ैल में वज़ीर आगा की लिखी हुई मजमून नहीं है, बताइए दर्ज ज़ैल में से कौन वज़ीर आगा की लिखी हुई मजमून नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सनम आशना। दर्ज ज़ैल में कौन वज़ीर आगा की लिखी हुई मजमून है, अब बताना है कौन सी है, तो वो है इंशाइया। क्या है, डायरेक्ट दिख जा रहा है, वज़ीर आगा नहीं थे, क्या नहीं थे? तो वो तो नक्काद तो थे, शायर भी थे, इंशाइया निगार भी थे, अफसाना निगार नहीं थे। तो option number C will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, वज़ीर आगा की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ बाईस में, ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए। वज़ीर आगा की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो पाकिस्तान के सरगोधा में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। वज़ीर आगा की लिखी हुई किताब नहीं है, इन चारों ऑप्शन में से कौन सी ऐसी किताब है जो कि वज़ीर आगा की नहीं है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? तेरह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अरबों की जहाज़ रानी, ये वज़ीर आगा द्वारा नहीं लिखा गया है। अगला सवाल देखिए, दर्ज ज़ैल में कौन वज़ीर आगा की नज़्म है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आधी सदी के बाद। पंद्रह नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में कौन वज़ीर आगा के इंशाइया का मजमुआ है, यानी कि इंशाइया का किताब है? वो है दोनों, ए एंड बी दोनों, यानी कि चोरी से यारी तक और दूसरा किनारा, ये जो दोनों किताब है ना ये इंशाइया का किताब है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, और बीच बीच में आप लोगों को मैं बोल भी दे रही हूँ कि वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, और अगर आप चाहते हैं इसका पीडीएफ लेना, यानी कि आज के इस वीडियो में जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ ना, इन सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आप लोगों को फ्री में पीडीएफ मिल जाएगा टेलीग्राम पर। तो अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो मैं तो आप लोगों को कहूँगी कि फटाफट टेलीग्राम से जुड़ जाएँ। टेलीग्राम चैनल का नाम है Gyapan academy ऑफिशियल, देखिए मैं लिख भी दे रही हूँ Gyapan academy, ठीक है, Gyapan academy ऑफिशियल, लास्ट में ऑफिशियल लगा होगा। इस टेलीग्राम चैनल से आप लोग जुड़ जाइए फटाफट। यहीं पर आप लोगों को आज के इस वीडियो में जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ ना, ये सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को फ्री में इस टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा, ठीक है ना। सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग चैप्टर वाइज कर रहे हैं। अब देखिए ये चैप्टर नंबर फोर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो रहा है, उसके बाद से चैप्टर नंबर सिक्स का स्टार्ट होगा, कहाँ से, तो वो मैं आप लोग को बताऊँगी, ठीक है।
तो आप लोग फटाफट क्या कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और टेलीग्राम से फटाफट जुड़ जाइए पीडीएफ लेने के लिए। फ्री पीडीएफ आप लोगों को दिया जाएगा और सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आज के इस वीडियो में आप लोग को कमांड कर लेना है। I hope आप लोग वीडियो को अभी देख रहे हैं और अंत तक आप लोगों को देखना है और पूरे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड करना है, क्योंकि हर एक चैप्टर का हम लोग chapter wise objective question complete कर रहे हैं और साथ साथ जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है गेस और गाइड का वो भी हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं। मतलब टोटल मात्र आज के इस वीडियो में एक वीडियो को देखने के बाद आप लोगों का सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाने वाला है और सारा कंप्लीट हो जाने के बाद इसका आप लोगों को पीडीएफ भी मिल जाने वाला है। सोचिए कितनी बड़ी बात है। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं और ज़्यादा बात ना करते हुए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, शिबली नुमानी की सीरत की किताब सीरतुन नबी को किसने मुकम्मल किया? ऑप्शन ए में अबुल कलाम आज़ाद, बी में अब्दुल हलीम, सी में सैयद सुलेमान नदवी और डी में अल्लामा इकबाल। सही जवाब हो जाएगा इसका option number C, Syed Sulaiman Nadvi जो है ना ये मुकम्मल किए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सत्रह नंबर सवाल है कि सैयद सुलेमान नदवी कहाँ पैदा हुए? तो इनकी पैदाइश हुई थी कहाँ पर? दसना नालंदा में, नालंदा में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आप लोगों को कंप्लीट वीडियो देखना है और पूरा ऑब्जेक्टिव पर कमांड कर लेना है और तब आप लोगों को पीडीएफ देखना है ताकि फिर से प्रैक्टिस हो जाए। आज के इस वीडियो को पूरा देखकर आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए, सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए। उसके बाद से आप लोग को टेलीग्राम पर जो पीडीएफ दिया जाएगा उस पीडीएफ को लेने के बाद आप लोग को दोबारा से रिवीजन करना है, यानी कि फिर से आप लोग को क्या करना है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप खुद से बनाना है। ठीक है ना, चलिए फटाफट आज के इस वीडियो को कंप्लीट कीजिए और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए। अट्ठारह नंबर सवाल है कि सैयद सुलेमान नदवी ने कहाँ से आलिमी आलमियत की? ऑप्शन ए में है दारुल उलूम, बी में है दारुल दारुल उलूम नदवतुल उलमा, सी में है शमसुल उलूम और डी में है अल्फलाह। तो इसका सही जवाब होगा अट्ठारह का ऑप्शन नंबर बी, दारुल उलूम नदवतुल उलमा से जो है ना सैयद सुलेमान नदवी आलमियत किए थे। उन्नीस नंबर सवाल है कि सैयद सुलेमान नदवी के अदबी उस्ताद कौन थे? सही जवाब होगा option number C, Shibli Nomani. ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, वज़ीर आगा की किताब का नाम बताइए। वज़ीर आगा की किताब का नाम है तख्लीक़ी अमल। ठीक है, वज़ीर आगा की किताब लफ्ज़ों की छागल क्या है? वज़ीर आगा की जो किताब है लफ्ज़ों की छागल वो एक कुल्लियात है। ऑप्शन नंबर बी धीरे से टिक कर देना है। अगला सवाल है सवाल नंबर बाईस कि इंशाइया किस मोड़ की पैदावार है? तो शगुफ्ता मोड़ की पैदावार है। तेईस नंबर सवाल है कि वज़ीर आगा ने किस मौजू पर पीएचडी की? तो वज़ीर आगा जो थे ना वो जिस मौजू पर पीएचडी किए थे वो है तंज़ व मज़ाह, यानी कि option number D is the correct answer. अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर फाइव का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्योंकि फोर तक तो हम लोग कर लिए, फाइव चैप्टर का नाम है हिजरत। चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। पहला सवाल है कि हिजरत का ताल्लुक किस सिन्फ़ अदब से है? तो हिजरत का ताल्लुक जो है ना वो इंशाइया से है, यानी कि इंशाइया ये है, हिजरत क्या है, एक इंशाइया है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि इंशाइया हिजरत के इंशाइया निगार कौन है, यानी कि हिजरत ये जो है ना इंशाइया, इसके लिखने वाले कौन है, इंशाइया निगार कौन है? आप लोगों को पता है वो है Ahmad Jamal Pasha. Option number C is the correct answer. बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है? तो बंजारों को खाना बदोश के नाम से भी जाना जाता है। तो थ्री का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। अगला सवाल है कि इंशाइया हिजरत में कितने मुल्कों के मुल्कों का नाम आया है? तो इंशाइया हिजरत में आप यूँ कह सकते हैं कि तीन मुल्कों का नाम आया है, ऑप्शन नंबर सी। जन्नत से किसे हुक्म सफ़र हुआ? तो जन्नत से हुक्म सफ़र हुआ था इब्न आदम को, option number D is the correct answer. इंसान की आखिरी हिजरत कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए। इंसान की आखिरी हिजरत आप लोगों को पता है वो है मौत, ऑप्शन नंबर ए। इंसान बाकी ज़िंदगी में कोई और हिजरत करने से अगर बच भी जाता है तो आखिरी हिजरत यानी कि मौत से नहीं बच सकता है। बाद शुमाल का मानी क्या होता है? बाद शुमाल का मतलब होता है उत्तर की हवा। हर मुल्क मुल्क मास्त से क्या मुराद है? तो इसका मतलब होता है यानी कि हर मुल्क मुल्क के मास्त से मुराद है सारी ज़मीन हमारी है। बर्फ़ानी हिसार का मानी क्या है? बर्फ़ानी हिसार का मतलब होता है बर्फ़ के तोंदों का घेरा। सुरमाई तातीलात गुजारने के लिए कौन महव सफ़र रहती है? तो सुरमाई तातीलात गुजारने के लिए साइबेरिया की मौसमी मुर्गाबिया जो है ना वो महव सफ़र रहती हैं। अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर में, ठीक है। बारह नंबर सवाल की अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कहाँ हुई? तो अहमद जमाल पाशा की पैदाइश हुई थी मोहल्ला खुलदाबाद में। मैं आप लोगों को फास्ट करा रही हूँ ताकि हम लोग फटाफट कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा और पूरा हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर सकें, ठीक है ना। तेरह नंबर सवाल देखिए, अहमद जमाल पाशा की कितनी शादी हुई? तो अहमद जमाल पाशा की शादी हुई थी दो, option number B. Ahmad Jamal Pasha के वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद का नाम था शुजाअत हुसैन। अहमद जमाल पाशा उन्नीस सौ छिहत्तर में मुस्तकिल क़याम के खातिर कहाँ गए, यानी कि हमेशा रहने के लिए कहाँ आए थे? तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सिवान गए थे, ठीक है। अहमद जमाल पाशा के दादा का नाम क्या था? तो उनके दादा का नाम था नजफ़ अली। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अहमद जमाल पाशा अमीनाबाद के कच्चे आते में जो मकान खरीदे थे उसका नाम क्या रखा था? तो उसका नाम रखा था सरवरी मंजिल। देखिए ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में सरवर मंजिल है और ऑप्शन बी में सरवरी मंजिल है, ध्यान से आप लोग को देख कर लगाना है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सरवरी मंजिल, ठीक है। अहमद जमाल पाशा इलाहाबाद से लखनऊ कब चले गए, आप लोगों को बताना है।
तो वो चले गए थे अट्ठारह उन्नीस सौ चालीस में, ऑप्शन नंबर बी। जमाल साहब मैट्रिक का इम्तहान कोवियन हाई स्कूल से कब पास किए थे? तो वो किए थे उन्नीस सौ पचास में। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि अहमद जमाल पाशा जो है ना मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास किए, तो कोवियन हाई स्कूल, ये भी याद रखना है। अहमद जमाल पाशा जो है ना किस कॉलेज से उन्नीस सौ तिरपन में इंटरमीडिएट किए, तो वो क्रिश्चियन कॉलेज से किए थे। अहमद जमाल पाशा कौन से माहनामा का इजरा किया था? उस महारा माहनामा का नाम था, याद रखिएगा, अवध पंच। ठीक है, अहमद जमाल पाशा लखनऊ यूनिवर्सिटी से कब बीए किए? अब बीए कब किए थे ये आप लोगों को बताना है। तो बीए किए थे उन्नीस सौ छप्पन में। अहमद जमाल पाशा जो हैं वो उन्नीस सौ अंठावन में एमए किस यूनिवर्सिटी से किए? तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से। मिजाज के लतीफ़े किताब कहाँ से शाये हुआ, यानी कि कहाँ से प्रकाशित हुआ था? प्रकाशित हुआ था झलक बुक डिपो अलीगढ़ से। अहमद जमाल पाशा की दूसरी बीवी का नाम क्या है? दूसरी बीवी का नाम आप लोगों को बताना है और उनका नाम है Sarwar Jahan, option number D. Ahmad Jamal Pasha की किस साल रोज़नामचे कौमी आवाज़ के शोबा इदारत में शामिल हुए? तो वो शामिल हुए थे उन्नीस सौ इकसठ में। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ। अहमद जमाल पाशा किस कॉलेज में उर्दू लेक्चरर की मुलाजमत किए थे? तो जिस कॉलेज में वो उर्दू लेक्चर के हैसियत से मुलाजमत यानी कि जॉब किए थे उस कॉलेज का नाम था ज़किया आफाक कॉलेज, जकिया जकिया आफाक इस्लामिया कॉलेज यानी कि जेडे इस्लामिया कॉलेज। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि अहमद जमाल पाशा का इंतकाल किस वजह से हुआ था? तो उनका इंतकाल हो गया था दिल का दौरा पड़ने की वजह से। अहमद जमाल पाशा की मौत कब हुई? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सतासी को। अहमद जमाल पाशा का ख़ास मैदान क्या था? तो उनका ख़ास मैदान था, आप लोग जानते हैं, तंज़ व ज़राफ़त का। अहमद जमाल पाशा को गालिब एकेडमी ने उन्नीस सौ छियासी में कौन से गालिब अवार्ड से नवाजा था? तो उस अवार्ड का नाम था Sagar Suri award, option number A में ही दिख रहा है। आगे बढ़ते हैं, बत्तीस नंबर सवाल है कि अहमद जमाल पाशा का इंतकाल कहाँ हुआ? तो पटना में हुआ था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दर्ज ज़ैल में कौन सी किताब अहमद जमाल पाशा की लिखी हुई नहीं है? तो वो है, आप यूँ कह सकते हैं ऑप्शन नंबर सी लफ्ज़ों की छागल, ये अहमद जमाल पाशा की लिखी हुई किताब नहीं है। अहमद जमाल पाशा की लिखी हुई इंशाइया कौन सी है ये आप लोगों को बताना है, तो वो है हिजरत। थर्टी फोर का option number D. Ahmad Jamal Pasha की वालिदा का नाम क्या था? तो उनकी वालिदा का नाम था सरवरी खातून। ठीक है, तो ये हो गया चैप्टर नंबर फाइव। ठीक है, फाइव तक तो हम लोग कंप्लीट कर लिए। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर सिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। और सबसे पहला सवाल है कि बाग़ बहार का ताल्लुक किस सिन्फ से है? ऑप्शन ए में है मजमून, बी में अफसाना, सी में दास्तान। तो जी हाँ, दास्तान ही है। बाग़ बहार क्या है? ये एक दास्तान है। ठीक है, अंधे फ़कीर का ताल्लुक किस मुल्क से था? तो अंधे फ़कीर का ताल्लुक था हिंदुस्तान से। बाग़ बहार किसकी तसनीफ़ है? तो बाग़ बहार जो है ना ये मीर अमन दहलवी की तसनीफ़ है, यानी कि क्रिएशन है। बाग़ बहार का सन इशाअत क्या है, यानी कि किस वर्ष इसको प्रकाशित किया गया था? तो इसको प्रकाशित किया गया था 1804 में। ठीक है, बाग़ बहार कहाँ लिखी गई? तो बाग़ बहार फोर्ट विलियम कॉलेज में लिखी गई थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि बाग़ बहार किस किताब का तर्जुमा है? तो बाग़ बहार ये जो किताब है, जिस किताब का तर्जुमा है उस किताब का नाम है, याद रखिएगा, चहार दरवेश। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी, यानी कि चार दरवेश से ही ट्रांसलेट किया गया है, बाग़ बहार बना है। बाग़ बहार पर मुसन्निफ़ को कितने रुपए का इनाम मिला था? तो पाँच सौ रुपये का इनाम मिला था। बाग़ बहार में कितने दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है? तो चार दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है। किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने बाग़ बहार जैसी किताब का तर्जुमा किया? ठीक है, तो ये आपका सही जवाब क्या होगा यहाँ पर? क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जॉन गिलक्रिस्ट। देखिए मैं आप लोगों को चैप्टर वाइज भी कंप्लीट करा रही हूँ और गेस और गाइड का भी जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो इसलिए एक ही वीडियो में, आज मात्र इस एक वीडियो में इसीलिए कंप्लीट करा रही हूँ ताकि सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड हो जाए, एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छूटे ना और कहीं से भी पूछे ना तो आप लोगों को आसानी से उस क्वेश्चन का आंसर देने में एक परसेंट भी हेजिटेशन ना हो, आप लोग आसानी से एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर बता बना सकें। इसी वजह से जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकता है ना, सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को कंप्लीट करा रही हूँ। हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं और गेस और गाइड का भी करा दी और उसके साथ और भी अभी कराना है, सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट होगा। तो इसी वजह से मैं बोल रही हूँ वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थोड़ी सी लंबी हो जाएगी वीडियो, लेकिन लेकिन सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो जाने वाला है, पूरा बुक कंप्लीट, पूरा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट। ऑब्जेक्टिव का ये mahamarathon है और आप लोगों को अंत तक जुड़े रहना है और सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करना है। वीडियो को बीच में से छोड़कर भागना नहीं है, स्किप नहीं करना है। खा लीजिए, पी लीजिए, साथ में रखे रहिए पानी, खाते रहिए, पीते रहिए, देखते रहिए और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड करते रहिए ताकि एग्जाम हॉल में बैठकर आपको अफसोस ना हो कि काश मैं muskaan mam का बात मान लिया होता या फिर मान ली होती और सारा वीडियो देख ली रहती और सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर ली रहती तो आज मुझे बैठे नहीं रहना पड़ता। तो आप लोग अफसोस करने के बजाय वीडियो को पूरा देखिए, कंप्लीट देखिए और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लीजिए, ठीक है ना। फिर बाद में आप लोगों को अफसोस करने की ज़रूरत ना पड़े, बाद में पछताने की ज़रूरत ना पड़े। कंप्लीट देखना है। अभी आज इस वक्त अगर आप लोग यूँ बोला जाता है ना, गांव देहात में बोला जाता है अस्कत, अस्कत हो जाना, तो अगर इस वक्त आपको अस्कत हो गया, आपने वीडियो को स्किप कर दिया, तो फिर बाद में आप लोगों को पछताना पड़ेगा। पूरा वीडियो देखिए और पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कीजिए ताकि आप लोग एग्जाम हॉल में एकदम धड़ाधड़ धड़ाधड़ आंसर बनाएं, क्योंकि जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से ही रहेगा। सोचिए इससे बाहर कहीं हो सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, बिल्कुल भी नहीं, चांस ही नहीं होता है, क्योंकि सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मात्र आज के इस एक वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं। टोटल गेस और गाइड का और चैप्टर, हर एक चैप्टर का हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं, तो इससे बाहर तो एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है, जो भी आएगा इसी के अंदर से आएगा, ठीक है ना। तो चलिए दसवां सवाल है कि शहज़ादा, शहज़ादे के वालिद और मलिक सादिक के दरमियान क्या रिश्ता था? तो जो रिश्ता था वो था दोस्ती का, यानी कि शहज़ादे के वालिद और मलिक सादिक जो है ना एक दूसरे के दोस्त थे। शहज़ादा फ़कीर को कितनी अशरफियाँ देता है? तो शहज़ादा जो है ना फ़कीर को एक अशरफी देता है। बाग़ बहार के इस इक़्तिबास में किन किन मुल्कों का जिक्र है? तो याद रखिएगा चीन माचीन और हिंदुस्तान, दो मुल्कों का जिक्र है। शहज़ादे को मलिक सादिक के पास कौन ले जाता है? तो मुबारक लेकर जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि शहज़ादा और मुबारक अंधे फ़कीर का पीछा करते हुए कहाँ गए? तो वो गए रहते हैं महल तक, ऑप्शन नंबर बी। शहज़ादा और मुबारक उस कागज़ की औरत की तलाश में कितने सालों तक परेशानियां सह रहे, सहते रहे? तो सात सालों तक वो परेशानियां सहते रहे थे, सात सालों तक इधर उधर भटक रहे थे। मीर अमन दहलवी की पैदाइश कहाँ हुई? तो मीर अमन दहलवी की पैदाइश हुई थी दिल्ली में। गंज खूबी किस किताब का तर्जुमा है? तो गंज खूबी ये जो किताब है, जिस किताब का तर्जुमा है उस किताब का नाम है अखलाक मोहसनी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, मीर अमन दहलवी जो है, मीर अमन की फोर्ट विलियम कॉलेज में मुलाजमत कब हुई? यानी कि मीर अमन दहलवी जो है ना फोर्ट विलियम कॉलेज में कब मुलाजमत करना स्टार्ट किए थे? तो अट्ठारह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चार मई अठारह सौ एक को। फोर्ट विलियम कॉलेज से मीर अमन को कितना रुपए माहनामा तनख्वाह मिलता था? तो उनको जो तनख्वाह मिलता था याद रखिएगा चालीस रुपये माहनामा, यानी कि मंथली उनको तनख्वाह मिलती थी। जिस्मानी माजूरी के सबब मीर अमन दहलवी फोर्ट विलियम कॉलेज से कब सुबुकदोश हुए, यानी कि रिटायर हुए? तो वो रिटायर हुए थे अठारह सौ छः में। बाग़ बहार किताब मुकम्मल हो चुकी थी, कब मुकम्मल, यानी कि ये पूरी तरीके से लिख कर कब तैयार हो चुका था ये किताब? तो अठारह सौ एक में ही ये लिखकर तैयार हो चुका था, लेकिन इसको प्रकाशित किया गया अठारह सौ चार में। बाग़ बहार किताब का नाम कब रखा गया? तो बाग़ बहार किताब का नाम रखा गया था अठारह सौ दो में। ठीक है, बाग़ बहार किताब मुकम्मल सूरत में पहली बार, पहली मर्तबा किस हिंदुस्तानी छापाखाने से शाये हुआ, यानी कि किस हिंदुस्तानी छापाखाने से इसको प्रकाशित किया गया था? तो उस छापा, वो जो छापाखाना था वो कलकत्ता, यानी कि कलकत्ता छापाखाने से इसको प्रकाशित किया गया था। फोर्ट विलियम कॉलेज की किताबों में सबसे ज़्यादा शोहरत किस तसनीफ़ को हासिल हुई? देखिए सूरत लिखा गया है, शोहरत, ठीक है, शोहरत, यानी कि फोर्ट विलियम कॉलेज की किताबों में जिस किताब को सबसे ज़्यादा शोहरत हासिल हुई उस किताब का नाम क्या है? तो बाग़ बहार, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, मीर अमन दहलवी की जागीर किसने जब्त कर ली थी? पच्चीस का ऑप्शन नंबर बी, सूरज मिल जाट ने जब्त कर ली थी। मीर अमन दहलवी जो है तलाश मुआज़ के सिलसिले में कहाँ गए थे?
तो वो गए थे कलकत्ता, ठीक है। किस्सा चहार दरवेश के लिखने वाले कौन हैं? तो चहार दरवेश, यहाँ पर चहार दरवेश पूछा गया है, चहार दरवेश के लिखने वाले कौन हैं? याद कीजिए, बाग़-ओ-बहार के लिखने वाले तो अमीर अहमद देहलवी, लेकिन किस्सा चहार दरवेश के लिखने वाले कौन हैं? तो किस्सा चहार दरवेश के लिखने वाले हैं अमीर खुसरो, माना जाता है अमीर खुसरो को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ठीक है, ये कितना? सत्ताईस, अच्छा अट्ठाईस छूट गया, कोई दिक्कत नहीं है। उन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए, इक्तबास, इक्तिसाब के मानी बताइए। इक्तिसाब का मतलब आप लोगों को बताना है, सही जवाब होगा ज़ाती मेहनत से हासिल करना, यानी कि option number D is the correct answer. Question number thirty यानी कि तीस नंबर सवाल है कि अबलाग के लुग़वी मानी क्या है? तो अबलाग का मतलब होता है पहचानना, ठीक है। Next question, question number thirty one है कि मुल्ला नसरुद्दीन के लतीफ़े किसने तहरीर की? ऑप्शन ए में अहमद जमाल पाशा, तो जी हाँ अहमद जमाल पाशा ही हो जाएगा, इज़ द करेक्ट आंसर. बत्तीस नंबर, बत्तीस नंबर सवाल है कि रोज़ आफरीन्स का मानी क्या है? तो रोज़ आफरीन्स का मतलब होता है पैदाइश का दिन, ठीक है, पैदाइश का दिन, ठीक है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन, तैंतीस नंबर सवाल है कि इंसान की हिजरत का सिलसिला कहाँ से शुरू हुआ? तो इंसान की हिजरत का जो सिलसिला शुरू हुआ था वो शुरू हुआ था जन्नत से, यानी कि जन्नत से हम लोग इस सरज़मीन पर आए हैं, यानी कि हिजरत सबसे पहले जन्नत से सरज़मीन तक का है, ठीक है। तो यहाँ पर चैप्टर नंबर सिक्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर सेवन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सबसे पहला सवाल है कि टोबा टेक सिंह का ताल्लुक किस सिन्फ से है? ऑप्शन ए में है मजमून, बी में है दास्तान, सी में है अफसाना और डी में है इंशाइया। तो बताइए टोबा टेक सिंह जो है ना ये क्या है? ये एक अफसाना है, यानी कि option number C will be the correct answer. मतलब कि टोबा टेक सिंह जो है ना इसका ताल्लुक, इसका संबंध जो है अफसाने से है, मतलब कि ये एक अफसाना यानी कि कहानी है। दूसरा सवाल कि टोबा टेक सिंह किस शय का नाम है, किस चीज़ का नाम है? तो ये एक गांव का नाम है। टोबा टेक सिंह अफसाने के अफसाना निगार कौन है, यानी कि राइटर कौन है? तो सादत हसन मंटू है। Option number D will be the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर कि टोबा टेक सिंह का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है? तो वो है बिशन सिंह। लाहौर पागल खाने के हिंदू और सिख पागलों को कहाँ भेजा जा रहा था? तो ऑब्वियसली बात है कि हिंदुस्तान भेजा जाएगा, हिंदू और सिख पागलों को हिंदुस्तान भेजा जा रहा था। और मुसलमान पागल कहाँ भेजे जा रहे थे? तो वो पाकिस्तान भेजे जा रहे थे। तो ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, सात नंबर सवाल है कि एक मुसलमान पागल जो हर रोज़ अखबार पढ़ता था उस अखबार का नाम क्या था? तो उस अखबार का नाम था टाइम ज़मींदार। लाहौर का एक, सॉरी यहाँ पर टाइम देखिए, टाइम जो है ना नव भारत टाइम, ये टाइम ये हो गया है। ऑप्शन ए में है इंडिया टाइम, बी में है हिंदुस्तान और सी में है नवभारत टाइम और डी में है ज़मींदार। तो एक मुसलमान पागल जो हर रोज़ अखबार पढ़ता था उस अखबार का नाम था सिर्फ ज़मींदार। क्या नाम था? ज़मींदार। टाइम नहीं रहेगा, टाइम इसमें इसका है नवभारत टाइम। क्वेश्चन नंबर एट है, लाहौर का एक नौजवान हिंदू पागल जो की मोहब्बत में नाकाम होकर पागल हो गया था वह क्या था?
तो वो एक वकील था। ऑप्शन नंबर ए हो गया सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि एक सिख पागल जो पंद्रह बरस के तवील अरसे में एक लम्हे के लिए भी नहीं सोया था, उसका नाम क्या था? तो उसी का नाम तो था टोबा टेक सिंह, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। यही जो टोबा टेक सिंह था वो पंद्रह सालों तक, मतलब अब उसको उस पागल खाने में रहते हुए पंद्रह साल हो गए थे और वो पंद्रह सालों से नहीं सोया हुआ था। एक मुसलमान पागल जो अपने आप को कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना होने का ऐलान कर दिया, उसका नाम क्या था? उसका नाम मोहम्मद अली ही था। ठीक है, टोबा टेक सिंह का एक मुसलमान दोस्त जो उससे मुलाकात के लिए आया था, उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था फजलदीन। ग्यारह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब। रूप कौर टोबा टेक सिंह की कौन थी? तो रूप कौर जो थी वो बेटी थी। सादत हसन मंटू की पैदाइश कब हुई? सादत हसन मंटू की पैदाइश हुई थी ग्यारह मई उन्नीस सौ बारह ईस्वी को। सादत हसन मंटू की पैदाइश कहाँ हुई, यहाँ पर आप लोगों को बताना है कहाँ हुई थी। तो पंजाब के लुधियाना में हुई थी। सादत हसन मंटू की अदबी ज़िंदगी का आगाज़ यानी कि शुरुआत कब हुआ, सन आप लोगों को बताना है। तो उन्नीस सौ तैंतीस में इनकी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सोलह नंबर सवाल है कि सादत हसन मंटू के वालिद का नाम क्या था? तो इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था ख्वाजा ग़ुलाम हसन। मंटू अपने तालीम, मंटू जो है ना वो अपनी तालीम कहाँ से हासिल की है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अमृतसर। अगला सवाल है कि सादत हसन मंटू का पहला अफसाना का नाम क्या है? तो इनके पहले अफसाना का नाम है तमाशा। ठीक है, तमाशा। और मंटू का पहला अफसाना जो तमाशा है ये कब शाये हुआ? तो इसको शाये किया गया था उन्नीस सौ चौंतीस में। और मंटू का पहला अफसानवी मजमुआ का क्या नाम है? देखिए पहला अफसाना, पहला कहानी का नाम है तमाशा जो कि उन्नीस सौ चौंतीस भी ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और पहला कहानी के किताब का नाम जो है ना वो है आतिश पारे। ठीक है, और मंटू की शादी बेगम सूफिया से कब हुई? तो बेगम सूफिया से हुई थी उन्नीस सौ उनतालीस में। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि मंटू की शादी किससे हुई, तो ऑप्शन में दिया रहेगा बेगम सूफिया। आतिश पारे जो कि पहला अफसानवी मजमुआ है वो कब शाये हुआ? तो इसको शाये किया गया था उन्नीस सौ छत्तीस में। Option number C is the correct answer. तेईस नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में कौन मंटू का लिखा हुआ अफसाना है? तो तेईस नंबर सवाल का जो सही जवाब होगा वो होगा स्याह हाशिए। ये जो है ना मंटू का लिखा हुआ अफसाना यानी कि कहानी है। Next question, question number twenty four है कि दर्ज ज़ैल में से कौन सा अफसानवी मजमुआ मंटू का लिखा हुआ नहीं है? मंटू का लिखा हुआ नहीं है मतलब कौन सा कहानी का किताब मंटू का लिखा हुआ नहीं है। तो चौबीस नंबर सवाल का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, चल चल रहे नौजवान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मंटू पाकिस्तान कब चले गए थे? तो वो पाकिस्तान चले गए थे उन्नीस सौ अड़तालीस में। दर्ज ज़ैल में कौन सा फिल्म मंटू का लिखा हुआ नहीं है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका सही जवाब है पराया घर। सादत हसन मंटू अफसाना निगार के अलावा और क्या थे? तो वो एक खाका निगार भी थे, नावल निगार भी थे और ड्रामा निगार भी थे। तो सत्ताईस का ऑप्शन नंबर
D will be the correct answer. सही जवाब क्या हो जाएगा? डी, यानी कि वो सभी थे। मंटू के किस अफसाने पर मुकदमात चलाए गए? तो खोल दो, ऊपर नीचे और दरमियान, खाली सलवार, ये तीनों अफसाने पर मुकदमात चलाए गए थे। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number D. Saadat Hasan Manto का इंतकाल कब हुआ, आप लोगों को बताना है और सही जवाब होगा 18 जनवरी 1955 is the correct answer. Saadat Hasan Manto का इंतकाल कहाँ हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था लाहौर में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो यहाँ पर हो गया चैप्टर नंबर सेवन कंप्लीट। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर एट का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सबसे पहला सवाल है कि अफसाना प्रॉमिस के अफसाना निगार कौन है? तो वो है जिलानी बानो। जिलानी बानो की पैदाइश कहाँ हुई? तो जिलानी बानो की पैदाइश हुई थी बदायूं में। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अम्मो कितने बरसों से बिस्तर अलालत पर पड़ी हुई थी? तो वो दो बरसों से, दो सालों से बिस्तर अलालत पर पड़ी हुई थी। कैंसर का मर्ज किसके सारे बदन में फैल गया था? ऑब्वियसली बात है, अम्मो के सारे बदन पर कैंसर का मर्ज जो है ना वो फैल गया था। जिलानो बानो की पैदाइश जो है ना वो कब हुई थी? कब हुई थी जिलानी बानो की पैदाइश? तो 14 जुलाई 1936 को हुई थी। ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि अफसाना प्रॉमिस का मरकज़ी किरदार यानी कि मेन कैरेक्टर कौन है? तो वो है अम्मो। जिलानी बानो के वालिद का नाम क्या है, यानी कि पिताजी का नाम? वो है अल्लामा हैरत बदायूनी, ठीक है। जिलानी बानो की तालीम कहाँ तक है? तो इनकी तालीम जो है ना याद रखिएगा एमए तक। जिलानी बानो शायरी किस नाम से की, यानी कि शेर और शायरी जिलानी बानो किस नाम से की थी? तो सबा बदायूनी के नाम से की थी। जिलानी बानो अफसाना निगार के अलावा और क्या थी? क्या वो एक नाविल निगार थी? तो बेशक वो एक नाविल निगार थी जी, अफसाना भी लिखा करती थी और नाविल भी लिखा करती थी। आगे बढ़ते हैं, ख्वाजा भी कौन थी? ख्वाजा भी एक नौकरानी थी। देखिए ने लिखा गया है, नी रहेगा, नी नौकरानी, यहाँ पर नी। उन्होंने अपने बेटों से क्या प्रॉमिस लिया था? तो जनाजा उठाने का प्रॉमिस लिए ली थी। अम्मो जो है ना वो किस चीज़ का प्रॉमिस ली थी? जनाजा उठाने का, कांधा देने का। जिलानी बानो की शादी डॉक्टर अनवर से कब हुई थी? तो उनकी शादी हुई थी उन्नीस सौ उनसठ में। दर्ज ज़ैल में कौन जिलानी बानो का लिखा हुआ अफसानवी मजमुआ नहीं है, यानी कि कहानी का किताब नहीं है? तो वो है अपनी नगरिया। जिलानी बानो के नाविल हैं, तो ये दोनों हैं ईवान गज़ल और बारिश संग, इसी वजह से ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। जिलानी बानो की बख्शी हुई नाविल्ट है, नाविल्ट भी जो है ना ये दोनों है, नगमे का सफ़र और जुगनू और सितारे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ए एंड बी दोनों। जिलानी बानो को कौन सा अवार्ड मिला था? तो Modi Gali award, Soviet land Nehru award और नकूस अवार्ड, ये तीनों अवार्ड मिले थे। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अट्ठारह नंबर सवाल है कि अम्मो अम्मो यासीन शरीफ पढ़िए, यहाँ पर अम्मो रहेगा, अम्मो यासीन शरीफ पढ़िए और अल्लाह को याद कीजिए, यह बात किसने कही थी? बड़ी बहू ने कही थी। जमशेद अपने बीवी बच्चों के साथ कहाँ रहता था? जमशेद जो है ना अपने बीवी बच्चों के साथ न्यूयॉर्क में रहता था। जिलानी बानो के वालिद का नाम क्या था? तो जिलानी बानो के वालिद का नाम था अल्लामा हैरत बदायूनी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अल्लामा हैरत बदायूनी उर्दू और फारसी के शायर के अलावा और क्या थे? तो वो थे
याद रखिएगा आलिम दीन, आलिम दीन भी थे। अम्मू के शौहर क्या थे? अम्मू के शौहर थे वकील। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत सारे स्टूडेंट इसका गलत आंसर लगा देते हैं। याद रखिएगा अम्मू के शौहर वकील थे। जमशेद न्यूयॉर्क में क्या था? जमशेद न्यूयॉर्क में इंजीनियर था, ठीक है। रशीद इंजीनियर था, कहाँ का इंजीनियर था ये आप लोगों को बताना है। तो ये इंजीनियर था अमेरिका में, ठीक है। खुर्शीद डॉक्टर था, कहाँ का डॉक्टर था, कहाँ पर ये डॉक्टर था? तो 25 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, शिकागो में ये डॉक्टर था। हमीद भारत में क्या था? तो ये एक मिनिस्टर था जो कि दिल्ली में रहकर काम करता था। आगे बढ़ते हैं, 26 नंबर हो गया। 27 नंबर सवाल देखिए, टोबा टेक सिंह की मौत किस जगह हुई, किस जगह पर हुई, ये आप लोगों को बताना है। टोबा टेक सिंह की मौत किस जगह पर हुई? तो उस जगह पर जो ना तो हिंदुस्तान का था ना पाकिस्तान का था, यानी कि option number A is the correct answer, Hindustan और पाकिस्तान के दरमियान की जगह। अगला सवाल 28 नंबर कि पेड़ पर चढ़े पागल ने किस मसले पर तकरीर करना शुरू कर दी? तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मसले पर तकरीर करना शुरू कर दिया था वो पागल। अपने को खुदा कहलाने वाला पागल से टोबा टेक सिंह क्यों नाराज़ हो गया? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, हुक्म ना देने पर। पागल खाने के वह लोग जिनका जहनी तवाज़ुन तो बिल्कुल दुरुस्त था, वह किस परेशानी में गिरफ़्तार थे? तो वो इस परेशानी में गिरफ़्तार थे कि अब वह किस मुल्क में है, क्या वो हिंदुस्तान में है या फिर पाकिस्तान में है। टोबा टेक सिंह अपने मुलाकातियों के आने से क़िब्ल, आने से पहले किस तरह तैयार होता था? आप लोग जानते हैं, वह नहाता और अच्छा लिबास ज़ेबतन करता, यानी कि नहा धोआ कर अच्छे से तैयार हो जाता था और एक नया कपड़ा पहनता था जो पहले बहुत कम ही पहना हो, ठीक है। मंटू के वालिदा यानी कि माँ का नाम आप लोगों को बताना है, माँ का नाम था सरदार बेगम। जिलानी बानो के एक अफसाने का नाम बताइए, चार ऑप्शन है यहाँ पर, सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number A promise. Promise अफसाने के दो किरदार का नाम आप लोगों को बताना है और देखिए डायरेक्ट दिख जा रहा है, चौंतीस का भी ऑप्शन नंबर ए होगा, ख्वाजा बी और हमीद। ख्वाजा बी कौन थी? तो वो एक खादमा थी। ऑप्शन में खादमा भी दे सकता है, नौकरानी भी दे सकता है, याद रखिएगा ख्वाजा बी जो थी वो एक खादमा यानी कि नौकरानी थी। ग्रैंड मॉम ने अपने चारों बेटों के साथ ज़िंदगी एंजॉय करने का प्रॉमिस क्यों नहीं किया, यह बात किसने कही? तो यह बात कही रहती है बीबी ने, ठीक है। अम्मो ने अपने बेटों से, सॉरी बीबी यहाँ पर बेबी, बेबी यहाँ पर बे और बी, बेबी ने, ठीक है। अम्मो ने अपने बेटों से क्या प्रॉमिस लिया था? तो जनाजा को कांधे देने का प्रॉमिस लिया था, ठीक है। अम्मो दुखी क्यों थी? अम्मो दुखी थी बट्टों, बच्चों को अपने बेटे को जाते देख लिया था, इस वजह से जो है ना अम्मो दुखी हो गई कि देखो मेरे बच्चे जो है ना, मेरे ही खुद के बेटे, वो हमें मौत, ज़िंदगी और मौत के बीच जूझते हुए छोड़कर जा रहे हैं। ये देखकर जो है ना अम्मो दुखी हो जाती है। जिलानी बानो के दो अफसानवी मजमुए का नाम लिखिए, यानी कि कहानी की किताब का नाम लिखना है। और इसका जो सही जवाब होगा थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, रात के मुसाफिर और रोज़ का किस्सा। पहला है रात के, रात के मुसाफिर और दूसरा है रोज़ का किस्सा, ठीक है। चालीस नंबर सवाल की कुल हिंद कौमी हाली अवार्ड से किसे नवाजा गया? तो कुल हिंद कौमी हाली अवार्ड से नवाजा गया था जिलानी बानो को। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। तो अब चैप्टर नंबर नाइन का यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है और सबसे पहला सवाल है कि सैयद अजीज़ अहमद किस ओहदे से सुबुकदोश हुए? चैप्टर नंबर नाइन का नाम क्या है? भूले बिसरे गीत, और उसी का मेन कैरेक्टर है सैयद अजीज़ अहमद। तो किस ओहदे से ये सुबुकदोश हुए थे, यानी कि किस पोस्ट से रिटायर हुए थे, ये आप लोगों को बताना है। और खैर आप लोगों को पता होगा ये डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से रिटायर हुए थे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। दूसरा सवाल है कि भूले बिसरे गीत अफसाना के अफसाना निगार कौन है, लिखने वाले कौन है? तो वो है शफ़ी जावेद राइटर। हालांकि मैं आप लोगों को ऑलरेडी चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का भी ट्रिक बता चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि सैयद अजीज़ अहमद को डायरेक्टर के ओहदे से सुबुकदोश हुए, यानी कि रिटायर हुए कितने साल हो चुके थे? तो दस साल हो चुके थे ना। ऑप्शन नंबर थ्री का B is the correct answer. Syed Aziz Ahmad का नवासा टेलीविज़न पर क्या देख रहा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो देख रहा था लो ऑन इंटरनेट, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। अगला सवाल है कि रवि रंजन कौन थे? रवि रंजन जो थे ना वो सैयद अजीज़ अहमद के दोस्त थे। ऑप्शन नंबर ए में ही लिखा है, सही कर दीजिए धीरे से। भूले बिसरे गीत सिन्फ है, बताइए ये क्या है? तो ये एक अफसाना है ना, तो बी लगा दीजिए धीरे से। आगे बढ़ते हैं। सात नंबर सवाल है कि सैयद अजीज़ अहमद का एक पुराना साथी क्या था? तो एक उनका पुराना साथी था सिगरेट और एक था ट्रांजिस्टर। तो अगर ऑप्शन में ट्रांजिस्टर दिया रहे तो ट्रांजिस्टर टिक कर देना है, सिगरेट दिया रहे तो सिगरेट भी टिक कर देना है। ठीक है, भूले बिसरे गीतों का प्रोग्राम कितने बजे ख़त्म हो गया? तो भूले बिसरे गीतों का प्रोग्राम जो है ना वो साढ़े सात बजे ख़त्म हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन कि शफ़ी जावेद के घर का माहौल कैसा था? तो उनके घर का माहौल अदबी था। राइटर के बारे में पूछा है। शफ़ी जावेद की पैदाइश कहाँ हुई? तो शफ़ी जावेद की पैदाइश हुई थी मुजफ्फरपुर में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि शफ़ी जावेद की पैदाइश कब हुई थी? तो चार जनवरी उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी को शफ़ी जावेद की पैदाइश हुई थी। शफ़ी जावेद का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या था? तो उनका रियल नेम था सैयद मोहम्मद शफ़ीउद्दीन। और शफ़ी जावेद किस सब्जेक्ट में एमए किए थे? तो वो एमए किए थे समाजियात में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। शफ़ी जावेद का पहला अफसाना का नाम क्या है? और ये सारे क्वेश्चन हमारे द्वारा टाइप किए गए हैं, हमारे द्वारा तैयार किए गए हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा। अब ये जो भी क्वेश्चन मिल रहे हैं ना हमारे द्वारा जो तैयार किए गए हैं वो क्वेश्चन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि शफ़ी जावेद के पहले अफसाने का नाम क्या है? तो पहले अफसाने का नाम है आर्ट और तंबाकू। आर्ट और तंबाकू कब शाये हुआ? तो ये प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि शफ़ी जावेद अफसाना निगार के अलावा और क्या थे? क्या वो एक नज़्म निगार थे? तो बेशक वो एक नज़्म निगार थे। तो ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा सही जवाब। शफ़ी जावेद कहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर बने थे? तो इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के ये एडमिनिस्ट्रेटर बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दर्ज ज़ैल में कौन शफ़ी जावेद का लिखा हुआ अफसानवी मजमुआ नहीं है, यानी कि कहानी का किताब नहीं है? तो वो है नंगी दोपहर का सिपाही। आर्ट और तंबाकू अफसाना दरभंगा के किस माहनामे में शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित हुआ? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अफक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शफ़ी जावेद गवर्नर बिहार के क्या थे? वो प्रेस सेक्रेटरी थे। शफ़ी जावेद एमए किस यूनिवर्सिटी से किए? पटना यूनिवर्सिटी से किए थे। सैयद अजीज़ अहमद कमरे में जाकर क्या ढूंढने लगे? तो सैयद अजीज़ अहमद जो है ना वो कमरे में जाकर ढूंढने लगे थे ट्रांजिस्टर ना, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर ए ट्रांजिस्टर। यहाँ पर चैप्टर नंबर नाइन का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हुआ। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर टेन का। तो फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक शेयर नहीं किए हैं तो रिमाइंडर के तौर पर ये लगा दिया गया है, लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर टेन का सबसे पहला सवाल है कि अफसाना इब्राहिम सक्का किस अफसानवी मजमुआ से माखूज़ है, यानी कि किस कहानी के किताब से इब्राहिम सिक्का नाम का कहानी लिया गया है। तो ये जो कहानी लिया गया है शिकस्ता भूतों के दरमियान, यानी कि ऑप्शन नंबर सी बहुत ही इंपॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को पढ़ाई थी, याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। अफसाना इब्राहिम सक्का के अफसाना निगार कौन है, यानी कि लिखने वाले कौन है? सलाम बिन रज़ाक हैं। सलाम बिन रज़ाक को किस साल साहित्य अकेडमी इनाम से नवाजा गया था? तो इनको नवाजा गया था 2004 में ही, ठीक है ना। Option number A is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। सलाम बिन रज़ाक को साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड कब मिला? तो साहित्य अकेडमी का अवार्ड मिला था 2004 में, लेकिन तर्जुमा अवार्ड मिला था इनको उन्नीस सौ अंठानवे में। इब्राहिम सक्का की तालीम कहाँ तक हुई थी? चौथे दर्जे तक ना, ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिए। आगे बढ़ते हैं। इब्राहिम सक्का अफसाने में किस गांव का किस्सा बयान किया गया है? तो धोरन गांव का। किन दो ज़ुबानों के अदब से सलाम बिन रज़ाक से अदबी ताल्लुक़ है? सही जवाब हो जाएगा हिंदी और Marathi, option number A. Question number eight कि सलाम बिन रज़ाक मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूलों से कितने बरस तक उस कितने बरस तक उस्ताद की हैसियत से, यानी कि टीचर की हैसियत से मुताल्लिक़ रहे? तो वो लगभग पैंतीस साल तक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पैंतीस साल तक वो एक टीचर की हैसियत से स्कूल में काम करते रहे, मुलाजमत करते रहे। सलाम बिन रज़ाक की पैदाइश कहाँ हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी महाराष्ट्र के पनवेल में। दस नंबर सवाल है कि अब्दुल्ला भैंसा कौन था? बताइए, आप लोग जानते होंगे, सरपंच का लड़का था। देखिए ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है सरपंच का लड़का। सलाम बिन रज़ाक की तालीम कहाँ तक है? सलाम बिन रज़ाक की तालीम पूछा गया है ना, तो डिप्लोमा इन एजुकेशन। सलाम बिन रज़ाक का पहला अफसाना कब शाये हुआ? तो इनका पहला अफसाना प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ में। बम्बई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूलों से वह कब सुबुकदोश हुए, यानी कि कब रिटायर हुए? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में ये रिटायर हुए थे। दर्ज ज़ैल में सलाम बिन रज़ाक अली खां वो अफसाना, देखिए यहाँ पर अली खां का लिखा हुआ, दर्ज ज़ैल में सलाम बिन रज़ाक का लिखा हुआ अफसानवी मजमुआ नहीं है, यानी कि बताना है कि कौन सा अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का किताब सलाम बिन रज़ाक का लिखा हुआ नहीं है। तो C is the correct answer, Maham की खाड़ी, ये सलाम बिन रज़ाक द्वारा नहीं लिखा गया है। किस किसकी किताबों को सलाम बिन रज़ाक ने मराठी से तर्जुमा किया था? तो कृष्ण कोल्हटकर की किताबों को। सलाम बिन रज़ाक का हिंदी अफसानी मजमुआ का नाम क्या है और वह कब शाये हुआ? याद रखिएगा धीनू नाम है और उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी को ये शाये हुआ था। म्यूनिसिपल, म्यूनिसिपल नहीं सॉरी नेशनल है, नेशनल बुक ट्रस्ट ने सलाम बिन रज़ाक का मुतर्जमा किताब उसरी हिंदी कहानियाँ कब शाये किया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ पंचानवे। अट्ठारह नंबर सवाल है कि अब्दुल रब कौन थे? अब्दुल रब जो थे ना वो एक स्कूल के हेडमास्टर थे, यानी कि धोरन गांव के स्कूल के हेडमास्टर थे। कितने साल के बाद सलाम बिन रज़ाक के धोरन गांव के स्कूल में, कितने साल बाद सलाम बिन रज़ाक धोरन गांव के स्कूल में गए? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी पच्चीस साल। पच्चीस साल के बाद की कहानी बताई गई है। इब्राहिम सक्का किससे मोहब्बत करता था? तो बेदार खां देशमुख की बहन से, बहन रहती है। जनाब बदरुद्दीन क्या थे? बदरुद्दीन जो थे वो एक स्कूल के इंचार्ज थे, ठीक है। Next question, question number twenty two, Salam bin Razzaq, Salam bin Razzaq जो है ना पच्चीस साल के बाद धोरन गांव के स्कूल में आए रहते हैं, किसके तौर पर? ये आप लोगों को बताना है किस तौर पर। ऑप्शन ए में डॉक्टर के तौर पर, बी में इंस्पेक्टर के तौर पर, सी में वकील के तौर पर और डी में टीचर के तौर पर। तो सलाम बिन रज़ाक पच्चीस साल के बाद आए रहते हैं इंस्पेक्टर के तौर पर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। और यहाँ पर चैप्टर नंबर टेन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब देखिए यहाँ पर फिर से क्वेश्चन नंबर वन से ऑब्जेक्टिव स्टार्ट हो रहा है। सवाल है कि गुबार खातिर किस ज़माने की तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ बयालीस से तिरालीस के बीच जो है ना गुबार खातिर जो है इस इसी ज़माने की तसनीफ़ है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। अगला सवाल है, दूसरा सवाल कि मौलाना आज़ाद की तफसीर का नाम बताइए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तर्जुमानुल कुरान याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री कि मौलाना आज़ाद की किताब इंडिया वंस फ्रीडम किस ज़ुबान में है, यानी कि किस भाषा में है? सही जवाब ऑप्शन नंबर सी इंग्लिश, ठीक है, यानी कि अंग्रेज़ी। मौलाना आज़ाद किस जुर्म में जेल गए थे? मौलाना आज़ाद जो हैं वो गए थे भारत की आज़ादी के लिए, मतलब वो लड़ रहे थे जिस वजह से वो आप यूँ कह सकते हैं इसी जुर्म में जेल गए थे। चार का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पाँच नंबर सवाल है कि मौलाना आज़ाद ने रिसाला लिसानुल सिद्क कितनी उम्र में जारी किया था, कितने साल के वो थे? तो वो पंद्रह साल के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलाना आज़ाद कब अपने वालिद के साथ कलकत्ता आए? तो सिक्स का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बचपन में ही।
मौलाना आज़ाद की शादी कब हुई? तो इनकी शादी लगभग हो गई थी उन्नीस सौ छः नहीं तो सात में, ठीक है। यही आप लोगों को इसी तरह ऑप्शन में दिया रहेगा अगर क्वेश्चन पूछेगा तो। क्वेश्चन नंबर एट है कि अल हिलाल अखबार मौलाना आज़ाद ने कब निकाला? तो ये अखबार निकाला गया था उन्नीस सौ बारह में। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। आगे बढ़ते हैं, मौलाना आज़ाद कितने महीने कराची में नज़रबंद रहे? तो वो लगभग चौवालीस महीने रहे थे ना, नाइन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलाना आज़ाद हिंदुस्तान के किस शोबे के वज़ीर बनाए गए? तो वज़ीर तालीम बनाए गए थे, यानी कि शिक्षा मंत्री। हम एक मिनट, हम नहीं, खमदार से आप क्या समझते हैं? ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा टेढ़ा, ठीक है। अली सरदार जाफरी की पैदाइश कहाँ हुई? अली सरदार जाफरी की पैदाइश हुई थी बलरामपुर में। तेरह नंबर सवाल है कि अली सरदार जाफरी के अफसानों का मजमुआ मंजिल जो है ये कब शाये हुआ था, यानी कि कब प्रकाशित हुआ था? तो उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में ये प्रकाशित हुआ था। अली सरदार जाफरी ने तरक्की पसंद के उन्वान से किताब कब लिखी? तो ये लिखा गया था उन्नीस सौ तिरपन में। इसका भी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अली सरदार जाफरी को पद्म श्री का अवार्ड कब मिला था? उन्नीस सौ सड़सठ में मिला था। सोलह नंबर सवाल है कि अली सरदार जाफरी की दो नज़मों के नाम बताइए। इन एशिया जाग उठा और नई दुनिया को सलाम, यही है दोनों किताब का नाम। आगे बढ़ते हैं, सत्रह नंबर सवाल है कि अली सरदार जाफरी का ताल्लुक किस तहरीक से रहा? तो उस तहरीक का नाम है तरक्की पसंद अदबी तहरीक। ऑप्शन नंबर ए धीरे से टिक कर दीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, अट्ठारह नंबर सवाल है कि आंखों के दिए कब बुझ जाते हैं? आंखों के दिए तब बुझ जाते हैं जब मौत आती है, यानी कि मौत आने के बाद आंखों के जो दिए हैं वो बुझ जाते हैं, आँखों आंखों से देखने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए। उन्नीस नंबर सवाल है कि शायर ने तड़पते कतरे की क्या खूबियाँ बयान की हैं? हाल और मुस्तकबिल में मसरूफ़, यही है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि तड़पता कतरा जो है ना वो हाल और मुस्तकबिल में यानी कि फ्यूचर में मसरूफ़ है। मौत के बाद शायर किस तरह अमर हो जाएगा? तो मौत के बाद मौत नहीं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, शायर किस हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है? इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मौत का वक्त का इशारा कर रहा है, ठीक है। अली सरदार जाफरी की दो तनकीदी किताबों के नाम आप लोगों को बताने हैं और वो है इकबाल शनासी और पैगम्बरान सुखन, ऑप्शन नंबर ए। तेईस नंबर क्वेश्चन की उरूस से आप क्या समझते हैं? उरूस का मतलब होता है दुल्हन, ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ से जो क्वेश्चन स्टार्ट होगा वो स्टार्ट होगा चैप्टर नंबर इलेवन का, गुबार खातिर से तीन खुतूत चैप्टर का नाम है। और पहला सवाल है कि गुबार खातिर में कितने खतूत हैं? आप लोग जानते हैं चौबीस खतूत हैं, ऑप्शन नंबर सी। धीरे से टिक कीजिए। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि गुबार खातिर मकतूब के मकतूब निगार यानी कि लिखने वाले कौन हैं? तो वो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। भारत छोड़ो तहरीक कब हुई थी, यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? वो होता वो हुआ था उन्नीस सौ बयालीस में।
सदीक मुकर्रम कौन है? तो सदीक मुकर्रम आप जानते हैं वो हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। सदीक मुकर्रम किसको कहते हैं? तो वो अपने जिसको, जिसके लिए ख़त लिखे रहते हैं ना, उनको सदीक मुकर्रम कहते हैं, यानी कि हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी को सदीक मुकर्रम कहते हैं। दर्ज ज़ैल में कौन, दर्ज ज़ैल में से कौन मौलाना आज़ाद का अखबार नहीं है? सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा खलक। गुबार खातिर के खुतूत किस जेल में लिखे गए? तो वो अहमदनगर की जेल में लिखे गए थे ना। सिक्स का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मौलाना आज़ाद की, मौलाना आज़ाद जो है ना कौन सी चाय पीते थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइए। चीन की चाय पिया करते थे। वाइट जैस्मिन को उर्दू में क्या कहते हैं? वाइट जैस्मिन को उर्दू में कहा जाता है गोरी चंबेली। मौलाना आज़ाद किस उम्र में कांग्रेस के सदर हुए? तो मौलाना आज़ाद जो है ना वो पैंतीस साल की उम्र में कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का रियल नेम यानी कि असल नाम बताना है, सही जवाब होगा मोहिउद्दीन अहमद। मौलाना आज़ाद के वालिद का नाम क्या है? तो उनके वालिद का नाम है खैरुद्दीन। ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मौलाना आज़ाद किस मुल्क में पैदा हुए? तो याद रखिएगा वो जो है ना मौलाना अबुल कलाम आज़ाद वो मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए थे, इसी शहर में। मौलाना आज़ाद का तारीख़ी नाम क्या है? तो इनका तारीख़ी नाम है फ़िरोज़ बख्त। ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है ना यहाँ पर फ़िरोज़ बख्त, यही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि अबुल कलाम आज़ाद कब पैदा हुए? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की पैदाइश हुई थी अठारह सौ अट्ठासी में। उन्नीस सौ तीस में महज़ पंद्रह बरस की उम्र में उन्होंने कौन सा रिसाला यानी कि कौन सा पत्रिका प्रकाशित किया? तो उस पत्रिका का नाम याद रखिएगा लिसानुल सिद्क है। लगभग उन्नीस सौ तीन ईस्वी में ये प्रकाशित किए थे। कितने बरस की उम्र में मौलाना आज़ाद बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिए थे? तो पंद्रह बरस की उम्र में। तकरीबन कितने महीने मौलाना आज़ाद कराची में नज़रबंद नज़रबंद रहे, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई ही, चौवालीस महीने। उन्नीस सौ बारह में मौलाना आज़ाद का अखबार अल हिलाल कहाँ से निकाला गया? तो वो कलकत्ता से निकाला गया था। अबुल कलाम आज़ाद की शादी किससे हुई? तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मोहतरमा जुलेखा बेगम से इनकी शादी हुई रहती है। बीस नंबर सवाल है कि किस साल मौलाना आज़ाद कांग्रेस के सदर मुंतखब हुए? तो बीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उन्नीस सौ तेईस में। किस साल मौलाना आज़ाद मिस्र, तुर्की और इराक़ की सफ़र पर रवाना हुए थे? तो ये उन्नीस सौ आठ में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ आठ में सफ़र पर रवाना हुए थे। बाईस नंबर सवाल है कि अल हिलाल के बदले कौन सा रिसाला यानी कि कौन सा पत्रिका प्रकाशित हुआ? अल हिलाल के बदले अल बिलाग प्रकाशित हुआ था। अल हिलाल किस साल बंद हो गया? जब ये बंद हुआ था, मैं आप लोग को बता दूं, ये उन्नीस सौ चौदह में बंद हुआ था। किस साल मौलाना आज़ाद महात्मा गांधी के बुलावे पर कांग्रेस और खिलाफत तहरीक में शरीक हुए?
तो उन्नीस सौ बीस में महात्मा गांधी के बुलावे पर ये कांग्रेस पार्टी ज्वाइन किए थे। कितने सालों तक वो कांग्रेस के सदर बने रहे आप लोग जानते हैं, लगभग छः साल। छः साल जो है ना वो कांग्रेस के सदर बने रहे। हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम कौन है? आप लोगों को पता है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। वज़ीर तालीम मतलब शिक्षा मंत्री। मौलाना आज़ाद की वफ़ात कब हुई? तो इनकी वफ़ात हुई थी, आप यूँ कह सकते हैं सत्ताईस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बाईस फरवरी उन्नीस सौ अंठावन। ठीक है, दर्ज ज़ैल में से कौन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का लिखा हुआ किताब नहीं है? और ये क्वेश्चन का आंसर जो है ना, ऑप्शन आप यूँ कह सकते हैं वो गलत दे दिया गया है, मतलब कि ये चारों ऑप्शन सही है, यानी कि चारों ऑप्शन जो है ना, चारों ऑप्शन में जितने भी किताब दिए गए हैं ये सभी किताब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के लिखे हुए हैं, यानी कि कोई भी ऐसा किताब नहीं है जो कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद द्वारा नहीं लिखा गया है। तो इसका आप लोग स्किप कर दें। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब गुफ्तगू नाम का नज़्म स्टार्ट हो रहा है, यानी कि गुफ्तगू नाम का जो नज़्म है इस चैप्टर का सारा objective question chapter number twelve है ये, जिसका नाम है गुफ्तगू। पहला सवाल है कि तंज कैसा जाम छलकाता है? बहुत हलवा क्वेश्चन है। तंज जो है ना ये जहर का जाम छलकाता है। आप लोग पूरा चैप्टर पढ़े हैं और मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा भी चुकी हूँ और खैर आप लोग जानते भी होंगे, आसानी से आंसर दे सकते हैं। गुफ्तगू नज़्म किस शायर की लिखी हुई है? तो गुफ्तगू नज़्म जो है ना ये अली सरदार जाफरी की लिखी हुई है। तारों भरी रात किस तरह चलती है? तारों भरी रात आप जानते हैं ये हंसती हुई चलती है कि गुनगुनाती हुई कि रोती हुई कि खामोश? तो हंसती हुई, ये बसती हुई लिखा गया है गलती से, हंसती हुई रहेगा, ठीक है, हंसती हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अली सरदार जाफरी की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो इनकी पैदाइश हो गई थी उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर डी। अली सरदार जाफरी की अफसानवी मजमुआ का नाम बताना है, यानी कि कहानी के किताब का नाम बताना है जिसका नाम है मंजिल। गुफ्तगू नज़्म को शायर ने किसके नाम किया है? तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान की दोस्ती के नाम किया है। आगे बढ़ते हैं, सात नंबर सवाल है कि शाम में मुलाकात, शाम में मुलाकात कब तक चलेगी? तो ये जो है ना शाम में मुलाकात, यानी कि शाम में मुलाकात हुई है तो ये सुबह तक चलेगी, शाम से सुबह तक। किसके चटकने की सदा आती है? तो गुंचों के चटकने की सदा आती है, option number C. Question number nine है कि अल्फाज के हाथों में क्या है? अल्फाज के हाथों में है संग दुश्नाम, जैसा कि मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ, हर एक क्वेश्चन डाला गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दस नंबर सवाल है कि किस तोहफ़ा और सौगात की बात इस नज़्म में की जा रही है? तो जिस तोहफ़ा और सौगात की बात इस नज़्म में, यानी कि सॉरी गुफ्तगू नाम की नज़्म में की गई है, वो है दर्द और प्यार की। ठीक है, गुफ्तगू नज़्म की हैयत क्या है? तो ये एक आज़ाद नज़्म है। तर्श अबरूए ख़मदार से आप क्या समझते हैं? तर्श अबरूए ख़मदार का मतलब होता है तीखी नज़रें।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अली सरदार जाफ़री की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी 29 नवंबर 1913। तरक्की पसंद तहरीक की इब्तदाई मेमारों में किन्हें शुमार किया जाता है, शामिल किया जाता है? तो अली सरदार जाफ़री को। दर्ज ज़ैल में कौन अली सरदार जाफ़री का रिसाला यानी कि पत्रिका है, आप लोग जानते हैं, वो है गुफ्तगू। गुफ्तगू नाम का पत्रिका भी है। अली सरदार जाफ़री का ताल्लुक़ किस तहरीक से रहा? तो तरक्की पसंद अदबी तहरीक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार पूछा गया है। दर्ज ज़ैल में से कौन अली सरदार जाफ़री का शेरी मजमुआ नहीं है, यानी कि शेर व शायरी का किताब नहीं है? सत्रह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मंजिल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन अट्ठारह नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में से कौन अली सरदार जाफ़री का तवील नज़्म है? तो अट्ठारह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए एंड बी दोनों, यानी कि एशिया जाग उठा और नई दुनिया को सलाम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट हो रहा है क्योंकि ये चैप्टर नंबर थर्टीन का है। पहला सवाल, मेरा सफ़र नज़्म के शायर कौन है? तो इस नज़्म के शायर अली सरदार जाफ़री ही हैं। मेरा सफ़र नज़्म की हैयत क्या है? ये एक आज़ाद नज़्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री नंबर क्वेश्चन है कि अली सरदार जाफ़री की वफ़ात कब हुई? तो अली सरदार जाफ़री की वफ़ात एक अगस्त दो हज़ार को हुई थी। किस फ़ारसी शायर से मुतासिर होकर मेरा सफ़र नज़्म लिखी गई? तो अल्लामा इकबाल, याद रखिएगा, अल्लामा इकबाल से ही प्रेरित होकर ये मेरा सफ़र नाम का नज़्म जो है ये लिखा गया था। दर्ज ज़ैल में से कौन अली सरदार जाफ़री का लिखा हुआ तनकीदी किताब नहीं है? पाँच का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डी में है तरक्की पसंद अदब। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि अली सरदार जाफ़री को ज्ञानपीठ अवार्ड कब मिला? तो ये अवार्ड मिला था उन्नीस सौ संतानवे में। अली सरदार जाफ़री को पद्मश्री का अवार्ड कब मिला? तो ये अवार्ड मिला था उन्हों उन्हें उन्नीस सौ सड़सठ में मिला था। तो ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो जाएगा। और आठ नंबर सवाल है कि अली सरदार जाफ़री की पैदाइश कहाँ हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी बलरामपुर में। Option number C will be the correct answer. अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर फोर्टीन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। देखिए चैप्टर नंबर फोर्टीन का नाम है खेती, जो कि एक नज़्म है। सबसे पहला सवाल है कि नज़्म खेती के शायर कौन है? तो वो है अमीक हनफी। अमीक हनफी राइटर हैं, लेखक हैं। खेती की हैयत क्या है, मतलब खेती नाम का ये जो नज़्म है ये कैसा नज़्म है? तो ये एक आज़ाद नज़्म है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तीसरा सवाल है कि और बढ़ने के मौक़े भी हमें देता है वक्त, या मिसरा किस नज़्म का है? तो ये जो मिसरा है आप लोग जानते हैं खेती नाम की नज़्म का है। सब्ज़ को ज़र्रे बनाने की इजाज़त हमें कौन मरम्मत करता है? तो वक्त हमें मरम्मत करता है। नज़्म आप यूँ कह सकते हैं वक्त मरम्मत करता है। नज़्म खेती का मरकज़ी किरदार कौन है, यानी कि मेन कैरेक्टर कौन है? तो वो है वक्त। अमीक हनफी का रियल नेम आप लोगों को बताना है, रियल नेम है अब्दुल अजीज़ हनफी। अगला सवाल है कि अमीक हनफी की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ अट्ठाईस को। अमीक हनफी कहाँ पैदा हुए? तो ये जिस जगह पर पैदा हुए थे उस जगह का नाम था, याद रखिएगा, मियो छावनी। Option number B will be the correct answer. Question number nine on the screen है कि अमीक हनफी किस मज़ामीन से एम ए किए?
तो तारीख और सियासत। अमीक हनफी मध्य प्रदेश के किस ज़िला में पैदा हुए, ज़िला का नाम आपको बताना है, तो वो इंदौर ज़िला, तंदूर देखिए लिखा गया, इंदौर रहेगा, इंदौर ज़िला, ठीक है। अमीक हनफी का पहला मजमुआ कौन है? पहला मजमुआ यानी कि पहला किताब का नाम बताना है और उसका नाम है संग पैराहन, ठीक है। अमीक हनफी के उस्ताद का नाम आपको बताना है, उस्ताद का नाम है रजब अली खां। तेरह नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में से कौन अमीक हनफी का नज़्म नहीं है? तो वो है शोले के शनाख्त, ऑप्शन नंबर ए, ये अमीक हनफी का नज़्म नहीं है। दर्ज ज़ैल में से कौन अमीक हनफी की तनकीदी किताब है? तनकीदी किताब का नाम बताना है और उसका नाम है शोले के शनाख्त और शेर चीज़ देगा रस्ते, यानी कि option number C will be the correct answer, A and B दोनों, ठीक है। अमीक हनफी ऑल इंडिया रेडियो में किस ओहदे से, किस पोस्ट से रिटायर हुए थे? तो ये आप यूँ कह सकते हैं स्टेशन डायरेक्टर के पोस्ट से रिटायर हुए थे, ए हो जाएगा सही जवाब। अमीक हनफी का इंतकाल कहाँ हुआ? इनका इंतकाल हो गया था दिल्ली में, ऑप्शन नंबर सी। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि अमीक हनफी की वफ़ात कब हुई? तो इनका वफ़ात हो गया था, आप यूँ कह सकते हैं उन्नीस सौ अट्ठासी में, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन है कि झूमने देता है सूरज की किरण की हमदमी में मिसरा किस नज़्म से लिया गया है? और विजुअली बात है ये खेती नाम की नज़्म से लिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट, यहाँ तक तो हो गया चैप्टर नंबर फोर्टीन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट। फटाफट वीडियो को अभी तक लाइक शेयर नहीं किए हैं तो रिमाइंडर के तौर में बीच बीच में लगा दिया गया है, आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर ले। इस ये जो है ना याद दिलाने के लिए है, तो आप लोग फटाफट अभी तक वीडियो को लाइक शेयर नहीं किए हैं तो याद करके लाइक शेयर ज़रूर कर दें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर स्टार्ट हो रहा है फिर से वन से, क्योंकि ये चैप्टर नंबर फिफ्टीन का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जिसका नाम है बरक़ कलीसा, जो कि एक नज़्म है। पहला सवाल है इस चैप्टर का कि बरक़ कलीसा की हैयत क्या है, यानी कि ये जो नज़्म है किस तरह का नज़्म है, तो ये भी एक आज़ाद नज़्म है कि पाबंद नज़्म है कि ज़रीफ़ नज़्म है कि तनकीदी नज़्म है। तो यहाँ पर मैं बता देना चाहती हूँ कि बरक़ कलीसा ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है, ठीक है, यानी कि इस इस नज़्म की हैयत क्या है, ज़रीफ़, ठीक है, ज़रीफ़ाना नज़्म बरक़ कलीसा के खालिक कौन है, यानी कि लिखने वाले, तो वो है अकबर इलाहाबादी। अकबर इलाहाबादी किस पर्चे के नौरत्नों में शुमार किए जाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इसका सही जवाब अवध पंच होगा। किस किस पर्चे के नौरत्नों में शुमार किए जाते हैं, तो अवध पंच के नौरत्नों में शुमार किए जाते हैं। शायर को मिस कहाँ मिलती है, तो कलीसा यानी कि चर्च में मिलती है। अकबर इलाहाबादी का पूरा नाम क्या है, इनका पूरा नाम है अली अकबर, ठीक है, अकबर अली नहीं अली अकबर। पाँच का option number D, sorry sorry यहाँ पर डी नहीं होगा, अली अकबर ऑप्शन डी भी नहीं होगा, अली अकबर भी नहीं होगा, ऑप्शन सी भी नहीं होगा और ऑप्शन बी भी नहीं होगा, ये तीनों में से कोई नहीं होगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अकबर हुसैन, पाँच का option number A. Question number six है कि अकबर इलाहाबादी की पैदाइश कहाँ हुई, तो इनकी पैदाइश हुई थी बाढ़ नाम के ज़िला में, ठीक है, अकबर इलाहाबादी कब पैदा हुए? सात नंबर सवाल है और इसका सही जवाब एक अक्टूबर अठारह सौ पैंतालीस। अकबर के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या है? बहुत ही आसान सवाल, नाम है तफ़ज़्ज़ुल हुसैन। अठारह सौ छप्पन में कितने बरस की उम्र उम्र में अकबर इलाहाबादी के वालिदीन का इंतकाल हो गया, इनकी माता पिता का इंतकाल हो गया? तो ये ग्यारह बरस की उम्र में। ठीक है, दस नंबर क्वेश्चन है कि हमले सरहद पर किया करते हैं गाजी बनकर, यह बात शायर ने किसके बारे में कही है? तो यह बात शायर ने मुसलमानों के बारे में कही है। दौलत व इज़्ज़त व ईमा किसके कदमों पर शायर निसार कर देना चाहता है? मिस के कदमों पर निसार कर देना चाहता है। दिसंबर उन्नीस सौ तीन में अकबर इलाहाबादी किस ओहदे से रिटायर हुए थे? तो वो मुनसफ़ी के ओहदे से रिटायर हुए थे। अकबर इलाहाबादी को कब खान बहादुर का खिताब से नवाजा गया? तो तेरह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ अंठानवे। अकबर इलाहाबादी के लड़के का नाम क्या था? तो उनके बेटे का नाम था Hashim, option number B. Question number fourteen का option number B. Fifteen number question है कि अकबर इलाहाबादी की बीवी का इंतकाल कब हुआ? तो इनके बीवी का इंतकाल हो गया था एक अक्टूबर उन्नीस सौ दस को। उन्नीस सौ तेरह में कितने बरस की उम्र में अकबर इलाहाबादी के लड़के का इंतकाल हो गया? तो इनके लड़के का इंतकाल हो गया था उन्हें आप यूँ कह सकते हैं उम्र में न पूछा गया कितने बरस की उम्र में, तो तेरह बरस की उम्र में। सोलह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखिए इनके माता पिता का तो बचपन में इंतकाल हो गया था, फिर आगे चलकर इनकी बीवी का भी इंतकाल हो गया, इनके बेटे का भी इंतकाल हो गया और आखिरकार ये सदमा खुद ये बर्दाश्त नहीं कर पाए और आखिर में इनका भी इंतकाल हो गया। अकबर इलाहाबादी का इंतकाल कब हो गया था? याद रखिएगा एक अक्टूबर उन्नीस सौ दस। ठीक है, सत्रह का ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है। अकबर इलाहाबादी का इंतकाल एक अक्टूबर उन्नीस सौ दस को हुआ था, उनकी बीवी का तो एक मिनट रुक जाए, यहाँ पर ऑप्शन में थोड़ी बहुत गड़बड़ी है। फिलहाल आप लोग बताएं पंद्रह का सही जवाब क्या होगा। अकबर इलाहाबादी की बीवी का इंतकाल कब हुआ था? आप एक बार आप यूँ कह सकते हैं इन दोनों क्वेश्चन में कंफ्यूजन है, एक बार आप लोग देख लीजिएगा। और वैसे मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ तो उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा जहाँ पर मैं आप लोग को रियल बता दी हूँ कि अकबर इलाहाबादी का इंतकाल कब हुआ था। यहाँ पर थोड़ा ऑप्शन में जो है ना गलत टाइपिंग हो गई है, बट कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ, उस वीडियो को देखकर रियल डेट पता कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, बस यहीं पर एक गड़बड़ी है। अट्ठारह नंबर सवाल है कि अकबर इलाहाबादी का बचपन ज़्यादातर कहाँ बीता था? तो उनका बचपन ज़्यादातर दाऊद नगर और सौरा में ही बीता था, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, यानी कि ए एंड बी दोनों। शायर ने इस नज़्म में गुलशन फितरत की बहार किसे कहा है?
तो मिस को कहा है। उन्नीस का ए। बीस नंबर सवाल है कि अकबर इलाहाबादी के दादा का नाम क्या था? तो उनके दादा का नाम था सैयद फ़ज़ल मोहम्मद। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर सोलह का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसका नाम है मुतशायर, जो कि ये भी एक क्या है, एक नज़्म है। तो पहला ही सवाल है कि मुतशायर नज़्म की हैयत क्या है, आपको पता होना चाहिए। ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। दूसरा सवाल है कि मुतशायर का यार कौन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, या तो पूछेगा मुतशायर का यार कौन है, नहीं तो गमख्वार कौन है। ठीक है, तो मुतशायर का यार है तज़मीन लिखने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुतशायर जो है इसके शायर कौन है, यानी कि नज़्म इस जो मुतशायर है इसके राइटर कौन है, शायर लिखने वाले कौन है। थ्री का ऑप्शन नंबर डी ज़फ़र कमाली ही है। मुतशायर किन लोगों से दुगना कमाता है? तो मुतशायर जो है ना अफसर लोगों से और तजारत करने वालों से, दोनों लोगों से दुगना कमाता है, इसी वजह से ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, ए एंड बी दोनों। ठीक है, मुतशायर के लफ्ज़ी मानी क्या है? मुतशायर का लफ्ज़ी मानी होता है बनावटी शायर। ठीक है, मुतशायर भूले मुतशायर भले शेर नहीं कहता हो लेकिन वह किस बात पर मुतमईन है? तो आप यूँ कह सकते हैं कि वो अपने शोहरत के दम पर मुतमईन है। किस काम से मुतशायर कभी भी नहीं थकता है? जी हजूरी से नहीं थकता है। सात का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। मुतशायर की नज़र में गमख्वार कौन है? देखिए याद रखिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। मुतशायर की नज़र में गमख्वार है पैरोडिया देने वाला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन, निराला असर मुतशायर की किस चीज़ में है? तो निराला असर जो है ना मुतशायर की बटर में है, यानी कि मक्खन बहुत ही अच्छे तरीके से लगाता है मुतशायर। मुतशायर धनबाद और झरिया किस बुनियाद पर जाता है? तो वो चापलूसी की बुनियाद पर धनबाद और झरिया या फिर दूसरे देशों में जाता रहता है। मुतशायर का सरदार कौन है? तो मुतशायर का सरदार है दीवान देने वाला। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। या तो गमख्वार पूछेगा, नहीं तो यार पूछेगा, नहीं तो सरदार पूछेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मुतशायर का बस चले तो वह कौन सा काम कर लेना चाहता है? तो वही की पूंजी उड़ा लेना चाहता है, दीवान अकबर पे कब्जा जमा देना चाहता है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। दर्ज ज़ैल में से कौन नज़्म ज़फ़र कमाली की लिखी हुई है? तो आप जानते हैं सही जवाब ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है मुतशायर। आगे बढ़ते हैं, एक मिनट रुक जाएं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जी हाँ, मुतशायर नज़्म में किसकी जनाजा निकालने की बात करता है? तो मुतशायर जो है ना नज़्म में उर्दू की जनाजा, चौदह का ऑप्शन नंबर सी, उर्दू की जनाजा निकालने की बात कहता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि गलत फहमियों का अजब रंग अजब रंग घोला ममूले ने बदला है शाही का चोला, मिसरा किस नज़्म से लिया गया है? तो ये नज़्म मुतशायर से लिया गया है। गैरत को ज़बह करना मुहावरे का मतलब होता है नहायत बेशरम होना। मुतशायर हमेशा किसको लूटता है? तो हमेशा अब अफसर तो होगा नहीं, ऑप्शन सेवनटीन का ए नहीं होगा, बी भी नहीं होगा, सी होगा। उर्दू को हमेशा जो है ना मुतशायर लूटता रहता है, क्योंकि उर्दू तो इसको आती नहीं है, शेर व शायरी करने आती नहीं है, तो उर्दू के नाम पर ये लूटता रहता है। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि कि दुहाई देना का मानी क्या होता है? तो किसी का नाम लेकर फरियाद करना, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब। चले बस तो वाही की पूंजी उड़ालू, दीवान अकबर पे कब्जा जमालू, मिसरा किस नज़्म से लिया गया है? ऑब्वियसली बात है, बी हो जाएगा मुतशायर। सुखनवर का लफ्ज़ी मानी क्या होता है? सुखनवर का लफ्ज़ी मानी होता है शायर। ठीक है, ये चैप्टर नंबर सिक्सटीन कंप्लीट। अब सेवनटीन का सबसे पहला सवाल देखिए, सत्रह नंबर चैप्टर का नाम है हम नहीं जानते। पहला सवाल है कि शामिल निसाब नज़्म हम नहीं जानते का तर्जुमा किस ज़ुबान से किया गया है? तो इस नज़्म का तर्जुमा जो है ना इतालवी ज़ुबान से किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नज़्म हम नहीं जानते इसकी हैयत क्या है, किस तरह का नज़्म है? ये एक आज़ाद नज़्म है। यूजीनो मोंताले किस सदी के शायर हैं? इम्पॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये उन्नीसवीं नहीं बीसवीं सदी के शायर हैं, याद रखिएगा। यूजीनो मोंताले की पैदाइश कहाँ हुई? यूजीनो मोंताले की पैदाइश हुई थी जिनेवा में। नज़्म हम नहीं जानते का उर्दू तर्जुमा किसने किया? तो ज़ाहिदा ज़ैदी ने किया था। ठीक है, नज़्म हम नहीं जानते कि शायर कौन है, यानी कि लिखने वाले कौन हैं? लिखने वाले हैं यूजीनो मोंताले, लेकिन तर्जुमा जो जिसने किया था वो है ज़ाहिदा ज़ैदी। यूजीनो मोंताले का पहला शेरी मजमुआ कब शाये हुआ, यानी कि पहला कहानी का किताब कब प्रकाशित हुआ? तो उन्नीस सौ पंद्रह में प्रकाशित हुआ था। उनका पहला शेरी मजमुआ कितने साल की उम्र में प्रकाशित हुआ? तो उन्नीस साल की उम्र में। यूजीनो मोंताले कब पैदा हुए? तो पैदा हुए थे अठारह सौ छियानवे में। ठीक है, दसवां सवाल है कि इस नज़्म में किसके आहंग और खामोश सरगम को शायर अपने साथ ले जाना चाहता है? तो वो है उम्मीद। उम्मीद को जो है ना शायर अपने साथ ले जाना चाहता है। यूजीनो मोंताले अपनी ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा कहाँ गुजारे? तो ज़्यादातर हिस्सा फ्लोरेंस में ये गुजारे थे। जिनसे तराशा गया किस्सा ज़िंदगी का बदन, मिसरा किस नज़्म से लिया गया है, किस नज़्म से माखूज़ है? इसका सही जवाब सी हो जाएगा, हम नहीं जानते। यूजीनो मोंताले को नोबेल इनाम से कब नवाजा गया? तो उन्नीस सौ पचहत्तर में नवाजा गया था इनको नोबेल इनाम से। ज़ाहिदा ज़ैदी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबा अंग्रेज़ी के किस ओहदे से सुबुकदोश हुई, किस पोस्ट से रिटायर हुई थी, ये सवाल पूछा गया है। सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, प्रोफेसर के पोस्ट से रिटायर हुई थी, रिटायर प्रोफेसर के पोस्ट से। जी हाँ। दर्ज में से कौन ज़ाहिदा ज़ैदी का शेरी मजमुआ नहीं है, यानी कि शायरी का किताब नहीं है? पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दूसरा कमरा। ठीक है, सोलह नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में कौन ज़ाहिदा ज़ैदी के ड्रामों का मजमुआ है, यानी कि ड्रामा का किताब है?
वो है दूसरा किनारा, दूसरा किनारा सॉरी दूसरा कमरा। ज़ाहिदा ज़ैदी किसी यूनिवर्सिटी के शोबा अंग्रेज़ी के प्रोफेसर के ओहदे से सबकदोश हुए, यानी कि रिटायर हुए। तो जिस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर के पोस्ट से रिटायर हुए थे ना, उसी यूनिवर्सिटी का नाम था अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि ज़ाहिदा ज़ैदी किस असनाफ में कुदरत रखती हैं? तो ये ज़्यादातर शायरी में भी, तनकीद में भी और ड्रामा में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सभी में ये कुदरत रखती हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि तरसील के मानी क्या है? तरसील का मतलब होता है भेजना। तनफ़्फ़ुस के मानी क्या है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। इसका मानी होता है सांस लेना।
अब देखिए यहाँ से जो क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है वो गालिब की गज़ल से है, यानी कि मिर्ज़ा गालिब के बारे में क्वेश्चन होगा और उनकी जो गज़ल दी गई है उनसे क्वेश्चन होगा। तो देखिए सबसे पहला सवाल है कि चमन में किसके जाने से दबिस्तान खुल गया? तो मिर्ज़ा गालिब के जाने से क्या हो गया, दबिस्तान खुल गया, यानी कि स्कूल कॉलेज खुल गया। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल देखिए, दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, यह बात शायर ने किससे कही है? तो बादशाह से कही है या फिर महबूबा से कही है। यहीं पर स्टूडेंट जो है ना अटक जाते हैं, आखिर क्या होगा सही जवाब? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, महबूबा से। ठीक है, तीसरा सवाल देखिए, मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम क्या है? मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम है असदुल्लाह बेग खां। देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रहा है ना असदुल्लाह बेग खां, धीरे से टिक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है कि शायर को कौन मिटाना चाहता है? तो शायर को जो है ना दुनिया यानी कि ज़माना मिटाना चाहती है। मिर्ज़ा गालिब को कौन लोग नहीं जानते हैं? तो अजीज़ लोग नहीं जानते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश कब हुई? मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश सत्रह सौ संतानवे में हुई थी। मिर्ज़ा गालिब किस शहर में पैदा हुए? तो ये आगरा में पैदा हुए थे, आगरा में सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में। ठीक है, गालिब ने वजीफ़ा ख्वार किसको कहा है? तो अपने आप को कहा है। आठ का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि मिर्ज़ा गालिब के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या है? तो मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग खां, आप जानते हैं। नाइन का ऑप्शन नंबर बी। मुवहिद किसे कहते हैं? तो खुदा को एक मानने वाले को हम लोग मुवहिद कहते हैं। दस का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। रंज से खोगर होने से क्या मुराद है? तो रंज का आदि होना। ग्यारह का ऑप्शन नंबर बी। याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम में क्या निस्बत है? तो याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम में आप जानते हैं बाप और बेटे का रिश्ता है। देखिए बेटे और बाप मत लगा दीजिएगा, बाप और बेटे। याकूब अलैहिस्सलाम पिताजी हैं यानी कि वालिद हैं और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बेटे हैं उनके। मिर्ज़ा गालिब के चचा का नाम क्या है? तो मिर्ज़ा
याद रखिएगा नसरुल्लाह बेग, ठीक है। मिर्ज़ा गालिब के चचा का नाम option number C Nasrullah Baig Khan. Mirza Ghalib के वालिदा यानी कि माँ का नाम क्या है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इज़्ज़तुन्निसा बेगम। गालिब की शादी कितने साल की उम्र में हो गई थी? तो पंद्रह का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी तेरह साल की उम्र में ही हो गई थी। मिर्ज़ा गालिब की शादी किससे हुई? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए उमराव बेगम से हुई थी। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि शायर के रोते रहने से क्या होगा? तो आप जानते हैं शायर के रोते रहने से बस्तियां वीरान हो जाएंगी यानी कि खाली हो जाएंगी। मिर्ज़ा गालिब का पहले पहले स्टार्टिंग में तखल्लुस क्या था? तो असद था, बाद में इनका तखल्लुस चेंज हो गया और गालिब लगाना स्टार्ट कर दिए। गालिब का इंतकाल कब हुआ ये पूछा गया है, तो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में इनका इंतकाल हो गया था। मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या है? तो गालिब है। स्टार्टिंग में पहले पहल असद था, बाद में बदल गया। दर्ज ज़ैल में कौन गालिब की फ़ारसी तसनीफ़ नहीं है? तो वो होगा ऑप्शन नंबर सी ऊद हिंदी। ख़ुतूत गालिब के एक मजमुआ का नाम बताइए, यानी कि गालिब के ख़ुतूत के एक किताब का नाम बताना है और उसका नाम है ऊद हिंदी। या तो ऑप्शन में ऊद हिंदी दिया रहेगा, नहीं तो उर्दू मुअल्ला दिया रहेगा, दोनों में से कोई भी दिया रहे, दोनों में से कोई एक देगा, उसको धीरे से टिक कर दीजिएगा। शादी के चंद बरसों बाद मिर्ज़ा गालिब कहाँ चले गए थे? तो शादी के कुछ सालों के बाद मिर्ज़ा गालिब जो है ना दिल्ली चले गए थे। दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, मिसरा किस गज़ल से लिया गया है? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी असदुल्ला खां गालिब। उर्दू मुअल्ला किसका मजमुआ है? आप जानते हैं मिर्ज़ा गालिब का है, ठीक है। हर्फ़ मुकर्रर का मानी क्या होता है? हर्फ़ मुकर्रर का मतलब होता है दो बार लिखा हुआ हर्फ। Next question, question number twenty seven की नुमाया होना का मानी क्या है? नुमाया होना का मतलब होता है ज़ाहिर होना। जुए खूं आँखों से बहने दो के है शाम फ़िराक, ये किसकी गज़ल है? मिर्ज़ा गालिब की है। अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए असदुल्ला खां गालिब लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट के बाद ट्वेंटी नाइन है कि ख़ानदानी पेंशन के सिलसिले में गालिब कहाँ का सफ़र किए थे? इनको कहाँ का सफ़र करना पड़ा? तो इनको सफ़र करना पड़ा था कलकत्ता की। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, तीस नंबर सवाल है कि मिर्ज़ा गालिब के नाना का नाम क्या था? तो मिर्ज़ा गालिब के नाना का नाम था, याद रखना है, मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन खां, ठीक है ना। यहाँ तक तो हो गया चैप्टर नंबर, आप यूँ कह सकते हैं एटीन और नाइनटीन, ये दोनों चैप्टर मिर्ज़ा गालिब के द्वारा लिखी गई गज़ल थी। अब जो क्वेश्चन स्टार्ट होगा वो चैप्टर नंबर ट्वेंटी से स्टार्ट होगा, यानी कि बीस नंबर, बीस और इक्कीस जो है ना उसमें यगाना चंगेज़ी की गज़ल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल है कि यगाना का असली नाम क्या है, यानी कि रियल नेम आपको बताना है। आप जानते हैं मिर्ज़ा वाजिद हुसैन यास यगाना चंगेज़ी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। यगाना के मानी क्या होता है? यगाना का मतलब होता है अजूबा। यगाना की वफ़ात कब हुई? यगाना चंगेज़ी की वफ़ात हो गई थी लखनऊ में, ठीक है। कब हुई, सॉरी कहाँ हुई पूछा गया है, तो लखनऊ में हुई थी।
यगाना चंगेज़ी की पैदाइश कब हुई, क्वेश्चन पूछा गया है और सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी अट्ठारह सौ चौरासी को इनकी पैदाइश हुई थी। यगाना चंगेज़ी का पहले पहल तखल्लुस क्या था? तो स्टार्टिंग में ये जो तखल्लुस रखते थे ना, वो इनका तखल्लुस था यास, लेकिन बाद में यगाना बदल कर कर दिया, यानी कि यगाना लगाना स्टार्ट कर दिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि पहाड़ काटने वाला की इस्तिलाह किसके लिए इस्तेमाल की जाती है? तो पहाड़ काटने वाले की इस्तिलाह फरहाद के लिए इस्तेमाल की जाती है। अदब ने दिल के तकाजे उठाए हैं क्या क्या मिसरा किसकी गज़ल से लिया गया है? तो ऑब्वियसली बात है यगाना चंगेज़ी की गज़ल से लिया गया है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। क्वेश्चन नंबर एट है कि यगाना चंगेज़ी जो है ना, वो अंग्रेज़ी, यगाना चंगेज़ी कहाँ पैदा हुए, किस जगह पर पैदा हुए, ये आप लोगों को बताना है। तो मुगलपुरा में पैदा हुए थे। यगाना चंगेज़ी के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही जवाब हो जाएगा option number B Mirza Ghulam Hussain. दस नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में कौन यगाना चंगेज़ी की किताब नहीं है? इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी पंच आहंग। यगाना चंगेज़ी अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा कहाँ गुजारे? तो ये गुजारे थे ज़्यादातर लखनऊ में, ठीक है। लाहौर क़याम के दौरान यगाना चंगेज़ी की मुलाकात किससे हुई थी? तो मुलाकात हुई थी अल्लामा इकबाल से। यगाना चंगेज़ी इंट्रेंस कब पास किए थे? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ तीन में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि यगाना चंगेज़ी की बेगम कब पाकिस्तान चली गई? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ चौवन में। यगाना चंगेज़ी कहाँ नौकरी किए थे? तो इन्होंने नौकरी किया था अवध अखबार में, रेलवे में क्लर्क के तौर पर, इस्लामिया स्कूल में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सभी। यगाना चंगेज़ी कब रिटायर हुए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बयालीस। और यगाना का इंतकाल कब हुआ? तो हुआ था उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि चाचा यगाना चंगेज़ी की इब्तदाई तालीम कहाँ से कहाँ हासिल हुई? ऑप्शन ए में है चचा से, बी में है घर पर, और सी में है आप यूँ कह सकते हैं मोहम्मद सईद हसरत के मदरसे से। तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी ही हो जाएगा, मोहम्मद सईद हसरत के मदरसे से यगाना चंगेज़ी इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा लिए थे। यगाना चंगेज़ी की शादी किससे हुई? तो यगाना चंगेज़ी की शादी हुई थी कनीज़ हुसैन से। ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा सही जवाब। बीस नंबर सवाल है कि यगाना चंगेज़ी की शादी कनीज़ हुसैन से कब हुई? तो उन्नीस सौ तेरह में हुई थी। यहाँ पर इक्कीस, बीस और इक्कीस दोनों को मिलाकर चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब बाईस और तेईस हम लोग कंप्लीट करेंगे। देखिए लिखा हुआ है खलीलुर रहमान आज़मी की गज़ल, और सबसे पहला सवाल है कि खलीलुर रहमान आज़मी कहाँ पैदा हुए? तो खलीलुर रहमान आज़मी पैदा हुए थे आज़मगढ़ में, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि किताब उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक किसकी लिखी हुई है? सही जवाब होगा खलीलुर रहमान आज़मी की। ठीक है ना, खलीलुर रहमान आज़मी की किताब लिखी हुई है उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक। तीसरा सवाल है कि खलीलुर रहमान आज़मी का ताल्लुक उर्दू अदब की किस तहरीक से रहा? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, तरक्की पसंद अदबी तहरीक से रहा था। खलीलुर रहमान आज़मी का पेशा क्या था? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही जवाब होगा चार का ऑप्शन नंबर सी, तदरीस का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि खलीलुर रहमान आज़मी का ताल्लुक किस तालीमी इदारे से था? तो पाँच का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पटना यूनिवर्सिटी। सॉरी, पाँच का ऑप्शन नंबर बी, बी में ये है ना अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। खलीलुर रहमान आज़मी का ताल्लुक जो था वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से था। Option number B is the correct answer. Khalilur Rahman Azmi की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। ठीक है, खलीलुर रहमान आज़मी की इब्तदाई तालीम कहाँ हुई? इब्तदाई तालीम हुई थी इनकी आज़मगढ़ में ही। दर्ज में कौन खलीलुर रहमान आज़मी का शेरी मजमुआ नहीं है, यानी कि शेर व शायरी का किताब नहीं है? सही जवाब होगा आठ का डी, सहरुल बयान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दर्ज में कौन खलीलुर रहमान आज़मी की तनकीदी मज़ामीन का मजमुआ नहीं है? तो आसमा ए आसमा ये नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Next question on the screen है कि सहरुल बयान किसकी मसनवी है? आप जानते हैं ये खलीलुर रहमान आज़मी की मसनवी है। ठीक है, और यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया था? दरअसल में खलीलुर रहमान आज़मी का मजमुआ शेर व शायरी का मजमुआ नहीं है, क्योंकि ये मसनवी है। जी हाँ, ठीक है ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि उनका तहकीकी मकाला उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक मंज़र आम पर कब आया? ठीक है, तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ बहत्तर में इसको शाये किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शोबा उर्दू में अलीगढ़, शोबा उर्दू अलीगढ़ में खलीलुर रहमान आज़मी का तकर्रुर हुआ किसके तौर पर? तो जी हाँ, लेक्चरर के तौर पर। Option number A is the correct answer. Khalilur Rahman Azmi का इंतकाल कब हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में। खलीलुर रहमान आज़मी की वफ़ात कितने साल की उम्र में हुई? तो इनकी वफ़ात लगभग आप यूँ कह सकते हैं इक्यावन साल की उम्र में। खलीलुर रहमान आज़मी शायर के अलावा और क्या थे? तो ये शायर के अलावा नक्काद भी थे। आसमां ए आसमां कब शाये हुआ? तो इसको प्रकाशित किया गया था 2000 में, सन 2000 में। सत्रह नंबर सवाल है कि मुकदमा कलाम आतिश किताबी शक्ल में कब मंज़र आम पर आया था?
ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ उनसठ में। तिश्नगी के मानी क्या है? तिश्नगी का मतलब होता है, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई हूँ, प्यास। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि इस पर भी दुश्मनों का कहीं साया पड़ गया, मिसरा किसकी गज़ल से लिया गया है? ये भी इम्पॉर्टेंट है। ये जो मिसरा लिया गया है ये आप जानते हैं खलीलुर रहमान आज़मी की गज़ल से लिया गया है। बीस नंबर सवाल है कि खलीलुर रहमान आज़मी के हम अस्र का नाम बताइए। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, यानी कि ए एंड बी दोनों, नासिर काज़मी और इब्न इंसा, ये दोनों जन जो है ना ये खलीलुर रहमान आज़मी के हम अस्र हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है कि यगाना चंगेज़ी का असल नाम क्या है। यगाना चंगेज़ी का रियल नेम बताना है। मिर्ज़ा वाजिद हुसैन या यगाना चंगेज़ी, जैसा कि मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बता दी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। खलीलुर रहमान आज़मी किस यूनिवर्सिटी के उस्ताद थे? तो आप लोग जानते हैं सही जवाब क्या होगा, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। गालिब उर्दू के साथ साथ किस ज़ुबान में शायरी करते थे? तो फ़ारसी में शायरी किया करते थे और ख़ास तौर से ज़्यादातर इन्होंने फ़ारसी में ही शेर व शायरी की है, बहुत कम उर्दू में शायरी किए थे, लेकिन मशहूर उर्दू शायरी से हुए। खलीलुर रहमान आज़मी किस अदबी तहरीक से वाबस्ता थे? तो तरक्की पसंद अदबी तहरीक। गालिब का असल नाम क्या था? तो असदुल्ला खां गालिब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस शायर का ताल्लुक़ फ़िल्मी दुनिया से रहा है? तो Sahir Ludhianvi option number A में दिख रहा है। गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसको कहते हैं हम लोग मक्ता, ऑप्शन नंबर बी। यगाना चंगेज़ी की वफ़ात कहाँ हुई? तो इनकी वफ़ात हो गई थी लखनऊ में। ज़िंदगी ए ज़िंदगी किसका शेरी मजमुआ है? तो ज़िंदगी ए ज़िंदगी खलीलुर रहमान आज़मी का शेरी मजमुआ है। हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा, यह किसकी गज़ल का मिसरा है? तो ये खलीलुर रहमान आज़मी की गज़ल का मिसरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उर्दू के सबसे मशहूर शायर गज़ल गो शायर कौन है? तो वो है मीर तकी मीर। गज़ल का पहला शेर क्या कहलाता है? तो वो मतला कहलाता है। ज़ेल में कौन शायर अवध पंच के नौ रत्नों में शुमार शुमार किए जाते हैं या फिर शामिल थे? तो वो है अकबर इलाहाबादी। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल शेर के शायर कौन है? ये दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी के पत्थर नहीं हूँ मैं, इसके शायर कौन है? तो मिर्ज़ा गालिब हैं। किस शायर को बादशाह गज़ल कहते हैं? तो मीर तकी मीर को बादशाह गज़ल कहा जाता है। मिर्ज़ा नौशा के नाम से किन से कौन से शायर मारूफ़ है, यानी कि किनको मिर्ज़ा नौशा भी कहा जाता है? तो वो है मिर्ज़ा गालिब। गालिब कब पैदा हुए? तो सत्रह सौ संतानवे में ये पैदा हुए थे। मिर्ज़ा गालिब कहाँ पैदा हुए? तो ये आगरा में पैदा हुए थे। जेल में कौन सूफ़ी शायर की हैसियत से मशहूर है? तो ख्वाजा मीर दर्द जो है ना ये एक सूफ़ी शायर थे और मशहूर भी हुए। मिर्ज़ा गालिब इब्तिदा में किस नाम से मशहूर थे? तो मिर्ज़ा नौशा, जैसा कि आप लोगों को बताया गया है, मिर्ज़ा नौशा ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है। गालिब की वफ़ात कब हुई? तो अठारह सौ उनहत्तर, ऑप्शन नंबर बी। मक्ता किसको कहते हैं? गज़ल का आखिरी शेर, option number A is the correct answer. गज़ल के अशार में जो लफ्ज़ बार बार आता है उसे हम लोग कहते हैं रदीफ़।
शायर अपने अशार में असली नाम के अलावा एक मुख्तसर नाम इस्तेमाल करता है, उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं तखल्लुस। तशबीब का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ शायरी से है? तो तशबीब का ताल्लुक़ है कसीदा से। कसीदा का वह हिस्सा बताइए जिससे गज़ल जैसी सिन्फ़ पैदा हुई। तो तशबीब, गज़ल, कसीदे का स्टार्टिंग वाला हिस्सा तशबीब कहलाता है, जिससे गज़ल जो है ना वो पैदा हुई। गालिब का पहला तखल्लुस क्या था? यानी कि पहले पहल वो तखल्लुस क्या करते थे? तो असद तखल्लुस रखते थे। उर्दू शायरी में कौन सिन्फ़ मकबूल तरीन है? तो उर्दू शायरी में जो सिन्फ़ मकबूल तरीन है वो है सबसे ज़्यादा गज़ल, यानी कि सबसे ज़्यादा मशहूर व मकबूल गज़ल ही है। गज़ल किस सिन्फ़ शायरी से माखूज़ है? तो कसीदे से माखूज़ है। अब देखिए यहाँ पर अगला सवाल है कि अता काकवी ने गम अरशद किसकी मौत पर लिखा? तो ये अपने बेटे की मौत पर लिखे रहते हैं। Option number A is the correct answer लगा दीजिए। गम अरशद के मुसन्निफ़ कौन है? तो वो है अता काकवी, यानी कि अता काकवी ही जो है गम अरशद लिखे हैं अपने बेटे की मौत पर, जो कि अभी जवान रहता है, चौंतीस साल की उसकी उम्र रहती है तभी उसका इंतकाल हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अरशद काकवी और अता काकवी में क्या रिश्ता है? तो बाप और बेटे, यानी कि अरशद काकवी जो है ना, देखिए सबसे पहले अरशद काकवी लिखा गया, यानी कि अरशद काकवी क्या है? बेटे हैं, तो बेटे और बाप का पहले अता काकवी रहता और बाद में अरशद काकवी रहता। कि बताइए अता काकवी और अरशद काकवी में क्या रिश्ता है? तब आप लोग बाप और बेटे का रिश्ता लगाते, लेकिन यहाँ पर अरशद काकवी पहले हैं, जो कि अरशद काकवी अता काकवी के बेटे हैं, तो अरशद काकवी स्टार्टिंग में है और बाद में अता काकवी है। अरशद काकवी और अता काकवी में क्या रिश्ता है? तब आप लोग लगाएंगे क्या? बेटा और बाप का। ठीक है, अददी एतबार से जो किस अदद के बराबर है? तो ये नौ सौ के बराबर है, यानी कि जो का जो अदद होता है वो नौ सौ का होता है। मोहम्मद किस अदद के बराबर होता है? जैसा कि मैं आप लोगों को बताई भी हूँ, बानवे, नाइन्टी टू। नाइन्टी टू का मतलब क्या होता है? मोहम्मद। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मरसिया की तमहीद को क्या कहा जाता है? तो मरसिया की तमहीद को कहा जाता है चेहरा। सबसे मशहूर मरसिया निगार आप जानते हैं मीर अनीस है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मीर अनीस का पूरा नाम लिखिए, तो मीर अनीस का पूरा नाम है मीर बबर अली। गुलजार नसीम किसकी तख्लीक है? गुलजार नसीम जो है ना ये दयाशंकर नसीम की तख्लीक है, यानी कि लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं, चेहरा का ताल्लुक किस सिन्फ से है? चेहरा का ताल्लुक जो है वो किस सिन्फ से है? तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी मरसिया। उर्दू का पहला मरसिया आमतौर पर किसे करार दिया जाता है? तो वो है नौ सरहार। ये इंपॉर्टेंट समझते हुए हर एक पॉइंट में आप लोगों को पढ़ाई हूँ, याद रखना है। मीर अनीस कहाँ पैदा हुए? तो मीर अनीस की पैदाइश हुई थी फैज़ाबाद में, उत्तर प्रदेश। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उर्दू का, उर्दू की पहली खुद नविश्त कौन सी है? वो है काला पानी। एहसान दानिश की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ चौदह में, ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है। एहसान दानिश के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? तो Qazi Danish Ali, option number C में दिख रहा है। एहसान दानिश ने अरबी व फ़ारसी किससे सीखी? तो हाफिज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा से ये सीखे थे, ऑप्शन नंबर ए ही में दिख रहा है, धीरे से टिक कर दीजिए। एहसान दानिश का इंतकाल कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बयासी में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी में धीरे से टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं। अब फटाफट हम लोग जितने भी क्वेश्चन बचे हुए हैं, देखिए चैप्टर नंबर 24, 25 और 26 तीनों को मिक्स करके एक ही में ये पीडीएफ तैयार किया गया है, देख सकते हैं। चलिए इसको कंप्लीट करते हैं। पहला सवाल है कि अता काकवी ने क़ता तारीख़ गम अरशद किसकी मौत पर लिखा है? तो ये अपने बेटे अरशद की मौत पर लिखे रहते हैं, सी लगा दीजिए धीरे से। अता काकवी और अरशद काकवी में क्या रिश्ता है? तो देखिए अता काकवी पहले है ना, अता काकवी क्या है? बाप है, यानी कि ये वालिद है, तो बाप जिसमें पहले रहेगा उसको टिक करना है, बाप और बेटे का रिश्ता है। Option number A is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल, जब अरशद काकवी की वफ़ात हुई तो वह कितने साल के थे? तो वो चौंतीस साल के थे ना। थ्री का option number B is the correct answer. Arshad Kakvi के दो बेटों का नाम बताइए। दो बेटों का नाम है जमील और अकील। चार का ऑप्शन नंबर सी, जमील और अकील। शायर ने सर अलम मिलाकर कितने अदद का इजाफ़ा किया है? सर अलम मिलाकर शायर ने एक अदद का इजाफ़ा किया है। अता काकवी की पैदाइश कब हुई? अता काकवी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ चार में। अता काकवी के रसाला यानी कि पत्रिका का नाम बताइए। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सफ़ीना। अता काकवी कहाँ पैदा हुए? अता काकवी की पैदाइश हुई थी काको नाम की जगह पर। इनका नाम, इनकी जगह का नाम याद रखने की ज़रूरत ही नहीं है। इनके नाम में एक काकवी यानी कि ये काको में पैदा हुए थे। अशरफ कादरी की वफ़ात किस साल हुई? तो उन्नीस सौ अंठानवे में हुई थी। कानून दा को उर्फ़ आम में क्या कहते हैं? कानून दा को उर्फ़ आम में कहा जाता है वकील। दस का ऑप्शन नंबर सी। मौलाना मौलाना निज़ामुद्दीन से मुतालिक क़ता तारीख़ किस मौके से कहा गया था? तो वो कहा गया था अमीर शरीयत बनने पर, वो अमीर शरीयत बने थे। मौलाना निज़ामुद्दीन किस साल अमीर शरीयत मुंतखब हुए, किस साल बने? तो वो बने थे उन्नीस सौ निन्यानवे में। मीनार तस्कीन से क्या मुराद है? तो मीनार तस्कीन का मतलब होता है तसल्ली का उस्तून, तसल्ली का उस्तून को कहते हैं मीनार तस्कीन। बाग़ बहार के आदाद बताइए। बाग़ बहार का जो अदाद अदाद होता है यानी कि अदद आप यूँ कह सकते हैं, वो होता है बारह सौ सत्रह। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है। वाहिद नज़ीर का असल नाम यानी कि रियल नेम है अब्दुल वाहिद। ठीक है, वाहिद नज़ीर कब पैदा हुए? वाहिद नज़ीर की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ में। वाहिद नज़ीर कहाँ पैदा हुए, इनकी पैदाइश कहाँ हुई? तो झारखंड में हुई थी इनकी पैदाइश। आगे बढ़ते हैं फटाफट। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन कि दस्तार अमीरी के मानी क्या होता है? इसका मतलब होता है सरदार की पगड़ी। अता काकवी का इंतकाल कब हुआ? तो उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था। बीस नंबर सवाल है कि अता काकवी का इंतकाल कहाँ हुआ? तो गोरखपुर नहीं, पटना में हुआ था। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फटाफट। ये जो है ना चैप्टर नंबर ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट को मिलाकर है। तो देखिए पहला सवाल है कि मीर अनीस का पूरा नाम क्या है? तो आप जानते हैं मीर बबर अली अनीस, एक का ऑप्शन नंबर बी। मरसिया की तमहीद को क्या कहते हैं? चेहरा कहते हैं। उर्दू के पहले मरसिया का नाम क्या है? तो वो है नौ सरहार। फटाफट आगे बढ़िए, चार नंबर है क्वेश्चन, एक मिनट रुक जाए। मरसिया किस लफ्ज़ से मुश्तक है, किस लफ्ज़ से बना हुआ है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी रिशा, रिसा, ये से वाला स से रहेगा रिसा। अनीस का ताल्लुक किस दबिस्तान से है? अनीस का ताल्लुक जो है ना लखनऊ दबिस्तान से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनीस के खिलाफ में किस मसनवी निगार का नाम आता है? तो मीर हसन का नाम आता है, सिक्स का बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि मीर अली कहाँ पैदा हुए? मीर बबर अली अनीस ये कहाँ पैदा हुए? तो ये गुलाबबाड़ी में पैदा हुए थे। कितने साल की उम्र में मीर अनीस जो है शेर कहना स्टार्ट कर दिए थे? तो बारह साल की उम्र में। ऑप्शन में बारह नहीं दिख रहा है बट यहाँ पर डी इसको हम बारह बना देते हैं, बारह। Option number D is the correct answer. शायर जो ज़िंदगी भर किसी दरबार से मुंसलक नहीं हुए उनका नाम क्या है? याद रखिएगा ये भी इम्पोर्टेंट है, वो है मीर बबर अली अनीस। ये कभी भी कभी भी किसी दरबारी के दरबार में मुंसलक नहीं हुए थे। मीर अनीस का तखल्लुस क्या है? तो इनका तखल्लुस है अनीस, ठीक है। अनीस का इंतकाल कब हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था अठारह सौ चौहत्तर को। अनीस का इंतकाल कहाँ हुआ? तो इनका इंतकाल हुआ था लखनऊ में, बारह का ए हो जाएगा। तेरह नंबर सवाल है कि मेमार किसको कहते हैं? हम मेहमार कहा जाता है राजमिस्त्री को। बुद्धू कैसा मिस्त्री था? तो बुद्धू जो मिस्त्री था ना उसका तो पूछिए ही मत, बहुत ही शरीफ और मेहनती मिस्त्री था। पंद्रह नंबर सवाल है कि रेहट पर मजदूर को मजदूरी कितनी मिलती थी? तो बारह आने ही मजदूरी मिलती थी, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। रत्ता कौन था? तो रत्ता रेहट पर काम करने वाला मिस्त्री था। सत्रह नंबर सवाल है कि एहसान दानिश ने किस यूनिवर्सिटी में मजदूर का काम किया? तो लाहौर यूनिवर्सिटी में मजदूर का काम किए थे। आमतौर पर रेहट चलाने का काम किस जानवर से लिया जाता था? तो वो बैल से लिया जाता था, ठीक है। हरनौटा किसको कहते हैं? खूबसूरत और गठीले बदन वाले को हरनौटा कहते हैं। आप लोगों को एकदम ज़ुबान पर आंसर पता होनी चाहिए क्योंकि ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। मुंशी के लड़के ने क्यों काम छोड़ दिया? तो खून के दस्त आने पर वो काम करना छोड़ दिया था। मैं यूनिवर्सिटी में किसकी खुदनविस्त है? तो ये जो खुदनविस्त है वो है एहसान दानिश की। एहसान दानिश का रियल नेम आपको बताना है। इनका रियल नेम जो है वो है एहसानुल हक।
एहसान दानिश के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या है? तो वो है काजी दानिश अली। एहसान दानिश कहाँ पैदा हुए? एहसान दानिश की पैदाइश हुई थी कांधला में। एहसान दानिश ने अरबी और फ़ारसी की तालीम कहाँ से हासिल की? पच्चीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हाफिज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा से। तलाश मुआज़ के सिलसिले में एहसान दानिश कहाँ चले आए थे? तो एहसान दानिश जो है ना वो चले आए थे लाहौर। एहसान दानिश का तखल्लुस क्या है? तो इनका तखल्लुस है दानिश। एहसान दानिश का इंतकाल कहाँ हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था लाहौर में। और एहसान दानिश का इंतकाल कब हुआ? तो कब हुआ? उन्नीस सौ बयासी में हुआ था। तीस नंबर क्वेश्चन कि एहसान दानिश की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में। ठीक है, चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, शामिल निसाब दास्तान के मुसन्निफ़ कौन है? यानी कि जो दास्तान आप लोग के बुक में दिया गया है जिसका नाम है फ़साना अजायब। फ़साना अजायब जो है ना चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन है। ठीक है, समझिए कि चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन का सवाल है, ट्वेंटी नाइन तक हम लोग पहुंच चुके हैं। तो फ़साना अजायब दास्तान के मुसन्निफ़ कौन है? वो हैं रजब अली बेग सुरूर, यानी कि राइटर कौन हो गए? रजब अली बेग सुरूर। आगे बढ़ते हैं, रजब अली बेग सुरूर की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश सत्रह सौ छियासी ईस्वी में, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, धीरे से टिक कर दीजिए। रजब अली बेग सुरूर के वालिद का नाम क्या था? वैसे यहाँ पर आंसर दिया गया है, लेकिन आप लोग आंसर को मत देखिए, खुद से आंसर बताने की कोशिश कीजिए। रजब अली बेग सुरूर के वालिद का नाम था मिर्ज़ा, आप यूँ कह सकते हैं मिर्ज़ा असगर अली बेग सुरूर। जी हाँ, option number B is the correct answer. Question number four है कि सरदार का सर सुरूर, सॉरी सरदार में पढ़ रही हूँ, रजब अली बेग सुरूर का इंतकाल कब हुआ? तो अट्ठारह सौ उनहत्तर में, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है। वाजिद अली शाह ने कितने रुपए का माहाना पर सुरूर का तकर्रुर किया, यानी कि कितना रुपये उनको मंथली मिलता था? पचास रुपया, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि ज़ेर निसाब अफसाना क्वारंटीन, क्वारंटीन नाम का जो चैप्टर है ये चैप्टर नंबर थर्टी है, यानी कि तीस नंबर चैप्टर। इसके अफसाना निगार कौन है? वो है राजेंद्र सिंह बेदी। राजेंद्र सिंह बेदी की पैदाइश कब हुई? उन्नीस सौ पंद्रह में हुई थी, ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है। राजेंद्र सिंह बेदी के वालिद का नाम हीरा सिंह बेदी था, देखिए सी में दिख रहा है हीरा सिंह बेदी। राजेंद्र सिंह बेदी इब्तदा में किस नाम से लिखते थे? मोहसिन लाहौरी, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मोहसिन लाहौरी के नाम से लिखा करते थे। बेदी का इंतकाल कब हुआ? तो उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी, ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। अब चलिए फटाफट हमारे द्वारा जो तैयार किया गया है ट्वेंटी नाइन और थर्टी चैप्टर का वो देखिए। पहला सवाल है कि फरखंदा बख्त किसको कहा गया है? ये सवाल है, सही जवाब होगा यमन के बादशाह को फरखंदा बख्त कहा गया है। दूसरा सवाल है कि बादशाह सल्तनत छोड़कर कहाँ चला गया? तो वो दूसरे शहर चला गया।
साइल को क्या मिला? साइल को बादशाहत मिली और बेचारा वो जो बादशाह है वो उस शहर को छोड़कर चला गया दूसरे शहर, और जिसकी वजह से इतना बड़ा बेवकूफ़ी का काम किया, बादशाहत दे दी एक ही झटके में, और फिर उसके बीवी बच्चे सब चले गए। रजब अली बेग सुरूर कहाँ के बाशिंदे थे? तो वो बाशिंदे थे लखनऊ के। चार का ए हो जाएगा। सौदा ने, सौदागर ने बादशाह के साथ कैसा सलूक किया? तो सौदागर ने बादशाह के साथ धोखे का सलूक किया। पाँच का बी लगा दीजिए। आगे बढ़ते हैं। छः नंबर सवाल है कि रजब अली बेग सुरूर के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मिर्ज़ा असगर अली। बादशाह की बेगम के साथ, बादशाह की बेगम किसके साथ गई? वो सौदागर के साथ गई थी। दर्ज ज़ैल में से कौन मिर्ज़ा रजब अली बेग सुरूर का दास्तान है? फ़साना अजायब न है। ऑप्शन नंबर बी। बादशाह किस मिजाज का आदमी था? तो बहुत ही नेक मिजाज का आदमी था बेचारा बादशाह, लेकिन नेकी के साथ साथ बेवकूफ़ी भी कर देता है। रजब अली बेग सुरूर के उस्ताद उस्ताद यानी कि टीचर आगा नवाजिश किसके शागिर्द थे यानी कि किसके स्टूडेंट थे? तो वो मीर शोज़ के स्टूडेंट थे। यमन के बादशाह के कितने बेटे थे? उनके दो ही बेटे थे। ग्यारह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। खुदा दोस्त किसको कहा गया? यमन के बादशाह को ही कहा गया। Option number B is the correct answer. Rajab Ali Beg Surur का इंतकाल कब हुआ? अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। रजब अली बेग सुरूर का इंतकाल कहाँ हुआ? कहाँ हुआ पूछा गया। ये कब हुआ? तो अठारह सौ उनहत्तर। कहाँ हुआ? तो रामनगर में। दर्ज ज़ैल में कौन रजब अली बेग सुरूर का किताब नहीं है? तो वो है जहान दानिश। बादशाह के छोटे बेटे के साथ क्या हुआ? तो नदी में वो गिर गया बादशाह का छोटा बेटा। क्वारंटीन अफसाने में किस वबा का जिक्र है? तो क्वारंटीन अफसाने में जो है ना वो प्लेग नामक वबा का जिक्र है। फ़साना अजायब दास्तान बाग़ बहार से तकरीबन कितने बरसों के बाद शाये हुआ? तो वो बीस, लगभग बीस सालों के बाद शाये हुआ था। फ़साना अजायब किताब कहाँ लिखा गया? तो ये किताब लिखा गया था कानपुर में। चूहों से बचने की तलकीन करने वाले इश्तहार के उन्वान में लोगों ने किस बात का इजाफ़ा किया? तो उन्होंने इजाफ़ा किया था ना क्वारंटीन का, यानी कि ना चूहा ना प्लेग ना क्वारंटीन, ना क्वारंटीन का इजाफ़ा हुआ था। राजेंद्र सिंह बेदी की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। बेदी कहाँ पैदा हुए? तो बेदी की पैदाइश हुई थी लाहौर में। और फ़साना अजायब किताब कब लिखा गया? तो ये किताब लिखा गया अठारह सौ पच्चीस में। चौबीस नंबर सवाल है कि बेदी के वालिदा का नाम क्या था? तो बेदी के वालिदा का नाम था शिवा देवी, यानी कि माँ का नाम
वालिद का नाम क्या था बेदी के? तो उनके वालिद का नाम था हीरा सिंह बेदी। क्वारंटीन अफसाने के किरदार डॉक्टर का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है? वो है रेवरेंड मुंतलाबे। क्वारंटीन अफसाने में सफाई का काम करने वाले भागो का पूरा नाम विलियम भागो। भागो के घर प्लेग से किसकी मौत हुई? तो प्लेग से मौत हो जाती है भागो की बीवी को, ठीक है, भागो की बीवी का इंतकाल हो जाता है। बेदी की शादी किससे हुई? बेदी की शादी होती है सुमावती से। क्वारंटीन को दोज़ख किसने कहा? तो विलियम भागो ने ही कहा था। वबा पर काबू पा लेने के बाद डॉक्टर को कौन सा ओहदा मिला? तो लेफ्टिनेंट कर्नल का ओहदा मिलता है डॉक्टर साहब को। बेदी के पहले अफसानों का मजमुआ का नाम बताइए। कहानी की किताब का नाम बताना है पहला। तो पहला कहानी का किताब का नाम है, याद रखिएगा, दाना वदाम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वारंटीन अफसाने का मरकज़ी किरदार कौन है? वो है भागो, विलियम भागो मेन कैरेक्टर रहता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि तालिब इल्मी के ज़माने में बेदी क्या नाम लिखते थे? तालिब इल्मी के ज़माने में बेदी जो है ना वो नाम लिखते थे क्या चीज़? जी हाँ, Mohsin Lahori. Option number C is the correct answer. अब देखिए अगला सवाल स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर थर्टी वन और थर्टी टू का, मतलब ये दोनों एक ही में मिक्स है तो इसी वजह से साथ में ही लिख दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहला सवाल देखिए है, जेपी किस रहनुमा के रास्तों पर चलने की तलकीन करते हैं? जयप्रकाश नारायण गांधी जी के रास्ते पर चलने की तलकीन करते हैं, ठीक है। दूसरा सवाल है कि क्वांटिटी क्वालिटी में बदल जाती है किसने कहा है? तो ये ये जो कॉल है ये है कार्ल मार्क्स का। कार्ल मार्क्स ने कहा है कि क्वांटिटी क्वालिटी में बदल जाती है। तीसरा सवाल है कि जमहूरियत में यकीन होने के वजह से जेपी को किस चीज़ में यकीन नहीं है? तो वो है तशद्दुद। कामिल इनकलाब का तसव्वुर किसने पेश किया? तो जयप्रकाश नारायण ने पेश किया था। Option number C is the correct answer. Next question है, जयप्रकाश नारायण की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ दो में हुई थी इनकी पैदाइश, लेकिन कहाँ हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी सिताब दियारा नाम की जगह पर। किस इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार बड़ी धीमी रही है? तो आप जानते हैं पुरतशद्दुद इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार जो है ना, परिवर्तन की रफ्तार बहुत धीमी होती है। जयप्रकाश नारायण के वालिद का नाम क्या था? तो वालिद का नाम था हरसू दयाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेदांत का फ़लसफ़ा विवेकानंद ने अमेरिका के किस शहर में पेश किया था? तो नाइन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा शिकागो में। जयप्रकाश नारायण की शादी किससे हुई? तो इनकी शादी हुई रहती है प्रभावती से। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि इमरजेंसी कब लगा था? ये लगा था उन्नीस सौ पचहत्तर में ही ना, जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उन्नीस सौ चौहत्तर के तालिब इल्मी की तहरीक के बाद जयप्रकाश नारायण को कौन सा नाम मिला? तो इनको लोकनायक का नाम मिला था उसी वक्त।
जयप्रकाश नारायण का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था पटना में उन्नीस सौ उनासी में, ठीक है। कामिल इनकलाब के मुसन्निफ़ कौन है? राइटर वो है जयप्रकाश नारायण। शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब किसकी नज़्म है? तो शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब ये chapter number chapter number thirty two है और ये जिसकी नज़्म है उनका नाम है जोश मलीहाबादी। जोश का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है? इनका रियल नेम है शब्बीर हसन खां, याद रखिएगा ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। जोश मलीहाबादी की शादी किससे हुई, किससे हुई होती है, हुई या फिर किससे होती है? तो जोश मलीहाबादी की शादी होती है अशरफ जहां बेगम से, ऑप्शन नंबर बी। ज़िंदानी से क्या मुराद है? ज़िंदानी का मतलब होता है जेल, जेल के कैदी। जेल के कैदी जो होते हैं ना उनको कहा जाता है ज़िंदानी। शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब की ताबीर क्या है? इसकी ताबीर है मुल्क की आज़ादी। आज़ादी के बाद जोश मलीहाबादी कहाँ चले गए? तो आज़ादी के बाद ये चले गए थे पाकिस्तान। दर्ज ज़ैल में से कौन जोश मलीहाबादी की तसनीफ़ यानी कि क्रिएशन नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा option number C, jail diary. बाईस नंबर सवाल है कि जोश मलीहाबादी के वालिद का नाम क्या था? तो इनके वालिद का नाम था बशीर अहमद खां। जयप्रकाश नारायण ने पहली बार, जयप्रकाश नारायण पहली बार गिरफ्तार कब हुए थे? तो ये गिरफ्तार हुए थे पहली बार उन्नीस सौ तीस में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, किस जेल की दीवार से जयप्रकाश नारायण ने खुद को भाग निकलने में सफल हुए? देखिए यहाँ पर थोड़ा सा गलत टाइपिंग हो गया है। किस जेल की दीवार से जयप्रकाश नारायण जो है ना कूद कर भाग निकले? तो आप जानते हैं वो हज़ारीबाग का जेल था। सत्रह फीट की ऊंची दीवार से जो है ना जयप्रकाश नारायण कूद कर भाग निकले थे जेल से। जोश का इंतकाल कब हुआ? और ऐसा कहा जाता है कि अगर वो भागते नहीं तो फिर वो आंदोलन सफल भी नहीं होता। तो जोश का इंतकाल कब हुआ? अगला सवाल है, इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ बयासी। जोश मलीहाबादी का तखल्लुस क्या है? आप जानते हैं जोश ही होगा ना। मारेसिया का मानी क्या होता है? मारेसिया का मतलब होता है काला सांप। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि जिंदानी के मानी क्या होता है? जिंदानी का मतलब होता है, जिंदानी का मतलब होता है जेल के कैदी और जिंदान का मतलब होता है कैद खाना, ठीक है। जोश मलीहाबादी कब पैदा हुए? जोश मलीहाबादी की पैदाइश हुई है अठारह सौ छियानवे में। जोश मलीहाबादी की पैदाइश कहाँ हुई? तो कहाँ हुई याद रखिएगा लखनऊ में हुई थी, ठीक है। फटाफट आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि ज़ेर निसाब नज़्म आवारा के शायर कौन है? वो है मिजाज लखनवी। नज़्म आवारा जो है ना ये चैप्टर नंबर थर्टी थ्री है। इसरारुल हक मिजाज की पैदाइश कब हुई?
तो मिजाज की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ बारह ईस्वी, बारह नहीं ग्यारह, सॉरी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई थी। और इसरारुल हक मिजाज जो है ये आवारा नाम के नज़म के राइटर हैं। मिजाज के वालिद का नाम क्या था? तो इनके वालिद का नाम था सिराजुल हक। ऑप्शन नंबर सी। मिजाज को कहाँ की फ़िज़ा रास आई? तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की फ़िज़ा रास आई इनको। और मिजाज का इंतकाल कब हुआ? तो उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है। अब देखिए चैप्टर नंबर थर्टी थ्री का ही यहाँ पर हमारे द्वारा तैयार किया गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। सबसे पहला सवाल है कि शायर कहाँ आवारा फिर रहे थे? तो वो सड़क पर आवारा फिर रहे थे, डी हो जाएगा सही जवाब। और एक तूफ़ान बला किसके लिए मुंतज़िर है? तो इसका सही जवाब होगा शायर के लिए मुंतज़िर है। तीसरा सवाल है कि नज़्म आवारा के शायर कौन है? तो वो है इसरारुल हक मिजाज। रात कहाँ चलने की दावत देती है? तो रात जो है ना शायर को वीराने में चलने की दावत देती है, चार का ऑप्शन नंबर ए। शायर मोती की लड़ी किसे कहते हैं? तो टूटे हुए सितारे को कहते हैं मोती की लड़ी। मिजाज लखनवी, मिजाज लखनवी शायर थे, किस चीज़ के शायर थे? तरक्की पसंद शायर थे। मिजाज लखनवी की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को। मिजाज कहाँ पैदा हुए? तो वो ख्वाजा हाल में पैदा हुए थे। मिजाज के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? तो उनके पिताजी का नाम था सिराजुल हक। बचपन में किस नाम से मिजाज को पुकारा जाता था? याद रखिएगा इनको जगन करके कहकर पुकारा जाता था, क्योंकि मिजाज लखनवी जो थे ना वो रात भर जाग जाग कर पढ़ाई करते थे, इस वजह से लोग इनको जगन कहने लगे। रात हंस हंस कर कहाँ चलने को कहती है? तो रात हंस हंस कर कहती है चल किसी मैखाने में चलते हैं, अगर वहाँ पर पॉसिबल नहीं है तो चल किसी महबूब के काशियाने में चलते हैं, अगर वहाँ पर भी पॉसिबल नहीं है तो ए दोस्त चल किसी वीराने में चलते हैं। <laughs> यानी कि ये सभी जगह चलने की बात कहती है रात। तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए, इज़ द करेक्ट आंसर. मिजाज लखनवी पर नर्वस ब्रेकडाउन का हमला, पहला हमला कब हुआ? तो इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ चालीस। मिजाज लखनवी का मजमुआ कलाम आहंग कब शाये हुआ? तो ये किताब शाये हुआ था उन्नीस सौ अड़तीस में। मिजाज की मौत किस बीमारी के वजह से हुई? तो उनकी मौत हुई थी जुनून का दौरा पड़ने की वजह से, डबल निमोनिया होने की वजह से, दिमाग की नसें फटने की वजह से, यानी कि डी, इनमें से सभी, ये सभी कारण था जिसकी वजह से मिजाज लखनवी का इंतकाल हो गया। पंद्रह नंबर सवाल है कि सारा कसर सुल्तां कौन फूंक देना चाहता है? तो सारा कसर सुल्तां जो है ना शायर फूंक देना चाहता है। Option number A is the correct answer. यहाँ तक तो हो गया चैप्टर नंबर थर्टी थ्री का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट, और मात्र सात चैप्टर बचा हुआ है। चलिए इसको भी फटाफट कंप्लीट करते हैं।
अब यहाँ पर अगला सवाल है कि वली दकनी की जाय पैदाइश कहाँ है?
वली दकनी की जाय पैदाइश यानी कि जिस जगह पर ये पैदा हुए उस जगह का नाम है अहमदाबाद। अहमदाबाद में ये पैदा हुए थे। आगे बढ़ते हैं, वली दकनी के किस मदरसे में तालीम, वली दकनी जो है ना वो किस मदरसे में तालीम पाई? तो उस मदरसा का नाम था मदरसा Hidayat Bakhsh. Option B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि वली दकनी किस किस शहर के बारे में मसनवी लिखी? यानी कि वली दकनी जो है ना ये किस शहर के बारे में मसनवी लिखे थे? तो सूरत शहर। Option number C is the correct answer. Wali के किस शागिर्द ने दीवान वली का मखतूता लिखा? तो सनाउल्लाह ने लिखा था। वली दकनी का इंतकाल कब हुआ? आप लोग जानते हैं सत्रह सौ बीस, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, रासिख का असल नाम यानी कि रियल नेम बताना है तो शेख ग़ुलाम अली आप जानते ही हैं। रासिख की पैदाइश कब हुई? सत्रह सौ सत्तावन, option number B is the correct answer. Rasikh के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था शेख मोहम्मद फैज़, देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, अगला क्वेश्चन है कि रासिख किस मशहूर शायर के शागिर्द थे यानी कि स्टूडेंट थे? तो मीर तकी मीर के स्टूडेंट थे। रासिख की वफ़ात कब हुई? तो अट्ठारह सौ तेईस ईस्वी को। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब देखिए यहाँ से जो स्टार्ट होगा चैप्टर नंबर thirty four, thirty five, thirty six और थर्टी सेवन, इन चारों को मिलाकर है। टोटल आप लोग के बुक में चालीस चैप्टर है। चलिए फटाफट और मात्र सात चैप्टर बचा हुआ है, कंप्लीट करते हैं। ये हमारे द्वारा तैयार किया गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप लोग। पहला सवाल है कि तारीख़ अदब में वली किसके दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं? तो वली जो है ना वो शुमाल और जनूब यानी कि option number B is the correct answer, शुमाल और जनूब के दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, कभी भूलना नहीं है ज़िंदगी में। दूसरा सवाल है कि पहले शेर में मोहन किसे कहा गया है? पहले शेर में जो है ना मोहन कहा गया है महबूब को। महबूब, देखिए ऑप्शन ए में है शायर, बी में है बहन, सी में है महबूब और डी में है दोस्त। तो महबूब को कहा गया है मोहन। हैदराबादी हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली का पूरा नाम क्या है? तो हैदराबादी उलमा के मुताबिक हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली का पूरा नाम जो है ना वो है सैयद वली मोहम्मद। और वली का असल नाम गुजराती मुहक्किकीन की नज़र में कौन है? यानी कि गुजराती गुजराती रिसर्चर के हिसाब से वली का पूरा नाम शाह वली उल्लाह। और दूसरी गज़ल के पहले शेर के मुताबिक शायर का दिल कहाँ का बासी है? तो शायर का दिल जो है ना महबूब की गली का बासी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली की जाय पैदाइश यानी कि किस जगह पर ये पैदा हुए, हैदराबादी उलमा के मुताबिक आप लोगों को बताना है। तो ये औरंगाबाद में पैदा हुए थे, याद रखिएगा। हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली दखनी औरंगाबाद में पैदा हुए थे। वली ने शुमाल हिंदुस्तान के शुअरा को किस तरह राग़िब किया? तो रेख्ता गोई की तरफ राग़िब किए थे। Option number A is the correct answer.
क्वेश्चन नंबर एट है कि वली की जाय पैदाइश गुजराती मुहक्किकीन के मुताबिक कहाँ है? तो वो है अहमदाबाद। गुजराती रिसर्चर के हिसाब से वली जिस जगह पर पैदा हुए वो है अहमदाबाद। वली के किस शागिर्द ने दीवान वली का मखतूता सत्रह सौ पच्चीस में पेश किया था? सनाउल्लाह ने पेश किया था। कब पेश किया था? तो सत्रह सौ पच्चीस में। वली दखनी की वफ़ात कब हुई? तो इनकी वफ़ात हुई थी सत्रह सौ सात। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि वली दखनी की वफ़ात कहाँ हुई? तो इनकी वफ़ात हुई थी औरंगाबाद में ही, ठीक है, औरंगाबाद। बारह नंबर सवाल है कि शायर ने रश्क ची किसे कहा है? देखिए यहाँ पर ऑप्शन एक ही में आप यूँ कह सकते हैं जुड़ गया है। ऑप्शन ए में है चीनी को, बी में है महबूबा को, सी में है भाई को और डी में है दोस्त को। तो शायर ने रश्क ची अपने महबूबा को कहा है। बारह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा महबूबा को। वली दखनी ने अपने दोस्त सैयद अबुल माली के साथ कहाँ का सफ़र किया? तो वो दिल्ली का सफ़र किए थे। Option number C is the correct answer. रुख यार के काबिल कौन होता है? रुख यार के काबिल वही होता है जिसके दिल का आईना क्या हो, साफ़ हो, जिसके दिल का आईना साफ़ हो। Option number B is the correct answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। रासिख का पूरा नाम क्या था? तो रासिख अज़ीमाबादी का पूरा नाम था शेख गुलाम अली। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन्हें शुमाल और जनूब के दरमियान एक पुल की तरह तसव्वुर किया जाता है? तो वली दखनी को पूरब और पश्चिम, पूरब और पश्चिम बोल रही हूँ, शुमाल और जनूब का मतलब होता है उत्तर और दक्षिण, तो उत्तर और दक्षिण के बीच पुल की तरह वली दखनी को तसव्वुर किया जाता है। Option number B is the correct answer. Rasikh Azimabadi की पैदाइश कब हुई? तो सत्रह सौ सत्तावन में हुई थी। रासिख कहाँ पैदा हुए? तो रासिख पैदा हुए थे अज़ीमाबाद में, क्योंकि नाम ही है रासिख अज़ीमाबादी, अज़ीमाबाद में पैदा हुए थे। किसने उम्र भर कभी कोई मुलाजमत नहीं की थी? तो वो थे रासिख अज़ीमाबादी ही। क्वेश्चन याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। कौन से ऐसे शायर है जो किसी दरबारी के दरबार में मुंसलक नहीं हुए? तो वो थे मीर बबर अली ये भी मीर बबर अली अनीस, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और किसने उम्र भर कभी कोई मुलाजमत नहीं की? वो थे रासिख अज़ीमाबादी। ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। रासिख के वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद का नाम था शेख मोहम्मद फैज़। रासिख किसके शागिर्द थे, किसके स्टूडेंट थे? तो मीर तकी मीर के स्टूडेंट थे। दिल क्यों डूबा जा रहा था? शुरू इश्क में दिल डूबा जा रहा था। तेईस नंबर सवाल है कि शायर की आंखों में आंसू क्यों हैं? तो बुढ़ापे की वजह से शायर की आंखों में आंसू हैं। रासिख की वफ़ात कब और कहाँ हुई? लोधी कटरा अठारह सौ तेईस में हुई थी रासिख की वफ़ात, ठीक है। रासिख अज़ीमाबादी का तखल्लुस क्या था? तो इनका तखल्लुस था सिर्फ रासिख, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक तो चैप्टर नंबर थर्टी सेवन तक कंप्लीट हो गया। अब स्टार्ट होगा चैप्टर नंबर थर्टी एट का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए देखते हैं फटाफट। उर्दू का पहला कसीदा गो शायर कौन है? याद रखिएगा नुसरती, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस सिन्फ शायरी में तारीफ़, किसी सिन्फ शायरी में तारीफ़ व तौसीफ़ बयान किया जाता है? किस सिन्फ़ शायरी में तारीफ़ व तौसीफ़ बयान किया जाता है? तो कसीदा में, कसीदा में किसी भी शख्स की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, सौदा की पैदाइश कब हुई? याद रखिएगा सत्रह सौ तेरह ईस्वी में मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा की पैदाइश हुई थी। सौदा के वालिद का नाम मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी था, ऑप्शन नंबर बी। सौदा का इंतकाल कब हुआ बताइए? ऑप्शन ए में सत्रह सौ अस्सी, बी में सत्रह सौ उनासी, सी में है सत्रह सौ इक्यासी और डी में सत्रह सौ बयासी। सही जवाब हो जाएगा सत्रह सौ इक्यासी, सॉरी सत्रह सौ इक्यासी, option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, उर्दू शायरी में गीत की रिवायत किस ज़ुबान में आई? तो हिंदी से उर्दू में आई गीत की रिवायत। साहिर का असल नाम तो अब्दुल हई था, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। साहिर लुधियानवी की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ बारह में हुई थी। साहिर का ताल्लुक हिंदुस्तान के किस सूबे से था? तो पंजाब सूबे से था। और साहिर का इंतकाल कब हुआ? उन्नीस सौ अस्सी में हो चुका था। आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब ये जितना भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा ये हमारे द्वारा तैयार किया गया है। चैप्टर नंबर थर्टी एट का है। पहला सवाल क्या बोल रहा है कि कसीदा निगारी का नक्कास अव्वल किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए में है एहसान दानिश, बी में है मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा। तो जी हाँ, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को ही कसीदा निगारी का नक्कास अव्वल कहा जाता है। अगला सवाल कि सौदा ने तकरीबन कितने कसीदे लिखे? ए में है सौ, बी में है दो सौ, सी में है तीन सौ और डी में है चार सौ। सही जवाब हो जाएगा तीन सौ, लगभग तीन सौ। फ़ारसी ज़ुबान के किन कसीदा निगारों को सौदा ने अपने लिए नमूना बनाया? तो फ़ारसी ज़ुबान के किन कसीदा निगारों को पूछा गया है ना, तो सिराजुद्दीन अली खारजू याद रखिएगा, इनको अपना नमूना बनाए थे मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा। तज़हीक रोज़गार किसका किसका कसीदा में किसका मजाक उड़, देखिए किसका नहीं रहेगा। तज़हीक रोज़गार कसीदा में किसका मजाक उड़ाया गया है? तो इसमें एक घोड़े का मजाक उड़ाया गया है, तो चार का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा गलत टाइप हो गया है, ये किसका नहीं रहेगा, ठीक है। Next question, question number five है कि तज़हीक रोज़गार किसका कसीदा है? तो ये मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का कसीदा है ना, तो ऑप्शन नंबर बी में टिक कर दीजिए। सौदा का सबसे मशहूर हिजविया कसीदा कौन सा है? तो सबसे मशहूर हिजविया कसीदा का नाम ही है तज़हीक रोज़गार, ठीक है। दर्ज ज़ैल में से कौन कसीदा की अज्जाए तरकीबी नहीं है? ऑप्शन ए में है तशबीह, बी में है दुआ, सी में है गुरेज और डी में स्टेज। तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। स्टेज जो है ना, ये अज्जाए तरकीबी नहीं है कसीदा का। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का तखल्लुस क्या है? तो इनका तखल्लुस है सिर्फ सौदा, सौदा तखल्लुस है। देखिए ऑप्शन ए में है रफ़ी, बी में है सौदा, बी में है मिर्ज़ा और डी में है मोहम्मद। तो जो इनका तखल्लुस है वो है सौदा।
कसीदा की इब्तिदा किस ज़ुबान में हुई? ऑप्शन ए में है अरबी, बी में है उर्दू, सी में है फ़ारसी और डी में संस्कृत। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, अरबी में कसीदे की इब्तिदा हुई थी। ठीक है, सौदा के वालिद यानी कि पिताजी का नाम बताना है। इनके पिताजी का नाम है मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी। सौदा की पैदाइश कब हुई? तो सौदा की पैदाइश हुई थी 1725 में। ठीक है, अठारहवीं सदी के कसीदा गोई में किसको कमाल हासिल हुआ? अठारहवीं सदी की कसीदा गोई में कमाल हासिल हुई थी मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को। उन्नीसवीं सदी की आखिर में कसीदा गोई की अज़मत किसे हासिल हुई? तेरह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मोहसिन काकोरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौदा के एक फ़ारसी रिसाला का नाम बताइए। तो उसका नाम है अबरतुल गाफिलीन, फोर्टीन का ऑप्शन नंबर बी। पंद्रह नंबर सवाल है कि तज़ही के रोज़गार कसीदा में घोड़े के पर्दे में किसकी अबरतनाक तस्वीर खींची गई है? ऑप्शन ए में अंग्रेजी सल्तनत, बी में खिलजी सल्तनत, सी में है मुगलिया सल्तनत और डी में इनमें से कोई नहीं। तो option number C is the correct answer, Mughaliya सल्तनत। सोलह नंबर सवाल है कि कसीदा का बादशाह किसे कहा जाता है? तो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को ही कहा जाता है। सौदा उर्दू शायरी में किस कसीदा निगार से मशहूर किस कसीदा निगार से मशवरा सुखन करते थे, यानी कि किस कसीदा निगार से मशवरे लिया करते थे? तो वो शाह हातिम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौदा का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है? वो है मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी और सौदा इनका तखल्लुस है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि सौदा के वालिद का पेशा क्या था, वो क्या करते थे? तो वो तजारत करते थे। कसीदे में जिस घोड़े का जिक्र है वह कितने रुपए में ख़रीदा गया था? तो वह ख़रीदा गया था सौ रुपये में, मात्र सौ रुपये में घोड़ा ख़रीदा गया था। अब देखिए टोटल चालीस चैप्टर है ना, थर्टी एट तक तो कंप्लीट हो चुका है, अब मात्र दो चैप्टर बचा हुआ है, थर्टी नाइन और फोर जीरो फोर्टी, मात्र दो चैप्टर। हम लोग अपने मंजिल के बहुत करीब है, मात्र और दो चैप्टर बचा हुआ है, उसके बाद से सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो जाने वाला है। तो आप लोगों को बीच में से छोड़कर नहीं भागना है, इस जर्नी को अधूरा नहीं छोड़ना है, पूरा कंप्लीट करना है और कंप्लीट जुड़े रहना है और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। मात्र और दो चैप्टर बचा हुआ है, ज़्यादा समय नहीं, अब बस कुछ ही समय का इंतज़ार है, उसके बाद से सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाने वाला है। चलिए फटाफट कंप्लीट करते हैं। आप लोग हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कीजिए और इसको रिवीजन कीजिए, ख़तरनाक रिवीजन। सबसे पहला सवाल क्या है? साथी हाथ बढ़ाना गीत शायर ने किस फिल्म के लिए लिखा है? तो ये नया दौर नाम के फिल्म के लिए लिखा गया था, साथी हाथ बढ़ाना गीत। दूसरा सवाल है कि बुनियादी तौर पर गीत साथी हाथ बढ़ाना समाज के किस तबके के लिए लिखा गया था? तो ये मजदूरों के लिए लिखा गया था, साथी हाथ बढ़ाना। कतरा मिलकर क्या बनता है? कतरा कतरा मिलकर बन जाता है दरिया। जी हाँ, साथी हाथ बढ़ाना गीत के शायर कौन है? तो वो है साहिर लुधियानवी, चार का option number D. Sahir Ludhianvi का रियल नेम पूछा गया है, तो इनका जो रियल नेम है वो है अब्दुल हई। पाँच का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
साहिर लुधियानवी का तखल्लुस क्या है? तो इनका तखल्लुस याद रखना है, वो है साहिर। मोती कहाँ से निकलता है? तो मोती पानी से निकलता है, ये आप लोगों के बुक में बताया गया है। साथी हाथ बढ़ाना गीत में कितनी बार आया है? तो साथी हाथ बढ़ाना ये छः बार आया है। शायर ने तो हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा गीत किस फिल्म के लिए कहा है? तो ये गीत जो है ना धूल के फूल नाम के फिल्म के लिए लिखा गया था। साहिर लुधियानवी कब पैदा हुए? तो ये पैदा हुए थे उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। साहिर लुधियानवी के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या है? तो पिताजी का नाम है जी हाँ चौधरी फजल मोहम्मद। बारह नंबर सवाल है कि तू हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा गीत के शायर कौन है? ऑब्वियस वाली बात है साहिर लुधियानवी। धीरे से टिक कीजिए। तेरह नंबर सवाल है कि सागर ने भी रास्ता क्यों छोड़ दिया? तो मजदूरों को एक साथ मिलकर काम करने से सागर ने भी रास्ता छोड़ दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज़र्रा मिलने से क्या बनता है? तो ज़र्रा मिलने से बनता है सहरा। एक एक राई मिलने से क्या बनता है? तो एक एक राई मिलने से बनता है पर्वत। साहिर लुधियानवी की वालिदा यानी कि माँ का नाम क्या है? तो माँ का नाम है सलीमा बेगम। सोलह का ऑप्शन नंबर सोलह का ऑप्शन सॉरी सरदार बेगम। साहिर लुधियानवी की वालिदा यानी कि माँ का नाम है सरदार बेगम, सलीमा बेगम नहीं सरदार बेगम। आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर सवाल है कि साहिर को किन से नफरत थी? तो सत्रह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए एंड बी दोनों यानी कि निज़ाम और बरतानवी दोनों से नफरत थी। अट्ठारह नंबर सवाल है कि तकसीम हिंद के वक्त साहिर लुधियानवी कहाँ थे? तो ये थे बम्बई में, ठीक है, यानी कि हिंदुस्तान का जब बंटवारा हो रहा था तब ये बम्बई में थे। साहिर किस साल तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन कॉन्फ्रेंस में बम्बई में शिरकत की है? तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उन्नीस सौ उनचास। साहिर अपनी माँ की तलाश में कहाँ गए? तो अपनी माँ की तलाश में ये गए रहते हैं लाहौर। किस साल साहिर को पद्म श्री का खिताब मिला? तो उन्नीस सौ इकहत्तर में इनको पद्म श्री का खिताब मिला था। एक तो एक एक इंसान मिलकर किसको अपने बस में कर सकता है? तो किस्मत को भी अपने बस में कर सकता है। साहिर को कौन कौन से मजमुए पर सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड मिला? तो वो, वो था आओ के कोई ख्वाब बुने, इसी किताब पर इनको सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड मिला था। लाल कहाँ से निकालने की बात कही गई है? तो लाल मिट्टी से निकालने की बात कही है। बदले हुए वक्त की पहचान कौन बनेगा? तो इंसान बनेगा। तो बदले हुए वक्त की पहचान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। सुने हैं, मैं आप लोगों को पूरा गीत पढ़कर बताई हूँ और अर्थ भी बताई थी। बहुत ही अच्छा चैप्टर है। साहिर लुधियानवी के वालिदा का इंतकाल कब हुआ? तो उनकी वालिदा का इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। साहिर लुधियानवी की वफ़ात कब हुई? तो इनकी वफ़ात हो गई थी उन्नीस सौ अस्सी में।
अगला सवाल है कि साहिर लुधियानवी कहाँ मदफून हुए, यानी कि इनको कहाँ दफन किया गया? तो बम्बई में ही ये दफन हुए हैं। अदब के लतीफ़े रसाला में साहिर लुधियानवी किस ओहदे पर मुलाजिम हुए? तो अदब के लतीफ़े रसाले में साहिर लुधियानवी जो है ना वो मुलाजिम हुए थे मुदीर के पोस्ट पर। ठीक है, option number A is the correct answer. Last question है तीस नंबर सवाल कि सहरा के मानी क्या है? तो सहरा का मानी होता है रेगिस्तान।
फाइनली यहाँ पर हो जाता है क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का संपूर्ण ऑब्जेक्टिव कंप्लीट। अगर आप लोग स्टार्टिंग से वीडियो देखते हुए आ रहे हैं और यहाँ तक पहुँच गए हैं तो समझिए आप लोगों का सफ़र ख़त्म हुआ और आप आज के इस वीडियो में पूरा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट कर लिए हैं, यानी कि पूरा बुक कंप्लीट हो गया। जाइए, खुश रहिए। जितना भी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाएंगे ना, इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछे जाएंगे, इस इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से पूछे जाएंगे। और मैं आप लोगों से ये कहूँगी कि जिस दिन आप लोगों का एग्जाम होगा ना उर्दू का, उसके एक दिन पहले रात को भी ये वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा और सारा ऑब्जेक्टिव रिविज़न करके जाइएगा, ठीक है ना, क्योंकि इन्हीं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस पूरे वीडियो का रिवीजन किए रहेंगे, बार बार देखे रहेंगे, तो सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों के माइंड में बैठा रहेगा, रिवाइज हुआ रहेगा, रिफ्रेश हुआ रहेगा, तो आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही सही टिक करके आएंगे और सही सही लिख कर आएंगे, ठीक है ना। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दे, समझ में आया है तो लाइक करके जाहिर कर दे, फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।